हेलो बच्चों, good morning. Myself Tarachand, team maths CLC Sikar. So आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं अपनी GuruNEETi का जो सेकंड एपिसोड है उसके अंदर SEQUENCE AND SERIES और बाइनोमियल के क्वेश्चंस। सो, जो लास्ट आप लास्ट ईयर जो अटेम्प्ट हुआ था सितंबर का और इस साल के जो प्रीवियस दो अटेम्प्ट्स थे आपके JEE Main के, उसके अंदर इन दोनों चैप्टर से आपके सामने ऑलमोस्ट सेवेंटी क्वेश्चंस आए हैं। तो आप लोग देख लीजिए कि कितने इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है दोनों, बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं इन दोनों से। और उन सेवेंटी में से जो क्वेश्चंस एक टाइप के थे, ठीक है, उन क्वेश्चनों जैसे कोई भी दो क्वेश्चन जैसे एक टाइप के बिल्कुल एक जैसे थे, उनमें से एक क्वेश्चन हम लोग यहाँ पर लेके आए हैं। सो टोटल आपके सामने यहाँ पर फिफ्टी क्वेश्चंस है और वो फिफ्टी क्वेश्चंस हम लोग डिस्कस करते हैं वन बाय वन कि किस तरीके से कैसे उन्हें सॉल्व किया जाएगा, Best टू Best मेथड उसके बारे में डिस्कस करते हैं। तो चलिए बात करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। सो फर्स्ट क्वेश्चन में देखिए हमें क्या दिया गया है कि mod x is less than one, mod y will be less than one and x will be not equal to y. X और y दोनों सेम नहीं है। Then the sum of the infinite infinity of the following series, ठीक है, तो इस सीरीज की जो इनफाइनाइट टर्म्स होगी, ठीक है, उसका सम क्या होगा, ठीक है, वो हमें क्या करना है यहाँ पर ज्ञात करना है। सो, चलिए बात करते हैं। तो सीरीज क्या है हमारी, देखिए सीरीज के अंदर आपको इस टाइप का दे रखा है कुछ x प्लस वाई, ठीक है, x square plus x y plus y square and x cube plus x square y plus x y square plus y cube. तो देखिए इन टर्म्स को देख करके हमें क्या लग रहा है कि इनफाइनाइट सीरीज का सम हम यहाँ से कैसे निकालें। तो इन सारे फैक्टर्स को जब हम देखते हैं तो हमें आइडेंटिटीज की याद आ रही है, तो हम भी उनको कुछ आइडेंटिटी के फॉर्मेट में बनाते हैं। तो इन सब के अंदर देखिए अगर मैं x माइनस वाई का फैक्टर अगर मल्टीप्लाई और डिवाइड कर देता हूं तो क्या होता है, तो x माइनस वाई का फैक्टर तो मैंने इसमें मल्टीप्लाई कर दिया और x माइनस वाई का फैक्टर हमने डिवाइड कर दिया। तो देखिए पहले वाले में करेंगे x minus y into x plus y बनेगा, ऐसे ही दूसरे वाले में करेंगे तो बनेगा प्लस का x माइनस वाई इंटू यहाँ पर आ जाएगा x square plus x y and plus y square. ऐसे तीसरे के अंदर आएगा x माइनस वाई इंटू जो तीसरा फैक्टर है वो एज it is, और वो है आपका x cube plus x square y और साथ में आएगा एक्स वाई स्क्वायर और साथ में है हमारे सामने y cube and so on. इस तरीके से हमारे सामने ये सीरीज चल रही है। तो चलिए देखते हैं कि इससे हमें क्या मिल रहा है मल्टीप्लिकेशन से। सो बाहर आएगा one upon x minus y और यहाँ पर आ रहा है, पहले वाले को मल्टीप्लाई किया तो आया x square minus y square ऐसे देखिए इसको जब मल्टीप्लाई करोगे तो यहाँ से आपको मिलेगा x cube minus y cube, बाकी सब कट जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये आइडेंटिटी होती है a cube minus b cube की। ऐसे ये जो नेक्स्ट आइडेंटिटी है वो भी है आपके सामने एक्स की पावर फोर माइनस वाई की power four and up to infinity तक आपको इसका क्या करना है, सम निकालना है। अब देखिए आपको दिखाई दे रही होगी कि यहाँ पर दो जीपी है, ठीक है ना। पहली जीपी है वो है x square x cube x की पावर फोर अप टू इन्फिनिटी, और ऐसे दूसरी जीपी है आपके सामने y square y cube and y की पावर फोर अप टू इन्फिनिटी। पहले वाले के सबके साथ में प्लस साइन है और दूसरे वाले में माइनस साइन है। तो देखिए जब हम यहाँ पे जीपी का फॉर्मूला लगाएंगे तो हमें क्या मिल रहा है, one upon x minus y. First case में हमारे सामने आएगा x square divide by one minus x, ठीक है ना। फर्स्ट टर्म कितनी है एक्स स्क्वायर और साथ में यहाँ पर कितना आ रहा है वन माइनस एक्स। ऐसे ही देखिए इसमें से माइनस साइन को अगर मैं कॉमन ले लूँ तो यहाँ पर मेरे को मिल रहा है y square divide by one minus y. अब देखिए फिर से अगर हम देखें, ठीक है, यहाँ पर इन दोनों का एलसीएम आ रहा है, ठीक है, तो दोनों का एलसीएम लेते हैं। तो एलसीएम लेने के बाद में हमें यहाँ मिलेगा x square minus x square y और साथ में आएगा इधर से माइनस का वाई स्क्वायर और साथ में आएगा यहाँ से प्लस एक्स वाई स्क्वायर, ठीक है ना। ये चार फैक्टर, चार टर्म्स आएगी हमारे पास में न्यूमरेटर के अंदर, और डिनोमिनेटर में है हमारे सामने x minus y one minus x into one minus y. आगे देखते हैं फर्दर, देखिए यहाँ पर आ रहा है x square minus y square, तो इसके अगर हम फैक्टर कर लेते हैं तो फैक्टर करने के बाद देखिए क्या आएगा, इसको मिटा देते हैं ऊपर वाले पार्ट को। तो इसके अंदर देखिए फैक्टर करेंगे तो x square minus y square में आएगा x plus y into x minus y, और साथ में है हमारे सामने माइनस एक्स स्क्वायर वाई में से अगर एक्स वाई को मैं कॉमन ले लूँ तो यहाँ पर बचेगा एक्स और वहाँ पर माइनस साइन के साथ में वाई, और divide by x minus y into one minus x into one minus y. तो इस तरीके से आपका ये फैक्टर कॉमन आकर के कट जाएगा और जो रिमेनिंग पार्ट है वो आपका आंसर आ जाएगा। तो रिमेनिंग पार्ट में देखिए कितना आ रहा है, x plus y minus x y और डिवाइड के अंदर आएगा one minus x into one minus y, ठीक है। तो ये हमारा इसका करेक्ट आंसर है और ऐसा दिया गया हमें ऑप्शन नंबर फोर, तो इसका ऑप्शन फोर्थ है वो हमारा क्या है, सही आंसर है। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखिए, क्वेश्चन नंबर टू के अंदर हमें दिया गया है the sum of the first three terms of a GP is S and their product is twenty seven, then all such S lies in. तो ऐसे सारे जो एस है वो कहाँ पर लाई करेंगे, तो देखिए इसको कैसे करेंगे। यहाँ पर देखिए आपको जो दिया गया है, ठीक है, जीपी की तीन टर्म, तो जीपी की जब भी तीन टर्म की बात होती है और खास करके जब हमें वहाँ पर प्रोडक्ट दिया हुआ होता है तो हम वो तीन टर्म्स मानते क्या है, हम वो तीन टर्म मानते हैं A by R, A R, और साथ में मानते हैं A R square, sorry A by R, और इसके साथ में क्या लेते हैं हम, क्योंकि जीपी में होनी चाहिए तीनों टर्म, ए आर साथ में ए और तीसरी टर्म लेते हैं ए आर। ठीक है, ऐसा क्यों करते हैं, क्योंकि आ, हमारे को जब आ, ये प्रोडक्ट दिया हुआ होता है और जब हम ऐसे नंबर्स मानते हैं तो हमें एक वेरिएबल की वैल्यू डायरेक्ट मिल जाती है। देखिए यहाँ पर इन तीनों को अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिलेगा ए क्यूब और that will be equal to twenty seven. तो यहाँ से ए की वैल्यू आ गई हमारे सामने थ्री। अब इसी से हमें आगे क्वेश्चन को सॉल्व करना है। हमें दिया गया है एस पहली तीन टर्म का सम है, तो एस कितना आ जाएगा, ए की वैल्यू अगर मैं थ्री पुट कर देता हूँ तो ये आ जाएगा three one by R plus R और साथ में आएगा प्लस वन। ठीक है ना, one by R plus one plus R या one by R plus R plus one. अब देखिए अगर मैं इन दोनों नंबर्स के अंदर एम जी एम वाली इनइक्वलिटी अगर लगाता हूँ तो इसकी जो रेंज आती है मेरे पास में वो क्या आती है, वो आती है one by R plus R जो होता है वो या तो माइनस टू से छोटा होता है अगर आर नेगेटिव होता है, और या फिर ये टू से ग्रेटर होता है, टू से लेकर के इन्फिनिटी तक। कैसे आता है, जब आप इनइक्वलिटी लगाएंगे arithmetic mean will be greater than equal to geometric mean, ये तभी होता है जब नंबर कैसे होते हैं, पॉजिटिव होता है। तो इससे आपको मिलेगा R plus one by R divide by two will be greater than और equal to R into one by R. R से आर कट जाएगा और आपको मिलेगा R plus one by R will be greater than equal to two. लेकिन देखिए ये इनइक्वलिटी सिर्फ तब है जब आर पॉजिटिव है, अगर आर नेगेटिव है तो ये उल्टा हो जाता है, और उल्टा होने के बाद में इसकी जो कंडीशन आती है, ठीक है ना, उसमें आपको मिलेगा R plus one by R will be less than और इक्वल टू माइनस टू। तो अगर आपको सारे रियल नंबर्स के लिए देखना हो तो इसका जो रेंज होता है ना वो हमेशा ये होता है। ठीक है, चाहो तो आप इसको याद रख सकते हो या इस तरीके से निकाल के देख सकते हो। अब हमें करना क्या है, हमें इसमें वन ऐड करना है, तो इसमें जब वन ऐड करेंगे तो मिलेगा one by R plus R plus one is belong to minus infinity से माइनस वन यूनियन थ्री से इन्फिनिटी। वन आपका सारे नंबर्स में ऐड हो जाएगा, इन्फिनिटी पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, और जो छोटे नंबर्स है उनमें सब में वन ऐड हो गया। इसके बाद में हमें इसको थ्री से मल्टीप्लाई करना है, तो इसको जैसे ही थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बन जाएगा एस और इसकी रेंज आ जाएगी माइनस इन्फिनिटी से माइनस थ्री। एक पॉजिटिव नंबर से मल्टीप्लाई करते हैं तो अगेन सिंपल नंबर से आपके मल्टीप्लाई होते हैं इनइक्वलिटी पे, और कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो इस तरीके से इसका जो हमारा करेक्ट आंसर है वो कौन सा ऑप्शन हो गया, वो हो गया हमारा ऑप्शन नंबर टू। तो क्वेश्चन नंबर टू का जो सही आंसर है वो आपका सेकंड है। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए हमें क्या दिया गया है और क्या पूछा गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको दिया गया है if the sum of the first 11 term of an AP A one A two A three is zero, ठीक है ना, पहली 11 टर्म का सम क्या है, जीरो है। Then the sum of the AP A one A three A five up to A twenty three is K A one. तो के की वैल्यू क्या है ये हमें क्या करनी है, यहाँ पे फाइंड आउट करनी है। सो, चलिए देखते हैं, बात करते हैं क्या होगा। सबसे पहले तो आपको जो दिया गया है कि sum of first 11 term of the AP is zero, तो इससे हमें क्या मिलेगा, देखिए इससे हमें मिलेगा 11 by two into two, first term कितनी है ए वन प्लस 11 टर्म है, सो यहाँ पर आ जाएगा 10 time D will be equal to zero, ठीक है ना। ये हमारी पहली कंडीशन है जो हमें यहाँ पर ये चीज़ दी गई है। इससे देखिए हमें क्या मिलने वाला है, यहाँ से देखिए 11 बाई टू तो जीरो की तरफ चला जाएगा, तो आपको मिलेगा two A one plus ten D will be equal to zero. तो यहाँ से आपको मिलेगा कि A one will be equal to minus five D, और ये कंडीशन हमारी आगे काम में आएगी जब हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। नेक्स्ट देखिए हमें इन टर्म्स का सम फाइंड आउट करना है, और ये देखिए कौन सी टर्म्स है, ये सिर्फ ऑड टर्म्स है, और कहाँ से कहाँ तक, 1 से लेके 23 तक। तो 1 से लेके 23 तक total number of odd terms कितनी होगी, ठीक है ना, तो वो होगी आपकी 12 टर्म्स होगी। और 12 टर्म, और ये भी एक एपी होगी, इसमें फर्क क्या पड़ जाएगा, इसका जो कॉमन डिफरेंस है वो कितना हो जाएगा, टू डी हो जाएगा। अगर इसका कॉमन डिफरेंस डी था तो इसका कितना हो जाएगा, टू डी हो जाएगा। बाकी नंबर ऑफ टर्म्स काउंट करनी है, और पहली टर्म इसकी भी ए वन है, इसकी भी ए वन है, तो उसको जैसा है वैसा का वैसा रखना है। तो देखिए एस ट्वेल्व कितना आएगा, there will be twelve by two into two A one plus twelve term है इसलिए इलेवन इंटू डी, लेकिन डी की वैल्यू कितनी हो जाएगी बच्चों, टू डी। क्यों? क्योंकि यहाँ पर सिर्फ ऑड टर्म्स है तो कॉमन डिफरेंस चेंज हो जाएगा, अगर इसका डी था तो इसका टू डी हो जाएगा। आगे बात करते हैं इसकी वैल्यू क्या आएगी। तो अब देखिए इसका हमें वैल्यू निकालना है ए वन की फॉर्मेट में, और ए वन की फॉर्मेट में निकालना है मीन्स यहाँ से हमें डी को हटाना है, तो डी को हटाएंगे तो देखिए कितना आएगा, तो यहाँ से आएगा सिक्स टाइम, इसको है जैसा का वैसा रखना है, two A one plus twenty two into D, और डी की जगह पर हम वैल्यू पुट कर सकते हैं माइनस का A one divide by five. इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए, यही हमारा आंसर होगा। तो चलिए देखते हैं कितना आएगा। यहाँ से आएगा फाइव इंटू टू टेन और टेन माइनस ट्वेंटी टू, सो यहाँ पर आ जाएगा आपके सामने six into minus twelve into A one and divide by five. तो फाइनली आपको मिलेगा ये twelve into six minus seventy two by five into A one, और ये दे रखा है आपको के इंटू ए वन के इक्वल, तो ए वन कट जाएगा और आपकी के की वैल्यू आ जाएगी minus seventy two divide by five. देखिए एकदम सिंगल कॉन्सेप्ट के ऊपर बेसिस JEE Main में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, और इस तरीके से इसका जो आंसर है आपका वो क्या है, सेकंड ऑप्शन करेक्ट है।
चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर। और क्वेश्चन नंबर फोर में देखिए हमें क्या दिया गया है और क्या पूछा गया है। तो यहाँ पर हमें फिर से देखिए एक एपी से रिलेटेड ही क्वेश्चन है। If the first term of an AP is three and the sum of first twenty five terms is equal to the sum of next fifteen terms, then the common difference of this AP is. तो इस एपी का कॉमन डिफरेंस क्या होगा? देखिए हमें पहली टर्म दी हुई है a, that will be three, और sum of its first twenty five terms means आपको एस वन से लेकर के ए वन से लेकर के ए ट्वेंटी फाइव टर्म तक का जो सम है वो इक्वल दे रखा है किसके, ए ट्वेंटी सिक्स से लेकर के नेक्स्ट जो भी फिफ्टीन टर्म्स है means up to A forty तक, ठीक है ना। इनका क्या दे रखा है, इनका सम इक्वल दे रखा है हमें, ठीक है, दोनों का। कोई बात नहीं, हम दोनों में सम का फॉर्मूला लगा देंगे और फॉर्मूला लगाकर हम अपना कॉमन डिफरेंस निकाल लेंगे क्योंकि ए हमें दे रखा है। तो देखते हैं कैसे लगेगा फॉर्मूला। मान लेते हैं कि पहली टर्म ए है, ठीक है, तो इस सीरीज का जब मैं सम निकालूंगा तो फॉर्मूला लगेगा twenty five by two into first term plus last term, ठीक है ना। जब भी ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो इस तरीके से लगा दे first term plus last term, ताकि कोई कंफ्यूजन नहीं रहेगा। फर्स्ट टर्म है को मैंने ए माना था, so there will be a, और ट्वेंटी फिफ्थ टर्म हो जाएगी ए प्लस ट्वेंटी फोर डी। नहीं तो क्या है कि आपको इस तरीके से थोड़ा वैसे तो बहुत ज़्यादा कुछ ऐसा नहीं, आप उसी तरीके से भी अगर लगाएंगे तो हो जाएगा, बट थोड़ा सा ईजी लगेगा आपको क्वेश्चन सोचने में करने में। यहाँ पर टोटल फिफ्टीन टर्म्स है, so fifteen by two into first term, first term है इसमें ए ट्वेंटी सिक्स, ध्यान से, इसलिए मैंने कहा था इस तरीके से लगाइए। फर्स्ट टर्म ए ट्वेंटी सिक्स की वैल्यू होगी ए प्लस ट्वेंटी फाइव डी और साथ में है ए फोर्टी, ठीक है। तो इस सीरीज की जो अगेन जो आपके सामने पहली टर्म होगी वो कितनी होगी, क्योंकि ए ट्वेंटी सिक्स आपके सामने कौन सी टर्म थी, ए ट्वेंटी सिक्स थी, थी इसकी पहली टर्म, ठीक है। तो ये इसकी फर्स्ट टर्म और इसके बाद इसकी लास्ट टर्म, और आपको कुछ सोचना ही नहीं है, और इसकी लास्ट टर्म है ए फोर्टी, तो इसकी वैल्यू हो जाएगी आपके सामने A plus thirty nine D. बस कंप्लीट, कुछ हमने अलग से कुछ सोचने की नहीं पड़ी क्योंकि हमने फॉर्मूले में ये लगाया पहली टर्म प्लस लास्ट टर्म। इसको सोल्व कर लेते हैं, यहाँ से जो भी आंसर आएगा वो हमारा क्या होगा, सही आंसर होगा। तो चलिए बात करते हैं। देखिए टू से टू कट जाएगा, फाइव से ये कट जाएगा थ्री टाइम, और फाइव से ये कट जाएगा हमारा फाइव टाइम्स। तो इसको अगर हम सिंप्लीफाई करते हैं तो देखिए कितना आ रहा है, फाइव इंटू टू ए, सो यहाँ पर आ जाएगा हमारे सामने ten A plus twenty four into five, there will be one twenty D will be equal to, इधर थ्री आ रहा है, सो ए प्लस ए हो जाएगा हमारे सामने two A, two A into three that will be six A. इसको अलग अलग मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है, क्योंकि अभी हमने उनको ऐड नहीं किया, ठीक है। तो थ्री इंटू ट्वेंटी फाइव हो जाएगा आपका सेवेंटी फाइव डी और साथ में है thirty nine into three, so ये आ जाएगा nine into three twenty seven and nine plus two there will be eleven into D. तो ये हमारे सामने एक्सप्रेशन आ गया है। अब देखते हैं कि यहाँ से कितना आंसर आ रहा है। तो इसको इधर ले आते हैं, सो ये हो जाएगा फोर ए और इसको ऐड कर देते हैं। तो इसको मैं उधर लेके जा रहा हूँ तो सेवेंटी फाइव डी को रख रहा हूँ और ये उधर जा कर के उसमें से सब्ट्रैक्ट हो जाएगा तो आ जाएगा थ्री डी। तो फाइनली आपको डी की जो वैल्यू मिलेगी वो मिलेगी four A divide by seventy two, ठीक है ना। सेवेंटी फाइव माइनस थ्री कितना हो जाएगा सेवेंटी टू, और ए की वैल्यू हमारे सामने कितनी थी, थ्री थी। सो थ्री जब यहाँ पुट करेंगे तो ये हो जाएगा ट्वेल्व डिवाइड बाई सेवेंटी टू और इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो हमें मिलेगा वन बाई सिक्स और यही हमारा आंसर है। बस थोड़ा सा कैलकुलेशन को ध्यान से कीजिए ताकि कोई गलती ना हो, ठीक है। और हमारा जो फाइनली आंसर आएगा वो आ जाएगा फोर्थ आंसर। क्लियर है? चलिए बच्चों आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव। और क्वेश्चन नंबर फाइव में देखिए हमें क्या दिया गया है कि the sum of this series up to nth term is four eighty eight then nth term is negative, ठीक है। एन टर्म का सम आपका फोर एटी एट है और एनथ टर्म आपको बोला गया है कि नेगेटिव है, तो इसका सम यहाँ पर आपको बताना है कि कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा, तब मतलब क्या होगा, ठीक है, तब क्या होगा मतलब कौन सा ऑप्शन सही होगा। सो चलिए बात करते हैं। देखिए जब भी आपके सामने इस तरह से डिक्रीजिंग सीरीज हो रही होती है तब दो बार सम नेगेटिव आ सकता है, चांस है कि दो बार सम आपका क्या आ रहा होगा, नेगेटिव आ रहा होगा। तो आपको चेक करना है, ठीक है, कि पहली वाली टर्म है या दूसरी वाली टर्म है। तो जब भी नेगेटिव सम आ रहा है और अगर दो वैल्यूज आ रही है तो नेगेटिव सम आपके सामने जो दूसरी बार जब फोर एटी एट हो रहा होगा तब आएगा। क्यों? क्योंकि डिक्रीजिंग में पहले कुछ सम आया होगा, फिर वो अभी भी बढ़ रहा होगा जब तक पॉजिटिव टर्म है, और जब नेगेटिव टर्म शुरू होगी तब वो डिक्रीज होना शुरू होगा, ठीक है। तो जो सेकंड वैल्यू जो आएगी वो आपके सामने क्या होगी, वो आपके सामने नेगेटिव टर्म वहाँ से जनरेट करके देगी। तो चलिए बात करते हैं, देखिए क्या होगा। तो इन अभी ये जो सीरीज है ये थोड़ी सी अटपटी सी दिख रही है, जैसे ये यहाँ पर अलग है, ये अलग है, ये अलग है। तो इन सबको हम क्या करते हैं, मिक्स्ड फ्रैक्शन से फ्रैक्शन में कन्वर्ट करते हैं। तो सबके डिवाइड में फाइव को लेके आते हैं। तो पहले वाली टर्म को लिखा हमने हंड्रेड बाई फाइव, ऐसे इसको कन्वर्ट करोगे तो ये आएगा नाइन्टी एट बाई फाइव, ये हो जाएगा ninety six by five, next term है ninety four by five and so on, इस तरीके से चल रही है आपके सामने एनथ टर्म तक। अब देखिए इस सीरीज का हम सम निकाल सकते हैं, क्योंकि एन टर्म का सम निकालना है तो सबसे पहले तो वन बाई फाइव को बाहर ले लेते हैं, ठीक है। N by two into two A there will be two hundred plus n minus one into common difference, और कॉमन डिफरेंस कितना है यहाँ पर माइनस टू, ठीक है ना, ninety eight minus hundred minus two, sign का ध्यान रखिए, and that will be equal to, equal to में हमारे सामने कितना दे रखा है फोर एटी एट।
आगे देखते हैं, इस टेन को एक बार इधर मल्टीप्लाई कर देते हैं तो यहाँ से कितना आएगा देखिए 200 plus two, so there will be 202 minus two n that will be equal to, इधर टेन को जो मल्टीप्लाई करेंगे एक मल्टीप्लाई में एन भी रहेगा, there will be four eight eight zero. फिर से देखिए टू से डिवाइड हो रहा है तो इसको डिवाइड कर देते हैं, तो यहाँ से आएगा n into one zero one minus n and that will be equal to, यहाँ से आ जाएगा टू फोर फोर जीरो। अब आपको देखना है कि कौन सा एन जो होगा, ठीक है ना, जो इसको सेटिस्फाई कर रहा है या इस इक्वेशन का सॉल्यूशन क्या होगा। तो जब भी देखिए इसे ऐसा बड़ा नंबर आ जाता है और हमारे सामने इस टाइप का फैक्टर भी बन गया तो आपको इसको सॉल्व नहीं करना है, आप इसके प्राइम फैक्टराइजेशन कर लीजिए और इसके प्राइम फैक्टराइजेशन से डायरेक्ट देखिए कि कितना आ रहा है। तो n into one zero one minus n will be equal to, इसके प्राइम फैक्टर अगर हम करके देखें थोड़ा सा, देखो टू फोर फोर जीरो, तो एक तो टेन हमें अलग दिखाई दे रहा है, इधर है टू फोर्टी फोर, इसमें से फिर टू को बाहर लिया तो उस टू को मैं इधर मल्टीप्लाई कर देता हूँ तो ये हो जाएगा ट्वेंटी इंटू इधर आ जाएगा वन ट्वेंटी टू, फिर से एक टू को बाहर निकाला तो ये हो जाएगा फोर्टी इंटू सिक्सटी वन। और देखिए हमें ऐसी कुछ वैल्यूज दे रखी है फोर्टी इंटू सिक्सटी वन, तो एक बार इसको चेक करते हैं कहीं ये तो नहीं है। सो फोर्टी इंटू सिक्सटी वन, हो सकता है कि वो दोनों ऑप्शन गलत हो जाए, लेकिन उस टाइप का कुछ दे रखा है तो चांसेज है कि ऐसा ही कुछ आएगा। चलिए देखते हैं फोर्टी इंटू सिक्सटी वन, क्योंकि एक तो आपके सामने एन ही है, तो अगर देखता हूँ मैं एन को जब फोर्टी लेता हूँ तो क्या ये वाली टर्म सिक्सटी वन आ रही है, तो one zero one minus forty, so that will be equal to sixty one. इसका मतलब ये हुआ कि एन की वैल्यू सिक्सटी फोर्टी ही होगी। लेकिन देखिए जब मैं एन को सिक्सटी वन लूँगा तो कितना आ रहा है, तो देखिए जब मैं एन को सिक्सटी वन ले रहा हूँ तो यहाँ से आएगा one zero one minus sixty one, so that will be forty, तो ये भी सही है। तो दोनों चीज़ें सही कैसे हो सकती है, तो देखिए मैंने स्टार्टिंग में ही कहा था कि इसमें ऐसा आता है कि दो बार आपका सम फोर एटी एट हो सकता है। तो अगर आपको नेगेटिव टर्म पूछी गई है, एनथ टर्म की नेगेटिव टर्म है, इसका मतलब ये हो कि आपका जो बड़ा जो केस होगा ना वो वाला आंसर सही होगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि एन की वैल्यू जो होगी वो क्या होगी आपकी सिक्सटी वन होगी। अब एन की वैल्यू सिक्सटी वन तो हमें ऑप्शन में दे नहीं रखी, इसका मतलब ये हुआ कि अब हमें एनथ टर्म चेक करनी पड़ेगी कि एनथ टर्म क्या होगी। तो अब हम बात करते हैं कि एनथ टर्म कैसे निकालेंगे। तो एनथ टर्म तो आ जाएगी, जब एन आ गया तो एनथ टर्म आने में कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि हमें पहली टर्म पता है, कॉमन डिफरेंस पता है और ये भी पता है कि टोटल एन कितना है। ठीक है, तो सिक्सटी वन टर्म हमें निकालनी है टी सिक्सटी वन, तो ये होगा आपका ए प्लस सिक्सटी डी। ए क्या है, पहली term that will be twenty plus sixty into D, D की वैल्यू कितनी थी, माइनस टू नहीं, माइनस टू बाई फाइव। क्यों? क्योंकि एक बाहर फाइव भी था, ठीक है ना, टू तो सिर्फ ऊपर वाले का कॉमन डिफरेंस था। देखते हैं कितना आएगा। सो ये आएगा आपके सामने ट्वेंटी माइनस फाइव से कैंसिल आउट हो जाएगा ट्वेल्व टाइम ट्वेंटी फोर, तो आपकी वैल्यू आएगी माइनस फोर। क्या ऐसा ऑप्शन है? तो बिल्कुल, तो आपका जो फोर्थ ऑप्शन है वो यहाँ पर क्या होगा, सही आंसर होगा। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें क्या पूछा गया है इस यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा alpha and beta are the roots of this equation and gamma and delta are the roots of this equation. Alpha beta gamma delta form a geometric progression, सब एक ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन फॉर्म कर रहे हैं, तो इस एक्सप्रेशन की वैल्यू क्या होगी। चलिए बात करते हैं। चार नंबर जीपी में दिए गए हैं, तो चार नंबर जब जीपी में दिए जाए तो आपको वैसे नहीं मानना है डिवाइड वाला, आप सिंपल एक जीपी मानिए, वो तो तब हम मानते हैं जब हमें प्रोडक्ट पता होता है, और खास करके ओड फॉर्मेट में, ठीक है, उस तरीके से दी हुई होती है। बाकी आप चाहो तो मान भी सकते हो, ठीक है, उससे कोई दिक्कत नहीं, तो आप एक बार वैसे भी मान के देख सकते हैं। अल्फा को ले लिया हमने ए अपॉन आर क्यूब, ठीक है, इससे भी कोई दिक्कत नहीं होती है, और सिंपल लोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं, ए आर और यहाँ पर आ जाएगा ए आर और यहाँ पर आ जाएगा ए आर क्यूब। जब भी ऑड इवन नंबर में टर्म्स हो तो कॉमन रेशियो कितना आता है, आर स्क्वायर आता है, ठीक है। चलिए बात करते हैं, पहली टर्म दे रखी है आपको, इसके अल्फा और बीटा इसके रूट्स है, तो A by R cube plus A by R, इसकी वैल्यू कितनी दी हुई है, थ्री दे रखी है, तो ए कॉमन ले लिया, आर स्क्वायर प्लस वन और डिवाइड बाई आर क्यूब, ये है आपके सामने थ्री, इक्वेशन नंबर वन। इसके बाद आगे बात करते हैं सेकंड, सेकंड आपको दे रखा है गामा और डेल्टा इसके रूट्स है, तो सेकंड और थर्ड को जब ऐड करोगे तो ए कॉमन आएगा, आर कॉमन आएगा, सो ए आर और आर स्क्वायर प्लस वन, और इन दोनों का सम कितना दे रखा है, सिक्स दे रखा है, ये है इक्वेशन नंबर टू। पहले तो देखते हैं कि हमें इन दोनों इक्वेशन से क्या मिल रहा है, तो क्योंकि ए इसमें भी है, आर स्क्वायर प्लस वन भी है, तो इस फैक्टर को हम गायब करें तभी कुछ ठीक रहेगा। तो इसको इससे डिवाइड कर दिया, या सेकंड को फर्स्ट से डिवाइड कर दिया, तो सेकंड को फर्स्ट से डिवाइड करोगे तो देखिए ये कट जाएगा, ए से ए भी कट जाएगा। सेकंड को फर्स्ट से डिवाइड किया तो इधर आर बचेगा और उधर बचेगा वन बाई आर क्यूब, और इधर आ जाएगा सिक्स बाई थ्री। तो यहाँ से आर की पावर फोर की वैल्यू आ जाएगी, दैट will be to, ठीक है। और इसका यूज करेंगे हम आगे जहाँ पर हमें चाहिए। आगे देखते हैं, आगे आपसे बोला गया है कि इस एक्सप्रेशन की वैल्यू क्या होगी, तो चलिए हम इसके बारे में बात करें। देखिए two Q, two into Q plus P divide by two Q minus P, देखते कितना आएगा। Q का मतलब क्या हुआ, Q है इसके product of root means gamma into delta, तो ये हो जाएगा गामा इंटू डेल्टा प्लस ये है alpha into beta divide by, अच्छा साथ में टू भी है, two into gamma into delta minus alpha into beta. तो चलिए इनकी वैल्यूज पुट करते हैं। गामा कितना था ए आर और बात साथ में कितना था ए आर क्यूब, तो ये आएगा two into A square into R की पावर फोर। क्लियर है। चलिए अल्फा इंटू बीटा कितना होगा इन दोनों का प्रोडक्ट, तो ये आ जाएगा आपके सामने A square divide by R की power four whole divide by as it is, बस साइन का चेंज है, टू ए स्क्वायर are की power four and minus A square by R की पावर फोर। देखिए ए स्क्वायर कॉमन आके कट जाएगा और आर की पावर फोर की वैल्यू हम निकाल चुके थे that is to, तो उसको पुट करते हैं तो यहाँ पर आएगा four plus one by two और यहाँ पर आएगा four minus one by two. तो इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो हमें मिलेगा eight plus one that is nine और eight minus one that is seven. So nine by seven जो होगा वो हमारा आंसर होगा और इस तरीके से सेकंड ऑप्शन हमारा क्या होगा, करेक्ट होगा। कभी भी क्वेश्चन को वहाँ तक सॉल्व मत कीजिए जब तक आपको उस चीज़ की ज़रूरत ना हो, ठीक है। जैसे हमें ये जो पहले वाली कंडीशंस दे रखी थी उससे हमें आर की पावर फोर की वैल्यू मिली, हमने उसको रखा, बस आगे उसको सॉल्व करने का नहीं सोचा। फिर हमने जो हमसे पूछा गया था वो निकाला और उसमें हमें आर की पावर फोर डायरेक्ट यूज हो गया तो सीधा उसी को पुट कर दिया। अगर आप इसमें दो स्टेप और लिखते तो आप अपना दस पंद्रह सेकंड टाइम वेस्ट करते और कुछ नहीं होता। तो जब तक जिस चीज़ की जरूरत ना हो तब तक उसको आगे प्रोसीड ना करें। क्लियर है बच्चों? सो चलिए बच्चों आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन। और क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है देखिए, let A one A two up to A N be a given A P whose common difference is an integer such that this these conditions will be validate. और हमें ये ऑर्डर्ड पेयर निकालना है S N minus four into A N minus four. तो देखिए इसके लिए हमें सबसे पहले एन चाहिए और एन कैसे निकालेंगे, तो देखिए हमें ये जो टर्म दी गई है ए एन, जो क्या फॉर्मूला लगेगा A plus N minus one into D, इसको देखते हैं और इससे देखते हैं कि हमें एन और डी की वैल्यूज क्या मिल रही है। सो ए एन की वैल्यू है थ्री हंड्रेड, ए है वन, एन हमें पता नहीं और डी भी हमें नहीं पता। So n minus one into D की वैल्यू आ रही है टू नाइन्टी नाइन। अब देखिए हमें सिर्फ दो वेरिएबल है और एक ही इक्वेशन है, इसके अलावा हमारे सामने और कुछ नहीं। बस हमें एक चीज़ जरूर पता है कि इसका जो कॉमन डिफरेंस है ना वो एक इंटीजर है और साथ में हमें एक ये कंडीशन दे रखी है। तो यहाँ से अब हमें अपने अप्रोच लगानी है और वो किससे लगाते हैं, देखिए दो फैक्टर का प्रोडक्ट 299 है और एक इंटीजर है, तो हमें इसके प्राइम फैक्टराइजेशन करने होंगे। इसके प्राइम फैक्टराइजेशन जब आप ट्राई करेंगे टू थ्री से डिवाइड करके, तो सबसे पहला प्राइम नंबर आएगा जिसको डिवाइड करेगा वो थर्टीन, और थर्टीन के बाद में जो दूसरा जो नंबर बचेगा वो होगा ट्वेंटी थ्री। That means ये दो प्राइम नंबर का मल्टीप्लीकेशन है आपका थर्टीन और ट्वेंटी थ्री का।
अब ये कैसे पता चला कि पहला थर्टीन होगा, तो आपको डिवाइड करके ही देखना पड़ेगा। टू, टू के बाद थ्री, थ्री के बाद फाइव, फाइव के बाद सेवन, सेवन के बाद इलेवन और इलेवन के बाद थर्टीन। तो जैसे थर्टीन तक आप पहुंचोगे तो आपको ये चीज़ पता चलेगी, ठीक है। कोई शॉर्टकट नहीं है, ठीक है, आपको करके ही देखना पड़ेगा। चलिए अब हमें बात करना है कि ये कैसे आएगा। तो ये आएगा आपके सामने n minus one into D. तो दो पॉसिबिलिटीज हो सकती है, या तो डी थर्टीन होगा या n minus one thirteen होगा, क्योंकि हमें दिया गया कि n हमारा फिफ्टीन से फिफ्टी के बीच में है। इसका मतलब ये हुआ कि हमारा जो d होगा ना वो ट्वेंटी थ्री नहीं हो सकता, तो अगर d twenty three हुआ तो इसको थर्टीन होना पड़ेगा, तो फिर n की वैल्यू कितनी हो जाएगी, n की वैल्यू हो जाएगी फोर्टीन, जबकि n fourteen नहीं हो सकता। इसका मतलब ये हुआ कि d thirteen है और n minus one जो है वो हमारा ट्वेंटी थ्री है, तो वहाँ से n की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ट्वेंटी फोर आ जाएगी। D thirteen और n twenty four, अब हमें सब कुछ मिल गया तो हम हमारा ऑर्डर पेयर निकाल सकते हैं, S twenty into A twenty. तो पहले हम ए ट्वेंटी की वैल्यू निकाल लेते हैं, कितनी आएगी, तो ए ट्वेंटी होगा A plus nineteen D. A कितना है one plus nineteen into D की वैल्यू है थर्टीन, इसको मल्टीप्लाई किया तो हमें मिलेगा one plus nineteen into three fifty seven, nineteen plus five twenty four, तो हमारा आंसर आएगा टू फोर्टी एट। अब देखिए टू फोर्टी एट भी दो में, इसमें भी है इसमें भी है, तो हमें सम भी निकालना पड़ेगा, सिर्फ इससे काम नहीं चलेगा। कई बार ऐसा होता है कि एक चीज़ से काम चल जाता है बट बहुत बार नहीं होता है, तो फिर आपको दूसरी चीज़ भी निकालनी है। एस ट्वेंटी के लिए फॉर्मूला लगाते हैं n by twelve, twenty by two into first term plus last term, that will be two forty eight. तो इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो आपको मिलेगा टू फोर नाइन और यहाँ से आ जाएगा टेन, सो एक जीरो सात में आ जाएगा। तो इस तरीके से हमारा जो पहला आंसर होगा वो क्या है, इसका सही आंसर है। बहुत सारे बच्चे क्या कर देते हैं कि चलो टू फोर्टी एट आ गया, एक को सॉल्व किया, अब तुक्का मार देते हैं कि ये टू फोर्टी एट है तो लग रहा है कि ये टू फोर एट जीरो ही होगा, बट ऐसा नहीं होता है, ठीक है ना। पूरा कीजिए और जो आपका सही आंसर आ रहा है उसी पे आपको क्लिक करना है। चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, क्वेश्चन नंबर एट। और क्वेश्चन नंबर एट में देखिए हमें क्या पूछा गया है कि the minimum value of this, इस एक्सप्रेशन का न्यूनतम मान क्या होगा। चलिए बात करते हैं। दो टर्म दे रखी है, एडिशन के फॉर्मेट में है, न्यूनतम वैल्यू पूछी गई है, दोनों पॉजिटिव है, और तो कौन सा कॉन्सेप्ट लगेगा, arithmetic mean will be greater than और इक्वल टू ज्योमेट्रिक मीन। दोनों नंबर्स पे लगाया तो इधर मिलेगा two sine x plus two cos x divide by two will be greater than और इक्वल टू ज्योमेट्रिक मीन इसका कितना आ रहा है, टू की power sine x into two की power cos x, so that will be greater than, इस टू को इधर मल्टीप्लाई कर दिया और ये बन जाएगा आपका रूट ओवर टू की power sine x plus cos x.
अब क्योंकि देखिए इसको आपको मिनिमम वैल्यू पूछी गई है और उधर वेरिएबल टर्म आ रही है, तो मिनिमम वैल्यू तो कांस्टेंट के फॉर्मेट में आएगी, तो ये मिनिमम तब होगा जब ये वाला पार्ट मिनिमम होगा। और इसकी मिनिमम वैल्यू कितनी होती है, a sine x plus b cos x की, that will be root over minus a square plus b square. तो इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो हमें मिलेगा टू की पावर माइनस रूट टू, तो ये आएगा आपका टू की पावर, ठीक है, इसकी वैल्यू माइनस रूट टू है, ठीक है, sine x plus cos x की वैल्यू कितनी आएगी, माइनस रूट टू, और एक आपके सामने टू यहाँ पर आ रहा है, तो इस टू से जब हम इसको डिवाइड करेंगे तो यहाँ से देखिए कितना आएगा, टू की power minus root two divide by two, ठीक है, और ये किस में है, ये टू की पावर में है, ठीक है ना, टू की पावर में, तो एक टू की पावर वन है और दूसरी है minus one by root two, और ऐसा जो ऑप्शन है वो आपका क्या है, सही आंसर है, और ऐसा ऑप्शन है हमारा ऑप्शन नंबर थ्री, ठीक है। यहाँ पर ये रूट टू से टू कैंसिल आउट हो जाएगा और इधर वाले टू की पावर कितनी है, वन है, तो आफ्टर सिंप्लीफिकेशन आपका थर्ड ऑप्शन सही होगा। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं question number nine. Question number nine में देखिए क्या दिया गया है, तीन टर्म दी गई है और बोला गया कि तीनों एपी में है, तो आपको क्या बताना है, इसकी सिक्स्थ टर्म क्या होगी, ठीक है ना, सिक्स्थ टर्म निकालनी है, कैलकुलेट करनी है। देखिए तीन नंबर एपी में होते हैं तो क्या कंडीशन लगती है, two b equal to a plus c, वो लगा देते हैं यहाँ पर, तो हमें मिलेगा ट्वेंटी एट इक्वल टू थ्री की power two sine two alpha divide by three की पावर वन, ठीक है, एंड प्लस थ्री की पावर फोर डिवाइड बाई थ्री की power two sine two alpha, ठीक है ना। नेगेटिव वाली टर्म को नीचे ले आइए और इसको टी मान लेते हैं, ठीक है, ताकि जल्दी सोल्व हो जाए। तो twenty eight will be equal to t by three plus three की पावर फोर होता है eighty one divide by t. अब सिंपल लग रहा है, क्वाड्रेटिक बनाइए, सॉल्व कीजिए, तो आएगा t square minus twenty eight into three t plus eighty one into three भी आएगा, will be equal to zero. और इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो देखिए यहाँ से कितना आ रहा है, इसके दो फैक्टर्स आएंगे, एक फैक्टर बनेगा t माइनस थ्री और दूसरा फैक्टर बनेगा t माइनस एटी वन। और इन दोनों को फैक्टर्स को जब सॉल्व करते हैं तो हमें t की दो वैल्यूज मिल रही है, एक है t equal to three और दूसरी वैल्यू है एटी वन। जब इन दोनों को से हम देखेंगे तो जिसको हमने t लिया था वहाँ से हमें साइन टू अल्फा की वैल्यू क्या आ रही है, तो एक वाले पार्ट से तो हमारे पास में कोई आंसर आएगा नहीं, और जो दूसरा वाला जो पार्ट है उससे आंसर आएगा। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि देखिए जब t को लोगे आप थ्री की power two sine two alpha और इक्वल टू में हमारे सामने थ्री की पावर वन इंटू थ्री की पावर फोर। सो चलिए देखते हैं यहाँ से कितना आ रहा है। सो थ्री की power two sine alpha will be equal to three की पावर वन इंटू थ्री की power four. So two sine two alpha will be equal to one and three. So यहाँ से साइन टू अल्फा की दो वैल्यूज आ रही है, एक आ रही है वन बाई टू और दूसरी वैल्यू आ रही है हमारे सामने फोर।
Four by two that is two. तो साइन टू अल्फा टू तो हो नहीं सकता, तो सिर्फ कितना हो सकता है, वन बाई टू हो सकता है। तो जब ये वन बाई टू आप यहाँ पे पुट करेंगे तो देखिए आपकी जो पहली टर्म आ रही है वो कितनी आ रही है, वन बाई टू पर ये हो जाएगा वन, ये हो जाएगा फोर्टीन और ये है हो जाएगा आपका थ्री की power three, that will be twenty seven. तो आपसे सिक्स टर्म पूछी गई है और एपी है तो लिख करके देख लेते हैं, फॉर्मूला लगाने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट टर्म आएगी फोर्टी, उसके नेक्स्ट टर्म आएगी फिफ्टी थ्री और फिर आएगा सिक्सटी सिक्स। और आपसे सिर्फ सिक्स टर्म ही पूछी गई है तो आपका जो आंसर हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर टेन। और क्वेश्चन नंबर टेन में देखिए क्या है, आपको एक SEQUENCE दी गई है और उस SEQUENCE का सम दिया गया है एस माइनस टू की पावर इलेवन, और आपको यहाँ से एस की वैल्यू निकालनी है कि एस कितना होगा। तो देखिए ये एक जीपी है, आ, कैसे पता चलेगा, इसको इससे जब डिवाइड करेंगे तो हमारे सामने जो कॉमन रेशियो आ रहा है वो आ रहा है थ्री बाई टू, ठीक है ना, टू की पावर नाइन कट जाएगा, सो थ्री बाई टू। इसको जब इससे डिवाइड करेंगे तो यहाँ से भी यही आ रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से जब हम देखें तो हमारा जो कॉमन रेशियो है वो है R equal to three by two, और जो टोटल नंबर ऑफ टर्म्स है यहाँ पर वो कितनी है, वो है इलेवन। देखिए पहली टर्म में थ्री की पावर जीरो आ रहा है, लास्ट टर्म में थ्री की पावर टेन आ रहा है। So total number of terms है यहाँ पर इलेवन, और फर्स्ट टर्म है हमारी टू की power ten, A will be equal to two की पावर टेन। सो सीधा यहाँ पर जीपी का फॉर्मूला लगेगा और देखते हैं कि उस फॉर्मूले से कितना आ रहा है। So S N will be equal to हो जाएगा ए टू की power ten into R three by two की power eleven minus one divide by three by two minus one. बस इसको सॉल्व कर लीजिए, यही आपका सम है। Three by two minus one, one by two, ऊपर आ जाएगा टू की पावर इलेवन इंटू थ्री की पावर इलेवन डिवाइड बाई टू की पावर इलेवन माइनस वन। इसको मल्टीप्लाई कर दिया, सो थ्री की पावर इलेवन माइनस टू की पावर इलेवन। अब देखिए आपको सम इसी फॉर्मेट में दिया गया है, थ्री की पावर इलेवन माइनस टू की पावर इलेवन। तो टू की पावर इलेवन को अगर हम छोड़ दें तो एस की जगह पे कितना आ रहा है, there will be three की पावर इलेवन। तो एस ये आपका सही आंसर होगा और इस तरीके से आपका जो सही आंसर है वो कौन सा हो गया, फर्स्ट ऑप्शन हो गया। तो चलिए हम लोग बात करते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर इलेवन। और क्वेश्चन नंबर इलेवन में देखिए हमें क्या दिया गया है, if the sum of the second, third and fourth term of a positive term GP is three, ठीक है, एक कोई जीपी है जिसकी सेकंड, थर्ड और फोर्थ, ठीक है, इन तीन टर्म्स का आ, के बारे में हमें दिया है GP is three and the sum of its sixth, seventh and eighth term is two forty three, ठीक है ना। नेक्स्ट जो तीन टर्म्स है, ठीक, उनका सम दिया है हमें two forty three. Then the sum of the first fifty term of the GP, तो इसकी पहली पचास टर्म का सम क्या होगा ये हमें निकालना है, ये कैलकुलेट करना है। सो चलिए देखते हैं। Second, third and fourth term का आ, आपको सम दिया गया है थ्री। सो देखिए सेकेंड टर्म होती है हमारी ए आर, plus a r square और प्लस ए आर क्यूब, और ये हमें कितना दिया गया है, that will be equal to three. So एक इक्वेशन हमें दी गई है आगे सिक्स, सेवन्थ और एट्थ। सो सिक्स टर्म होगी a r to the power five plus a r to the power six plus a r to the power seven, और ये दिया गया हमें टू फोर्टी थ्री। तो देखिए हम इसको इससे डिवाइड कर देते हैं, तो देखिए क्या क्या कट रहा है। ऊपर से ए आर कॉमन आएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा, नीचे से भी a r to the power four बाहर आएगा, तो एक बार उसको लिख लेते हैं। देखिए तो यहाँ से आएगा ए आर, तो यहाँ बचेगा आपके सामने one plus r plus r square. ऐसे नीचे से a r to the power five common आएगा, उसमें से ए आर को अलग कर दिया, आर की पावर फोर को अलग कर दिया, तो पीछे यहाँ पर भी बचेगा one plus r plus r square, और that will be equal to one upon eighty one. तो देखिए ये पूरा कट गया और ए आर भी कट गया, तो यहाँ से आया आर की power four will be equal to eighty one. तो आर की वैल्यू क्या मिली हमें, आर की वैल्यू आ गई थ्री। आर की वैल्यू थ्री अगर मैं पुट करूँ, ठीक है, किसी भी एक फॉर्मेट में, इससे पहले वाले फॉर्मेट में अगर पुट करते हैं तो देखिए ए कॉमन आ जाएगा वहाँ से, और ए कॉमन आने के बाद में आर की वैल्यू अगर थ्री पुट करते हैं तो वहाँ से आएगा three plus nine plus twenty seven, और that will be equal to three. तो यहाँ से देखिए ए की वैल्यू क्या आएगी, थ्री कॉमन ले लिया, so three a will be one plus three plus nine, so that will be equal to three. So three से थ्री कैंसिल आउट और आपको ए की वैल्यू मिल गई, there will be nine plus one ten, ten plus one thirteen, so one upon thirteen that will be a. A आ चुका है, आर आ चुका है। आपसे पूछा गया है कि इसकी पहली पचास टर्म का सम क्या होगा, तो फॉर्मूले में पुट कर दीजिए, S n will be equal to a into r to the power, क्योंकि आर हमारा थ्री है, so r to the power n minus one divide by r minus one. देखिए यहाँ पर पुट करते हैं, ए की वैल्यू कितनी है, ए की वैल्यू है हमारे सामने one by thirteen into r है हमारे सामने three, so three to the power fifty minus one और divide by r minus one, there will be three minus one, so one by twenty six into three to the power fifty minus one. यही हमारा आंसर है और ऐसा हमारा पहला ऑप्शन है, तो इसका जो फर्स्ट ऑप्शन है वो हमारा क्या है, करेक्ट है। क्लियर है। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। और क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में देखिए हमें क्या दिया गया है कि one by sixteen a and b are in GP, ये जीपी के अंदर है numbers, one by a, one by b and six in AP, ये तीन नंबर एपी में है, तो इसकी वैल्यू क्या होगी। तो देखिए that will be very simple question, ठीक है। पहली तीन टर्म आपको जीपी में दी गई है, तो जीपी की कंडीशन लगाई, a square will be equal to b by sixteen, ये हमारा इक्वेशन नंबर वन होगा। और नेक्स्ट तीन टर्म हमें एपी में दी गई है, तो यहाँ से हमें मिलेगा two by b will be equal to one by a और साथ में आ जाएगा प्लस सिक्स। अब इन दोनों इक्वेशंस को सॉल्व करके हमें क्या करना है, 72 टाइम ए प्लस बी निकालना है। तो इन दोनों को सॉल्व करते हैं और सॉल्व कैसे करेंगे, फर्स्ट इक्वेशन जो है उससे बी की वैल्यू निकाल के सेकंड में पुट कर देते हैं सिक्सटीन ए स्क्वायर। तो देखिए यहाँ से कितना आ जाएगा, टू टाइम बी की value sixteen a square will be equal to one by a plus six. इसको सॉल्व कर लिया, टू से इसको काट दिया एट टाइम्स, तो देखिए कितना आएगा यहाँ से, यहाँ से आपको मिलेगा एट से मल्टीप्लाई कर दिया, सो और एट ए स्क्वायर है, सो पूरा एट ए स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर दिया, तो यहाँ पर आ गया वन, यहाँ पर एक ए कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यहाँ पर आएगा एट ए और साथ में यहाँ पर आएगा हमारे सामने six into eight, there will be forty eight a square. ठीक है, इसको हमें सॉल्व करना है और देखना है कि यहाँ से ए की वैल्यू कितनी आ रही है। क्लियर है? सो चलिए देखते हैं। देखें तो इसको जब हम सॉल्व करेंगे यहाँ से तो हमें मिलेगा, देखिए फोर्टी एट ए स्क्वायर को इस साइड में ले आए, forty eight a square plus eight a minus one will be equal to zero. अच्छा, हमें चाहिए क्या, हमें चाहिए seventy two time a plus b, ठीक है ना। तो देखते हैं यहाँ से कितना आ रहा है ए। ए इसको सॉल्व करोगे तो forty eight a square, eight a और वन, ठीक है, तो ट्वेल्व और फोर इसके फैक्टर्स होंगे। तो इसको जब सॉल्व किया हमने तो forty eight a square plus twelve a minus eight a, नहीं माइनस फोर ए, क्योंकि प्लस एट चाहिए, minus one will be equal to zero. तो देखिए यहाँ से कितना कॉमन आएगा, यहाँ से हमारे सामने कॉमन आ जाएगा ट्वेल्व, तो ये बन जाएगा फोर ए प्लस वन, यहाँ से minus one, there will be again four a plus one. तो ए की दो वैल्यूज आ गई, एक आई माइनस वन बाई फोर और दूसरी आ गई वन बाई ट्वेल्व। लेकिन हमें क्वेश्चन में दिया गया है कि ए और बी पॉजिटिव है, इसका मतलब ये हुआ कि ए की जो वैल्यू होगी वो क्या है, वन बाई ट्वेल्व। ए की वैल्यू अगर ये वन बाई ट्वेल्व में फर्स्ट इक्वेशन में पुट करता हूँ तो देखिए बी कितना आएगा यहाँ से, तो यहाँ से देखिए बी की वैल्यू मिलेगी मेरे को, b will be equal to sixteen time a square, और ए स्क्वायर है आपका one by twelve into one by twelve, ठीक है। तो इसको फोर से काट दिया, थ्री टाइम फोर टाइम, और ये भी फोर से थ्री टाइम, तो यहाँ से इसकी वैल्यू मिली मेरे को वन बाई नाइन। अब हमें seventy two time a plus b निकालना है, तो इसको हमने ऐड कर दिया, ए की वैल्यू पुट कर दी वन बाई ट्वेल्व और बी की वैल्यू पुट कर दी one by nine. Seventy two को अंदर मल्टीप्लाई कर दिया, सो यहाँ से आएगा सिक्स और प्लस नाइन से डिवाइड करेंगे तो एट, और एट प्लस सिक्स कितना आ जाएगा, there will be fourteen.
ठीक है, तो ये हमारा आंसर है। और 14 कौन सा आंसर है हमारा, सेकंड ऑप्शन, तो यहाँ पर हमारा सेकंड ऑप्शन सही होगा। ठीक है, एकदम सिस्टमेटिक तरीके से आपको वन बाय वन सारे क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 13 और क्वेश्चन नंबर 13 में देखिए आपको एक कंडीशन दी गई है और ऑप्शंस दे रखे हैं आपको एपी में, जीपी में, ठीक है, इस तरीके से देखना है कि कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो चलिए देखते हैं इक्वेशन। और इक्वेशन में देखिए ए बी सी डी चार वेरिएबल और साथ में एक पी आ रहा है। ठीक है, तो वन बाई वन हम देखें, देखिए ए स्क्वायर पी स्क्वायर यहाँ पर है हमारे सामने पहली टर्म में, ठीक है, बी स्क्वायर पी स्क्वायर हमारे सामने सेकेंड टर्म है, plus C square P square हमारे सामने नेक्स्ट टर्म है। इसके बाद में है माइनस का टू टाइम ए बी, सबको ओपन कर दीजिए, माइनस का टू टाइम बी सी, माइनस का टू टाइम सी डी, यहाँ पर आएगा फिर से B square plus C square and plus D square will be equal to zero. देखिए इस तरीके से स्क्वायर टर्म कुछ पॉजिटिव में और कुछ नेगेटिव में और साथ में टू का फैक्टर होना, तो हमेशा आपको देखना चाहिए कि परफेक्ट स्क्वायर बन रहा है क्या। तो सबसे पहले देखते हैं, देखिए ए स्क्वायर पी स्क्वायर, ठीक है, और साथ में देखिए हाँ इन सब के साथ में यहाँ पर हमारे सामने एक पी भी है, ठीक है ना, minus two A B plus B C plus C D, यहाँ पर एक पी भी होगा, ठीक है ना, आ, वो इसको मिसप्रिंट हो गया है तो वहाँ पर कर लीजिए। सो यहाँ पर इन सब के साथ में हमारे सामने एक पी भी है यहाँ पर, ठीक है ना, इसमें भी रहेगा और इसमें भी रहेगा, ठीक है। तो इसको देखें अगर ध्यान से हम, ठीक है, तो देखिए ए स्क्वायर पी स्क्वायर यहाँ पर आ रहा है, ए और पी इसमें आ रहा है और साथ में एक बी स्क्वायर की टर्म, तो इस टर्म को, इस टर्म को और इसको अगर मैं एक साथ देखूँ तीनों को, तो देखिए ये है मेरे पास में ए पी माइनस बी का होल स्क्वायर, ठीक है। ऐसे देखिए मैं दूसरे वाले टर्म में जाऊंगा, बी स्क्वायर पी स्क्वायर, ठीक है ना, तो बी पी इसमें भी आ रहा है और साथ में क्या आ रहा है सी जो यहाँ पर आपके सामने आगे है, तो ये बन जाएगा आपके सामने बी पी माइनस सी का होल स्क्वायर। और ऐसे नेक्स्ट में आप देखेंगे तो आपको मिलेगा सी पी माइनस डी का होल स्क्वायर और that will be equal to zero, ठीक है। और इस तरीके से तीन स्क्वायर टर्म का सम अगर जीरो आ रहा है, ठीक है, तो वो जीरो तभी पॉसिबल है जब ये टर्म भी जीरो हो जाए, ये भी जीरो हो जाए और ये भी जीरो हो जाए। जब इसको जीरो करोगे तो आपको मिलेगा A by B will be equal to P, ठीक है। ऐसे ही ए बाई पी नहीं बी बाई ए, ठीक है ना, उल्टा होगा, ठीक है, ठीक है ना, P will be equal to कितना आएगा बी बाई ए, ठीक है ना, पी को उधर रखा, ए से डिवाइड कर दिया इसको जीरो के इक्वल करके। ऐसे ही यहाँ से कितना आएगा हमारे सामने P will be equal to C by B और यहाँ पर कितना आएगा डी बाई सी। तो देख लिए तीन रेशियोज आपके सामने सेम आ रहे हैं, ये पी है और वो कॉन्जुगेटिव है B by A, C by B और डी बाई सी। तो तीन रेशियोज अगर कांस्टेंट आ रहे हैं आपके सामने कॉन्जुगेटिव टर्म्स का, इसका मतलब ये हो गया कि जो चार नंबर्स होंगे ना ए बी सी डी, ये आपके किस में होंगे, ये जीपी में होंगे। तो आपका जो सेकंड ऑप्शन होगा वो सही ऑप्शन होगा। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 14 और क्वेश्चन नंबर 14 में देखिए हमें क्या दिया गया है।
कि x है हमारा जीरो से x है n equal to zero से इन्फिनिटी एक सीरीज है, और इस सीरीज को हमें क्या करना है, देखना है कि ये किस चीज़ के इक्वलेंट होगा। क्लियर है? ऐसे ही y दे रखा है यहाँ पर, और ऐसे ही यहाँ पर आपको z दे रखा है। इसमें सिर्फ cos वाली टर्म है, इसमें साइन है, और इसमें cos और साइन का प्रोडक्ट है। तो देखिए जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर एक इनफाइनाइट जीपी बनेगी, x will be equal to one plus, जब जीरो पुट करोगे तो one plus cos square theta plus cos की पावर फोर थीटा, ठीक है, and so on up to infinity तक। तो इस जीपी का जब आप सम निकालोगे तो इनफाइनाइट जीपी का सम होता है one upon a upon one minus r, there will be cos square theta. Similarly यहाँ पर कॉस की जगह पर साइन है सेकंड में, तो इसमें y की वैल्यू आ जाएगी आपके सामने one upon one minus sine square theta, और इसके अंदर कॉस और साइन दोनों है तो यहाँ पर z की जो वैल्यू आएगी वो आ जाएगी one upon cos square theta one minus cos square theta into sine square theta. क्योंकि देखिए पहले में सिर्फ कॉस था इसलिए सिर्फ कॉस आया, दूसरे में सिर्फ साइन था तो साइन, और यहाँ पर कॉस और साइन का प्रोडक्ट है तो दोनों एक साथ आ जाएंगे, ये मीन्स ये कॉमन रेशियो का काम करेंगे। अब हमें इन तीनों से एक्स वाई जेड के अंदर रिलेशन निकालने हैं, तो देखिए कैसे निकालेंगे, क्योंकि देखिए मैनिपुलेट करना थो, थोड़ा सा ध्यान से करना हमेशा, ठीक है। इसमें कॉस और साइन दोनों है तो यहाँ से कॉस और साइन की वैल्यू निकाल के इसमें पुट कर देते हैं। तो यहाँ से देखिए one minus cos square theta हो जाएगा हमारा वन अपॉन एक्स, तो यहाँ से कॉस स्क्वायर थीटा की वैल्यू हो जाएगी one minus one upon x. ऐसे ही यहाँ से साइन स्क्वायर थीटा की वैल्यू आ जाएगी हमारे सामने one minus one upon y, ठीक है। और ये दोनों वैल्यूज यहाँ पुट करेंगे तो यहाँ से देखिए क्या आएगा, यहाँ से हमारे को cos square theta into sine square theta की वैल्यू मिल जाएगी, there will be equal to, जैसे वहां पर पीछे मिली थी कॉस स्क्वायर साइन स्क्वायर की, one minus one upon z. Cos square कितना है देखिए x minus one upon x, ये कितना है हमारे सामने y minus one upon y, और ये कितना है हमारे सामने z minus one upon z. इन सबको सिंप्लीफाई कर लीजिए और देखिए कितना आंसर आएगा। तो इस z को इधर मल्टीप्लाई करते हैं तो देखिए इधर आएगा हमारे सामने एक्स वाई जेड, ठीक है ना, एक्स वाई मल्टीप्लाई होगा, माइनस एक्स आएगा, so minus x z minus y z और साथ में आएगा प्लस का जेड, ठीक है ना, वन आएगा, सो जेड। इधर आएगा देखिए एक्स वाई मल्टीप्लाई होगा, सो एक्स वाई जेड और साथ में आएगा माइनस का एक्स वाई। तो देखिए क्या आ रहा है, एक्स वाई जेड से x y z cancel out हो जाएगा, क्योंकि सारी टर्म्स पॉजिटिव में दी गई है तो एक्स वाई को इधर ले आते हैं, नेगेटिव वाली टर्म्स को इधर ले आते हैं, तो आपको मिलेगा x y plus z will be equal to, negative वाली टर्म को इधर लाके जेड को कॉमन ले लिया, so there will be x plus y.
और ऐसा हमें कौन सा ऑप्शन दिया गया है, ऐसा हमें फोर्थ ऑप्शन दिया गया है, तो ये हमारा क्या होगा यहाँ पर सही आंसर होगा। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 15। और क्वेश्चन नंबर 15 में देखिए हमें क्या दिया गया है और क्या पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर 15 में आपको दिया गया है let A B C be in an arithmetic progression and let the centroid of the triangle with vertices A C two B and A B will be this, then alpha and beta are the roots of the equation. तो इस एक्सप्रेशन की वैल्यू क्या होगी। सो, चलिए बात करते हैं। देखिए A B C arithmetic progression में है तो सबसे पहले हमें यहाँ से एक रिलेशन मिलेगा, that is two B will be equal to A plus C. कितना होगा, two B will be equal to A plus C. साथ में ही इस ट्राइंगल का सेंट्रोइड आपको ये दिया गया है, तो इसका अगर हम सेंट्रोइड निकालते हैं तो हमें मिलेगा two A plus two, A plus A कितना हो जाएगा, two A plus two divide by three will be equal to ten by three. ठीक है ना, two A x coordinate A है, यहाँ पर भी ए है और यहाँ पर टू है, तो two A plus two divide by three will be equal to this. तो इससे कैंसिल आउट हो जाएगा और आपको मिलेगा two A will be equal to eight. So यहाँ से ए की वैल्यू मिल जाएगी that is four. ऐसे ही इसका वाई कोऑर्डिनेट दिया गया है आपको, देखिए two B plus C, Y कितना दिया गया है two B plus C and divide by three, और इसकी वैल्यू आपको क्या दी गई है, इसकी वैल्यू दी गई है आपको सेवन बाई थ्री। तो फिर से देखिए थ्री से थ्री कैंसिल आउट होगा और यहाँ से आपको बी की वैल्यू मिलेगी, और बी की वैल्यू कितनी, सॉरी यहाँ से बी की वैल्यू नहीं मिलेगी, यहाँ पर बी और सी में एक रिलेशन मिल रहा है। So there will be two B plus C और ये दे रखा है आपको सेवन। साथ में आपको ये भी पता है कि टू बी की वैल्यू कितनी है, ए प्लस सी, तो यहाँ पर हमने पुट कर दिया, सो ये बन गया A plus two C will be equal to seven. A हम निकाल चुके हैं that is four, तो ए की वैल्यू अगर हम फोर पुट करते हैं तो यहाँ से टू सी की वैल्यू आएगी थ्री, सो यहाँ से सी की वैल्यू कितनी आ गई that is three by two. C आ चुका है थ्री बाई टू, ए आ चुका है फोर, तो इनकी वैल्यूज अगर हम पुट कर देते हैं तो देखिए बी कितना आ रहा है, सो टू बी आ जाएगा हमारे सामने seven minus C, there will be three by two, so fourteen minus three that is eleven by two. ठीक है, तो यहाँ से बी की वैल्यू आ जाएगी हमारे सामने इलेवन बाई फोर। तो ये ए बी सी तीनों की वैल्यूज हमारे सामने आ चुकी है। अब हमें करना क्या है, देखिए हमें क्वाड्रेटिक दे रखी है, A x square plus B x plus C will be equal to zero. ठीक है ना, कितना है, plus C will be equal to zero, then the value of this, तो इसकी वैल्यू क्या होगी ये हमें देखना है। सो चलिए बात करते हैं, तो इसके अंदर ये वैल्यूज पुट करें ए बी सी की, तो ये वैल्यूज जब पुट करेंगे तो हमें मिलेगा यहाँ पर ए की वैल्यू कितनी आ रही थी, सबसे पहले फोर आ रही थी, so there will be four x square plus B की वैल्यू कितनी आ रही है eleven by four, so there will be eleven by four x and plus C की वैल्यू कितनी आ रही है three by two, and that will be equal to zero.
चलिए देखते हैं, इसको सॉल्व करते हैं कितना आ रहा है। एलसीएम लिया, so there will be sixteen x square plus eleven x and plus six will be equal to zero. तो यहाँ से sum of root alpha plus beta कितना आएगा, there will be minus eleven by sixteen, और product of root alpha beta कितना होगा, that is six by eleven. और ये वैल्यूज हमें इस एक्सप्रेशन में यूज करनी है, तो वो है हमारे सामने अल्फा प्लस बीटा का whole square minus two alpha beta, so ये हो जाएगा थ्री अल्फा बीटा। कौन सा एक्सप्रेशन, ये वाला, ठीक है, जिसकी हमें वैल्यूज पूछी गई है। इसमें पुट कर दें वैल्यू, तो ये आएगा one twenty one divide by sixteen का square and minus three time alpha beta, this will be three into six by eleven, ठीक है ना। अल्फा बीटा की वैल्यू कितनी थी, सिक्स बाई इलेवन थी, सिक्स बाई सिक्सटीन थी यहाँ पर ना, क्योंकि दोनों में सेम आती है, सो there will be sixteen. अब क्योंकि देखिए यहाँ पर सिक्सटीन का स्क्वायर है तो यहाँ पर भी सिक्सटीन से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दीजिए, ठीक है ना, ताकि पूरा का पूरा डिनोमिनेटर नीचे आपके सामने क्या फॉर्मेट में आ जाए, सिक्सटीन के फॉर्मेट में आ जाए। तो ये तो बन गया आपके सामने टू फिफ्टी सिक्स डिनोमिनेटर तो, और इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए one twenty one minus eighteen into sixteen. So eighteen into sixteen को जब मल्टीप्लाई करेंगे और इसको जब आप फाइनली पूरा सिंप्लीफाई करेंगे तो आपको जैसे नंबर दिखाई दे रहा है यहाँ पर नेगेटिव में आएगा, ठीक है, तो इसका जो फाइनल आंसर आएगा आपके सामने वो आएगा minus seventy one upon two fifty six, ठीक है। तो इस तरीके से आपको इसको सॉल्व करना था, थोड़ा सा कैलकुलेटिव था तो कुछ क्वेश्चंस आते हैं इस टाइप के। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। और क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में देखिए क्या दिया गया है आपको। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में आपको दिया गया है S one be the sum of first twenty and two n terms of the arithmetic progression और S two will be sum of the first four n term of the same arithmetic progression. और S two minus S one का डिफरेंस आपको दे रखा है थाउजेंड, और आपसे पूछा गया है कि सिक्स एन टर्म्स का अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, इस प्रोग्रेशन की सिक्स एन टर्म का आपको पास में बताना है कि ये किसके इक्वल होगा, सम जो होगा। तो देखिए जब इस तरीके से क्वेश्चन में डेटा कम दिया हुआ होता है, ठीक है, और बहुत सारी चीजें होती है ना, तो वो क्वेश्चन हमेशा डायरेक्ट सॉल्व होते हैं, ठीक है। तो चलिए बात करते हैं एस वन के बारे में बात करें तो एस वन है आपके सामने two n by two into two a plus n minus one into d, two n minus one, two n term का सम है ना टू एन माइनस वन। ऐसे ही एस टू का लिखेंगे तो एस टू कितना होगा, देखिए एस टू आएगा four n divide by two into two a plus four n minus one into d. अब देखिए हमें S one minus S two की वैल्यू दी गई है तो हम भी एस वन में से एस टू को सब्ट्रैक्ट करेंगे, लेकिन सीधा नहीं करेंगे, हम यहाँ पर और यहाँ पर सेम टर्म बनाकर इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए टू एन बाई टू है तो इसको भी हम टू एन बाई टू बनाएंगे और इसको कॉमन लेंगे और इसमें से इसको क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे। तो अब देखते हैं देखिए सब्ट्रैक्ट करने से क्या आएगा। अच्छा S two minus S one करना है तो हम भी क्या करते हैं, S two minus S one है, सेकेंड में से पहली को सब्ट्रैक्ट करते हैं।
तो यहाँ पर देखिए जो एक टू होगा, क्योंकि टू एन बाई टू को कॉमन लिया, लेकिन एक टू जो बचा उसको अंदर मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये बन गया फोर ए, यहाँ पर बच जाएगा टू मल्टीप्लाई करोगे तो एट एन डी और माइनस टू डी, और इसमें से उसको सब्ट्रैक्ट कर दिया तो वहाँ पर आ जाएगा minus two A minus two N D और साथ में ये हो जाएगा प्लस डी। तो ये एक्सप्रेशन हमारे सामने बन जाएगा। अब देखिए इसकी वैल्यू हमें दी गई है, that will be कितनी है, थाउजेंड। सो यहाँ पर वैल्यूज पुट कर दी thousand equal to two N by two, और यहाँ पर देखिए डायरेक्ट बन गया हमारे सामने two A plus six N minus one into D. अब देखिए ये अंदर वाला पार्ट तो जैसा हमें चाहिए ना सिक्स एन टर्म का सम, ठीक है, तो ये सिक्स एन का फॉर्मेट बन गया, लेकिन बाहर भी हमें सिक्स एन चाहिए, लेकिन बाहर सिक्स एन लाने के लिए हमें बहुत ज़्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है, इसको दोनों साइड में थ्री से मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो जैसे ही थ्री के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा आपका एस सिक्स एन, और जो उधर बना है वो आपका आंसर हो जाएगा दैट इज थ्री थाउजेंड। तो इस तरीके से आपका जो फाइनल आंसर होगा वो पहला ऑप्शन होगा। क्लियर है, ऑप्शन नंबर वन आपका करेक्ट होगा। क्लियर है बच्चों? तो इस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं कुछ, ठीक है, जिसको डेटा कम दिया हुआ होता है और बहुत सारी चीज़ें होती है, वो क्वेश्चंस डायरेक्ट सॉल्व होते हैं। जो क्वेश्चन में आपको दिए गई है चीज़ें उनको लाने की कोशिश कीजिए। एस वन एस टू दिया है, उनका डिफरेंस दिया है, आप एस वन एस टू लिखिए, डिफरेंस कीजिए और फिर देखिए कि आपको किस चीज़ की ज़रूरत है। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, और क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में देखिए the sum of the infinite series this, ठीक है ना, इस इनफाइनाइट सीरीज का सम कितना होगा ये हमें क्या करना है, कैलकुलेट करना है। सो चलिए देखते हैं। ए जी पी टाइप का लग रहा है तो कैसे करते हैं ऐसे क्वेश्चंस को, पहले इसको लिखते हैं as it is one plus two by three plus seven by three square plus twelve by three cube plus seventeen by three की power four plus twenty two divide by three की power five up to infinity. वैसे इतनी सारी टर्म्स की जरूरत ही नहीं है, हमें दो तीन से भी आइडिया लग जाता है, बट ज़्यादा दी हुई है तो कोई दिक्कत नहीं है, सबको लिख लीजिए। आगे देखते हैं कि क्या होगा। कैसे करते हैं ऐसे क्वेश्चन को। सबसे पहले जो जीपी का जो कॉमन रेशियो उससे मल्टीप्लाई करेंगे, तो इसको वन बाई थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे और एक स्टेप आगे लिखेंगे तो ये हो जाएगा वन, वन बाई थ्री के साथ मल्टीप्लाई होके one by three, two by three होगा टू बाई थ्री का स्क्वायर, इसको यहाँ रखेंगे टू बाई थ्री का स्क्वायर, ये हो जाएगा आपका सेवन अपॉन थ्री क्यूब, ठीक है ना, ये वाली टर्म इसको आगे लिखा एक स्टेप, ट्वेल्व अपॉन थ्री की पावर फोर, सेवनटीन अपॉन थ्री की power five and up to infinite तक। अब हमें क्या करना है, इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करना है, ठीक है, तो इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, तो देखिए कितना आ रहा है सब्ट्रैक्ट करने से, देखिए पहली वाली टर्म आएगी आपकी S n minus S n by three, so that will be two time S n divide by three. यहाँ पर इस वाली टर्म में कुछ सब्ट्रैक्ट होगा नहीं, two by three minus one by three is one by three plus seven minus two होगा फाइव अपॉन थ्री का स्क्वायर प्लस फाइव अपॉन थ्री का क्यूब एंड अप टू ऐसे चलता रहेगा इनफाइनाइट तक। तो देखिए ये आपके सामने एक इनफाइनाइट जीपी बन जाएगी, ठीक है। लेकिन जो पहली वाली जो टर्म्स है ना वो आपको साथ में काउंट नहीं होगी, लेकिन इनफाइनाइट जीपी पे उसमें कोई खास फर्क नहीं पड़ता है, जितना जीपी बना है बस उसमें फॉर्मूला लगा दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पर है two S n by three will be equal to, यहाँ से आएगा फोर बाई थ्री, और इस जीपी का सम निकालने का तरीका क्या होगा, पहली term there will be five by nine divide by one minus r, और आर की वैल्यू होगी वन बाई थ्री। इसको सॉल्व कर लीजिए, बस यही आपका आंसर है। तो जो कैल दिमाग लगाने वाला काम था वो कंप्लीट हो गया, अब बस आपको कैलकुलेट करना है। कैलकुलेट भी इजी तरीके से कीजिए। तो देखिए कितना आएगा, पहले राइट हैंड साइड को सिंप्लीफाई करें तो ये है फोर बाई थ्री, इसमें से नीचे एक थ्री आएगा वो कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ऊपर तो बस फाइव ही रहेगा, और डिवाइड बाई यहाँ पर एक टू आएगा और एक थ्री कैंसिल आउट हो जाएगा, सो टू इंटू थ्री ये बन जाएगा सिक्स। एलसीएम लेंगे तो ये बन जाएगा eight plus five divide by नीचे आ जाएगा सिक्स। और फाइनली अगर एस एन निकालना है आपको तो इसको थ्री बाई टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए, थ्री ऊपर चला जाएगा या टू नीचे आ जाएगा, या ऐसे कहें कि इसको इससे काट दीजिए तो इससे कैंसिल आउट हो जाएगा टू टाइम्स। तो एस एन की वैल्यू आ जाएगी thirteen divide by two into two that is four. So thirteen by four जो होगा वो आपका सही आंसर होगा। तो इस तरीके से आपका जो थर्ड ऑप्शन है यहाँ पर वो सही है। ऐसे क्वेश्चंस भी बहुत पूछे जाते हैं JEE Main में, और हर क्वेश्चन को करने का यही अप्रोच होता है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको सॉल्व करने हैं। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18। और क्वेश्चन नंबर 18 में देखिए आपको क्या दिया गया है, आपको दिया गया है कि minimum value of this expression, ठीक है ना, ये जो एक्सप्रेशन है इसकी मिनिमम वैल्यू क्या होगी। तो देखिए ए अल्फा और एक्स आपको दिया है कि कोई भी रियल नंबर है और ए आपको पॉजिटिव दिया हुआ है क्योंकि बेस है, ठीक है, और बेस हमेशा कैसा होना चाहिए, पॉजिटिव होना चाहिए। सो चलिए बात करते हैं, मिनिमम वैल्यू निकालनी है, पॉजिटिव बेस है और मीन्स पॉजिटिव नंबर्स होंगे और पॉजिटिव नंबर्स होंगे तो अर्थमेटिक मीन वाली इनइक्वलिटी यूज करते हैं दोनों नंबर्स पे। तो देखिए a to the power alpha x plus a to the power one minus alpha x, ठीक है, divide by two will be greater than और इक्वल टू इनका प्रोडक्ट, और इसको जब मल्टीप्लाई करेंगे तो देखिए कितना आएगा, root over a base same है तो पावर्स ऐड हो जाएगी, so alpha to the power x plus one minus alpha to the power x, तो ये तो कट जाएगा।
और ये कट के आपके सामने सिर्फ बचेगा रूट ए और टू को इधर मल्टीप्लाई कर देना, so that is two root A. बस यही आपका आंसर है। देखिए कुछ क्वेश्चंस बहुत सिंपल भी आते हैं, देखिए एक ही लाइन में आपका सॉल्व हो गया, जो आपसे पूछा गया था बस उसका आंसर यही है, वन माइनस अल्फा एक्स। ठीक है, इसकी आपको मिनिमम वैल्यू पूछी थी और that is two root A. Clear है। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइनटीन और क्वेश्चन नंबर नाइनटीन में देखिए हमें क्या दिया गया है, क्या पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन के अंदर आपको दिया गया है common difference of this AP is two. ठीक है ना, एक एपी है जिसका कॉमन डिफरेंस आपको दिया गया है that is to. ठीक है ना, डी will be कितना है two. The common difference of this AP will be two. अच्छा टू नहीं दिया गया है, ठीक है ना, आगे और भी है, ठीक है, पूरा पढ़ना चाहिए इसीलिए हमेशा क्वेश्चन को देखिए कितना दिया गया है। आपको ये बोला गया कि the common difference of this AP is two more than the common difference of this AP, means जो सेकंड वाली जो एपी है उससे इसका जो कॉमन डिफरेंस है वो टू ज़्यादा है। तो मान लेते हैं कि इसका कॉमन डिफरेंस डी है, तो इसका जो कॉमन डिफरेंस होगा वो कितना हो जाएगा, वो डी प्लस टू हो जाएगा। ठीक है ना, ये आपको दिया गया है। If A forty ये दिया गया है, ए हंड्रेड ये दिया गया है, बी हंड्रेड और ए सेवेंटी में रिलेशन दिया गया है और हमें क्या करना है, बी वन निकालना है। तो देखिए एकदम इजी तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व करना है। तो ए फोर्टी का मतलब क्या हुआ, मान लेते हैं कि इसकी जो पहली टर्म ए वन है वो उसको ए मान लेते हैं ताकि बार बार हमें ए वन ना लिखना पड़े। तो ये ए फोर्टी का मतलब हो गया A plus thirty nine D और that will be equal to minus one fifty nine. ऐसे आपको ए हंड्रेड दे रखा है तो ये बन जाएगा A plus ninety nine D will be equal to minus three nine nine. और इसको सॉल्व करके देखिए ए और डी की वैल्यूज निकालते हैं और यहीं से हमारा क्वेश्चन स्टार्ट होगा और सॉल्व होगा। तो चलिए देखते हैं, बात करते हैं ये माइनस, ये माइनस और ये प्लस। तो देखिए यहाँ पर कितना आएगा, नाइन माइनस नाइन जीरो और नाइन माइनस थ्री कितना हो जाएगा आपके सामने, there will be six. So यहाँ पर आएगा माइनस का सिक्सटी डी और that will be equal to, इधर प्लस का आएगा कितना आएगा, देखिए nine minus nine zero, nine minus five four और थ्री माइनस वन कितना हो जाएगा टू, तो प्लस का टू फोर्टी। तो यहाँ से आपको डी की वैल्यू मिलेगी that is minus four. ठीक है, डी की वैल्यू अगर माइनस फोर हम पहली इक्वेशन में पुट करें तो देखिए ए कितना आ रहा है यहाँ से, तो यहाँ से आपको ए मिलेगा ए प्लस डी की वैल्यू माइनस फोर पुट करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने एक बार पुट कर देते हैं thirty nine into minus four will be equal to minus one fifty nine. तो देखिए ए की वैल्यू कितनी आ रही है, A will be equal to हो जाएगा, इसको उधर ले जाते हैं तो प्लस हो जाएगा nine into four thirty six, four into three twelve plus three fifteen, so plus one fifty six minus one fifty nine. तो यहाँ से हमें ए मिल गया that will be minus three.
ए मिल गया हमें, डी मिल गया, तो हमें इसका कॉमन डिफरेंस भी मिल जाएगा। मान लेते हैं कि कैपिटल डी है तो वो हो जाएगा D plus two, that is minus four plus two, that is minus two. तो जो सेकंड एपी थी आपकी बी वन बी टू, उसका कॉमन डिफरेंस कितना होगा, माइनस टू। अब हमें एक रिलेशन और दिया गया है और वहीं से हमारा बी वन आएगा। हमें दिया गया है कि बी हंड्रेड जो है वो किसके इक्वल है, वो इक्वल है हमारा ए सेवेंटी के। और इसकी कंडीशन से हम अपनी वैल्यूज निकालते हैं। बी हंड्रेड की पहली टर्म बी वन है तो उसको बी वन ही ले लेते हैं, प्लस नाइन्टी नाइन इंटू इसका कॉमन डिफरेंस जो हमें माइनस टू दिया गया है, कितना दिया गया है, माइनस टू, ठीक है ना। क्वेश्चन में लिखा गया है कि उसका कॉमन डिफरेंस इससे टू ज़्यादा है तो इसमें टू ऐड करना पड़ेगा तो वो माइनस टू आ जाएगा। ए सेवेंटी के लिए पहली टर्म आपको दी गई है माइनस थ्री और साथ में आपको दिया गया है इसका डी है जो माइनस फोर है, तो ये हो जाएगा प्लस का sixty nine into minus four. इसको सोल्व करते हैं, देखते हैं बी वन कितना आ रहा है। तो चलिए बात करते हैं, यहाँ से आएगा, देखिए आपको इस टर्म को उधर ले जाते हैं, so B one will be equal to nine into two eighteen plus one ninety eight, one ninety eight plus का माइनस का थ्री और यहाँ से आएगा माइनस का nine into four thirty six, six into four twenty four plus three there will be twenty seven. तो आपको फाइनली मिलेगा one ninety eight and minus two seventy nine. इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट कर दीजिए तो देखिए सेवेंटी नाइन उधर से हो गया और टू इधर से आ जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका माइनस का एट्टी वन। तो ये है आपकी बी वन की वैल्यू और ऐसा ऑप्शन आपको ज़रूर दिया हुआ होगा और यही आपका क्या है, करेक्ट आंसर है। क्लियर है बच्चों? देखिए जैसे मतलब सिस्टमेटिक तरीके से जो क्वेश्चन में डेटा दिया गया है, ठीक है, एकदम कॉन्सेप्ट बेसिस पे क्वेश्चंस आते हैं। हमने देखिए अभी 18 क्वेश्चन सॉल्व किए हैं एपीजीपी के, कुछ भी हमने ऐसा एक्स्ट्रा दिमाग नहीं लगाया जिसमें हमने कुछ बहुत ही कुछ अलग से सोचा होगा, ठीक है ना। बेसिक फॉर्मूले लगाने हैं और सिस्टमेटिक तरीके से हमें हमारी कैलकुलेशंस को करना है। चलिए आगे बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में देखिए हमें क्या दिया गया था। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी के अंदर आपको एक सीरीज दी गई है और आपको इस सीरीज का सम निकालना है। तो देखिए डिनोमिनेटर में जब भी सीरीज आती है तो मैं हमेशा कहता हूँ कि एक ही दिमाग में आना चाहिए, टेलीस्कोपिक सम, ठीक है। अभी ये आपके फैक्टर फॉर्म में नहीं है, पहले इसके फैक्टर कर देते हैं। थ्री माइनस वन कितना हो जाएगा, one upon two, three minus one two और थ्री प्लस वन हो जाएगा four, plus five minus one four, five plus one six, A square minus B square की identity, seven minus one six, seven plus one eight, ऐसे चलता रहेगा आपका, ठीक है। प्लस प्लस लिख रखा मीन्स ये आपके पास में कहाँ तक है, लास्ट तक ऐसे चलता रहेगा। टू जीरो वन में से वन सब्ट्रैक्ट करेंगे तो टू हंड्रेड और ऐड करेंगे तो टू हंड्रेड एंड टू। तो ये आपकी क्या है, ये आपकी सीरीज है, ठीक है ना। प्लस प्लस लिख रखा है ना, मीन्स इस तरीके से ये आपकी आगे तक चल रही है। इसकी ऐसा नहीं कि आपको ये चार ही टर्म है, ठीक है ना, आपको इस टर्म तक यहाँ पर चलना है। अब देखिए इसका सम निकालने के लिए वही जो टेलीस्कोपिक में हम सोचते हैं, इसको न्यूमरेटर में लेके आना है तो फोर माइनस टू होगा, ठीक है, तो टू आएगा, जबकि हमें वन दे रखा है तो हम टू से डिवाइड कर देते हैं, इंटू टू इंटू फोर।
ऐसे यहाँ पर सिक्स माइनस फोर करेंगे, नीचे आ जाएगा फोर इंटू सिक्स, और आपका ऐसा चलता रहेगा लास्ट तक। डिवाइड करते हैं, दोनों से डिवाइड करेंगे तो one by two minus one by four, यहाँ पर one by four minus one by six, ऐसे नेक्स्ट में आएगा one by six minus one by eight, और इसे लास्ट में आएगा one upon two hundred minus one upon two hundred and two. जो कैंसिल आउट हो रही है काट दीजिए, ये कट रहा है, ये कट रहा है, मीन्स ये भी कटेगा। इधर से पहली टर्म बची है तो आखिरी से भी पहली टर्म बचेगी, मीन्स ये वाली बचेगी, बाकी सब कट जाएंगे, ये भी कट जाएगा। तो फाइनली आपका आंसर आ जाएगा one by two into one by two minus one upon two hundred and two. कितना आ रहा है देखिए, ठीक है। इसको जब सॉल्व करेंगे तो टू हंड्रेड एंड टू आपका एलसीएम आ जाएगा, तो बाहर आ जाएगा one upon two into two hundred and two, ऊपर इसको डिवाइड करोगे तो one zero one minus one, ठीक है, टू से डिवाइड करेंगे तो वन जीरो वन और वहाँ से वन, तो आपका फाइनली जो आंसर आएगा वो होगा hundred divide by four into one zero one, और फोर से ये डिवाइड हो जाएगा तो there will be twenty five divide by one zero one. तो ये आपका जो फोर्थ ऑप्शन होगा वो क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है? चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, देखिए बाइनोमियल से है, तो जो जितने भी हमारे सीक्वेंस एंड सीरीज से लास्ट जो भी दो तीन जो आपके अटेम्प्ट थे उसमें जो क्वेश्चंस आए थे वो हमने सारे सिंगल करेक्ट सारे क्वेश्चंस डिस्कस कर लिए हैं। अब आपके क्वेश्चन शुरू हो रहे हैं बाइनोमियल से, तो देखते हैं कि बाइनोमियल वाले जो क्वेश्चंस आए थे उन्हें कैसे करना है और उसमें किस टाइप का कॉन्सेप्ट आपका लग रहा है। तो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन, अल्फा और बीटा आपके सामने ग्रेटर देन जीरो दे रखे हैं, मीन्स पॉजिटिव नंबर्स है, इसका सम दिया गया है four, then the maximum value of term independent of the x. तो सबसे पहले तो आपको इसके अंदर एक्स से इंडिपेंडेंट टर्म निकालनी है कि क्या होगी। कैसे निकालते हैं, तो इसकी जनरल टर्म लिखेंगे टी आर प्लस वन, और वो कैसे लिखते हैं, there will be N C R ten C R into alpha into x to the power one upon nine into ten minus r, और साथ में लिखेंगे beta into x to the power minus one upon six whole to the power r. इसमें सिर्फ x की जो पावर है ना, सिर्फ उसको देखो वो कितनी है। तो देखिए x की पावर यहाँ से आएगी आपके सामने ten minus r divide by nine, और यहाँ से आएगी आपके सामने माइनस का r by six. अब देखिए अगर ये x से इंडिपेंडेंट है ना तो इसको क्या होना पड़ेगा, इसको जीरो होना पड़ेगा। इस पावर को जीरो अगर हो गई तो ये x से इंडिपेंडेंट हो जाएगी, ठीक है। और इसको जब जीरो करेंगे तो आपको मिलेगा देखिए sixty minus six r minus nine r will be equal to zero. तो r की वैल्यू आ रही है यहाँ से फोर। इसका मतलब ये हुआ कि r इक्वल टू फोर पर ये क्या होगा, x से इंडिपेंडेंट होगा। आप इसमें वापस पुट कीजिए तो देखिए आपको इसकी वैल्यू मिलेगी that is ten C four टेन सी फोर इंटू साथ में आएगा यहाँ पर, जब देखिए आपको r equal to four put करना है तो सिक्स आएगा, ठीक है, और सिक्स जब यहाँ पर पुट करोगे तो ये तो बनेगा अल्फा की पावर सिक्स और x की पावर आएगी आपके सामने सिक्स अपॉन नाइन, ठीक है, तो इसको भी लिख लीजिए x की पावर सिक्स अपॉन नाइन। ऐसे यहाँ पर आएगा r equal to four put करेंगे तो ये बनेगा बीटा की पावर फोर और यहाँ पर बनेगी x की पावर कितनी, फोर पुट करेंगे तो माइनस फोर बाई सिक्स, तो x की power minus four by six को नीचे ले आए तो x की पावर फोर बाई सिक्स। अब देखिए ये दोनों सेम है, ये भी इसको भी थ्री से डिवाइड करोगे तो टू बाई थ्री बन जाएगा, इसको टू से डिवाइड करोगे तो टू बाई थ्री, तो ये कट जाएगा। तो अगर आपने सही किया होगा तो x आपका ऑटोमेटिकली पूरा हट जाएगा। क्लियर है? अच्छा, ये इनटू में रहेगा, प्लस में नहीं, क्योंकि हम क्या कर रहे हैं, मल्टीप्लाई कर रहे हैं। तो फाइनली हमें मिलेगा ten C four into alpha की पावर सिक्स इंटू बीटा की पावर फोर। ये इसकी इंडिपेंडेंट टर्म है और जिसकी वैल्यू आपको दी गई है that will be equal to ten K. लेकिन के निकालने के लिए हमें अभी इसकी मैक्सिमम वैल्यू निकालनी पड़ेगी, ठीक है। क्यों? क्योंकि अल्फा के फॉर्मेट में हमारा आंसर नहीं होगा और उसके लिए हमें इसके अंदर वापस हमारा जो ए एम जी एम का जो कॉन्सेप्ट है उसका यूज भी यहाँ पर करना पड़ेगा। कैसे करेंगे देखिए, हमें चाहिए अल्फा की पावर सिक्स और बीटा की पावर फोर और हमें दिया गया है अल्फा क्यूब और बीटा स्क्वायर। तो कैसे लेके आते हैं, ठीक है, अल्फा की पावर सिक्स लाने के लिए इसको दो बार लिखेंगे तो इसको लिखेंगे alpha cube by two plus alpha cube by two plus beta की पावर फोर लाने के लिए इसको भी दो बार लिखेंगे beta square by two plus beta square by two by four will be greater than और इक्वल टू, चार टर्म है, चारों को मल्टीप्लाई करेंगे तो अल्फा की power six upon four into beta की पावर फोर अपॉन फोर और whole to the power one by four. ये हमने क्यों किया? क्योंकि तरीका होता है ये करने का, जितनी हमें पावर लेके आनी होती है अगर इधर कम है तो उसको हम रिपीट करते हैं ताकि हमारे पास में पावर बढ़ जाए, ठीक है। इसको वापस ऐड करोगे तो आपको यही टर्म मिलेगी और इसीलिए हमने टू से डिवाइड किया था ताकि हमारे को वापस यही टर्म आए, ठीक है ना। कांस्टेंट से हमें कोई फर्क नहीं पड़ता है, बट वेरिएबल टर्म है वापस उन इसी फॉर्मेट में बने, तो ये वापस बनेगा alpha cube plus beta square, जिसकी वैल्यू फोर पुट करेंगे तो ये बन गया वन, और इधर आ जाएगा आपके सामने इसकी पावर फोर इधर कर दीजिए, अल्फा की पावर सिक्स इंटू बीटा की पावर फोर और डिवाइड बाई सिक्सटीन। तो इस तरीके से हमें इसकी मैक्सिमम वैल्यू मिल गई, that will be sixteen, और वो मैक्सिमम वैल्यू आप यहाँ पुट कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। देखिए कितना आएगा, टेन सी फोर होगा ten into nine into eight into seven divide by twenty four और इंटू इसकी मैक्सिमम वैल्यू आ रही है सिक्सटीन और that will be equal to ten K. इसको सॉल्व कर लीजिए, यहाँ से जो के की वैल्यू आएगी वही आपका आंसर होगा। तो देखिए टेन से टेन चला गया, एट से ये चला जाएगा थ्री टाइम्स और थ्री से ये कैंसिल आउट हो जाएगा three times. So twenty one into sixteen, और इसको जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो आपका आंसर आएगा थ्री थर्टी सिक्स। ठीक है, सो, सो जो थर्ड ऑप्शन है वो आपका क्या है यहाँ पर सही आंसर है। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू। और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू में देखिए हमसे क्या पूछा गया है कि if the number of integral terms in the expansion of this, इस एक्सपेंशन में इंटीग्रल टर्म्स कितनी है। तो देखिए इंटीग्रल टर्म्स निकालने के लिए हमें क्या करना होता है, ठीक है, इंटीग्रल टर्म का मतलब ये हो गया कि जब उसको सिंप्लीफाई करेंगे, ठीक है, तो वहां से बाकी हमारे सामने बाकी सब कुछ हट जाए, ठीक है, आ, सिर्फ इंटीजर टर्म रहे उस टर्म के अंदर, ठीक है ना, कोई भी रेशनल नंबर ना रहे, कोई भी इरेशनल नंबर ना रहे, ठीक है। और ऐसा तब होता है जब हम इन दोनों के एलसीएम पर बात करते हैं, वन बाई टू और वन बाई एट का जो एलसीएम होगा, ठीक है ना, उन सब के ऊपर होगा। और इन दोनों का एलसीएम आपके पास में टू और एट का एलसीएम एट आएगा, मीन्स वन बाई एट के जब मल्टीपल्स आएंगे, आर जब भी वन बाई एट का मल्टीपल रहेगा, ठीक है, आ, या वन बाई एट भी नहीं कि वन बाई एट तो डिनोमिनेटर में है, तो ऊपर जब जब एट का मल्टीपल आएगा तब ऐसा काम होगा। तो आपको देखना है कि एट के मल्टीपल्स are में कितने हो सकते हैं। तो सबसे पहले जीरो भी एट का मल्टीपल होगा, फिर एट, फिर सिक्सटीन, फिर उसके बाद ट्वेंटी फोर, इससे चलता रहेगा। और कब तक चलेगा, जब तक आपके सामने the number of integral term in the expansion of this is, ठीक है। अच्छा, उसके अंदर आपके सामने एक चीज और दी गई है, the number of integral term in the expansion of this is thirty three. देखिए यहाँ पर ये छूट गया है तो यहाँ पर नीचे दिया गया है that is thirty three. तो n का न्यूनतम मान क्या होगा, ठीक है। तो मीन्स ये जो इंटीग्रल टर्म्स है, ठीक है ना, इसके अंदर ये टोटल नंबर ऑफ टर्म्स कितनी होनी चाहिए आपके पास में, थर्टी थ्री टर्म्स होनी चाहिए, ठीक है। और अगर ये थर्टी थ्री टर्म्स होगी, ठीक है, तो इन थर्टी थ्री टर्म्स को जब हम देखेंगे, ठीक है, तो अब हमें ये देखना है कि n की वैल्यू क्या होगी, ठीक है। टोटल नंबर ऑफ टर्म्स तो थर्टी थ्री है, लेकिन n तो आपका पावर में है ना, और ये तो एट के मल्टीपल्स जो है उसके अंदर इस तरीके से आपको देखना है कि इसकी जो थर्टी थ्री टर्म जो आएगी वो क्या होगी। तो उसके बारे में अगर हम बात करें तो इसकी जो पहली टर्म है वो जीरो है, plus n minus one there will be thirty two into common difference कितना आ जाएगा एट। तो इसको जब हम, हम सॉल्व करेंगे तो हमें यहाँ से मिलेगा टू फिफ्टी सिक्स। तो इस तरीके से जो हमारा करेक्ट आंसर होगा वो कौन सा हो जाएगा, फोर्थ आंसर हो जाएगा, ठीक है। जब भी आए, ठीक है, इनका एलसीएम ले लीजिए और आर के जितने भी मल्टीपल्स होंगे उन सब पर ये आपको क्या मिलेगा, वो एक इंटीजर देगा, और एनसीआर आपका इंटीजर होता ही है, तो ऑल आउट टर्म आपकी कैसी रहेगी, इंटीग्रल रहेगी। हाँ, अगर आपका बेस अगर उस फॉर्मेट में आ जाए पी बाई क्यू के फॉर्मेट में, तो फिर आपका रेशनल टर्म होगी, फिर हम उसको आ, ये नहीं कहेंगे कि वो इंटीग्रल होगी, बट अभी क्योंकि वो वन से बड़ा है तो आ, उस केस में और इंटीजर है तो वहाँ से आपको हमेशा एक इंटीजर टर्म ही मिलेगी।
चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 23। और क्वेश्चन नंबर 23 में देखिए हमें क्या दिया गया है। क्वेश्चन नंबर 23 में हमें बोला गया है कि the value of this expression, इस एक्सप्रेशन की वैल्यू क्या होगी। तो देखिए एनपीआर के अंदर हम कोई फॉर्मूला वगैरह तो पढ़ते नहीं है कि ऐसी कोई सीरीज का कोई फॉर्मूला हो जाए, तो that means हम इसको सिंप्लीफाई करके देखते हैं। तो पहली टर्म है हमारे पास में टू इंटू वन फैक्टोरियल, क्या होता है formula, n factorial upon n minus r, तो one minus zero that is again one factorial, minus three into two factorial divide by नीचे कितना आ जाएगा two minus one that is again one factorial, plus four upon three factorial into three minus two that is one factorial, और अप टू फिफ्टी वन टर्म तक चलता रहेगा। अब देखिए क्योंकि नीचे तो सब में वन फैक्टोरियल आ रहा है, तो जो ऊपर है वही टर्म रहेगी हमारी। तो ऊपर तो है टू फैक्टोरियल माइनस ये इसके साथ मिलके थ्री फैक्टोरियल, ये इसके साथ में मिलके फोर फैक्टोरियल, ये इसके साथ में मिलके माइनस का फाइव फैक्टोरियल, और ऐसे चलता रहेगा। अच्छा देखिए टू से शुरू हो रहा है तो फिफ्टी वन टर्म जो होगी आपके सामने वो कितनी आएगी, तो फिफ्टी वन टर्म आएगी फिफ्टी टू फैक्टोरियल। अच्छा टू वाला पॉजिटिव है, फोर वाला पॉजिटिव है, तो फिफ्टी टू वाला भी कैसा रहेगा, पॉजिटिव रहेगा। तो ये तो आपका पहला एक्सप्रेशन है। दूसरा एक्सप्रेशन आपका फैक्टोरियल के फॉर्मेट में ही दिया गया है। So one factorial minus two factorial plus three factorial up to fifty one term कितनी हो जाएगी, माइनस फिफ्टी वन फैक्टोरियल। तो ये आपके सामने क्या हो गई, दूसरी वाली टर्म हो गई। अब दोनों को हमें क्या करना है, दोनों को हमें ऐड करना है। तो देखिए यहाँ से कैंसिल आउट ही होगी बहुत सारी टर्म्स तो हमारे सामने। यहाँ पर टू फैक्टोरियल पॉजिटिव का आया था और यहाँ पर नेगेटिव का कैंसिल आउट, यहाँ पर माइनस थ्री फैक्टोरियल, यहाँ पर प्लस थ्री फैक्टोरियल, यहाँ पर प्लस फोर फैक्टोरियल, उधर माइनस आएगा कैंसिल आउट, ये कैंसिल आउट। तो इधर से कौन सी टर्म बची, इधर से लास्ट टर्म बच रही है, तो इधर से लास्ट टर्म कट जाएगी और यहाँ से ये वाली टर्म बचेगी। या ये कहें कि इसको इधर से देखोगे तो फिफ्टी वन टर्म बची है तो उसको पीछे से फिफ्टी वन टर्म बचेगी। तो आपके सामने जो फाइनली ये दोनों टर्म पॉजिटिव में है, तो एक तो फिफ्टी टू फैक्टोरियल पॉजिटिव का और प्लस वन, ये आपका क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। क्लियर है? और ऐसा हमारा ऑप्शन कौन सा है, फोर्थ वन। आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 24। और क्वेश्चन नंबर 24 में देखिए हमें क्या बोला गया है कि इस एक्सप्रेशन की वैल्यू क्या होगी। तो चलिए बात करते हैं, इसमें पुट करते हैं r equal to zero. तो देखिए r equal to zero जब पुट करेंगे तो ये बनेगा हमारे सामने fifty C six plus r equal to one put करेंगे तो बनेगा फोर्टी नाइन सी सिक्स। अब टू जब ट्वेंटी पुट करोगे इसके अंदर आगे चल के तो ये बन जाएगा थर्टी सी सिक्स। लेकिन इसका सम तो हम निकाल नहीं सकते क्योंकि ऐसा कुछ फॉर्मूला हमने पढ़ा ही नहीं, ना तो ये आधी टर्म है ना कुछ और है, और नीचे भी सिक्स आ रहा है कुछ ऐसा स्पेशल। तो जब भी ऐसी कोई सीरीज बनती है जिसके अंदर नीचे आर फिक्स हो और ऊपर अगर आपके सामने इस तरीके से कांस्टेंट चल रहा हो तो आप इसको तब तक चलाते रहिए जब तक नीचे वाला टर्म ना आ जाए। तो इसमें आगे और ऐड कर दीजिए twenty nine C six plus twenty eight C six, और इसको तब तक चलने दीजिए जब तक सिक्स तक ना आ जाए, सिक्स सी सिक्स। तो यहाँ तक हम पहुँच गए हैं। ये हमारे सामने एक पूरा एक्सप्रेशन बन गया। अब क्योंकि ये टर्म्स हमारे सामने थी नहीं, हमने खुद ऐड की है, तो जिसको हमने ऐड किया उसको सब्ट्रैक्ट भी करना पड़ेगा। तो ट्वेंटी नाइन सी सिक्स, उसके बाद में twenty eight C six and up to आपके सामने चला जाएगा सिक्स सी सिक्स तक। अब इसके लिए एक तरीका होता है फॉर्मूला लगाने का, बहुत ही सिंपल तरीका होता है। अगर नीचे आर फिक्स हो जाए आपके सामने और नीचे वाले और ऊपर वाले नंबर से आपकी सीरीज शुरू होनी चाहिए, तो जब तक ये चल रही है इसका जो सम निकालोगे, ऊपर और लास्ट नंबर में भी वन ऐड हो जाएगा और नीचे वाले नंबर में भी वन ऐड हो जाएगा। ऐसा ही ऊपर वाले में चलेगा, सिक्स सी सिक्स से स्टार्ट हो रहा है, ठीक, और कहाँ तक जा रहा है, फिफ्टी तक जा रहा है, तो ये बन जाएगा फिफ्टी वन और नीचे बन जाएगा सी सेवन, और दिस माइनस दिस ये आपका आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से आपका जो फोर्थ ऑप्शन है वो करेक्ट है। बस तो एक छोटा सा मैनिपुलेशन था, अगर आपने वो लगा दिया तो आपका आंसर सही होगा। बट फॉर्मूला याद रखिए, काफ़ी अच्छा फॉर्मूला है, क्वेश्चंस को सॉल्व करने में बहुत अच्छे से हेल्प करता है। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 25। क्वेश्चन नंबर 25 अगेन वेरी सिंपल क्वेश्चन। आपको इसके फ्रैक्शनल पार्ट्स की वैल्यू निकालनी है। तो जब भी देखिए आपको रिमाइंडर निकालना होता है तो बचपन का तरीका है, बहुत ही अच्छा तरीका है। चाहे कोई भी क्वेश्चन आए रिमाइंडर का, हमें बाइनोमियल वगैरह की जरूरत नहीं है। जो चीज़ें बचपन में पढ़ी है ना, उससे अच्छी कुछ चीज़ें नहीं होती है, ठीक है। लेकिन बस बात यह है कि हमने बचपन में पढ़ी हुई होनी चाहिए, ठीक है। अगर हमें इसको इससे डिवाइड करना है और रिमाइंडर निकालना है तो देखिए किस तरीके से निकालते हैं। अच्छा, हमें फ्रैक्शनल पार्ट निकालना है बट वो उसके रिमाइंडर पे डिपेंड करेगा, इतना तो सबको पता होगा, क्योंकि इंटीग्रल पार्ट तो जो एट का मल्टीपल होगा उसमें तो एट कट जाएगा और इंटीग्रल पार्ट का फ्रैक्शनल पार्ट तो जीरो होता है, तो हमें रिमाइंडर से मतलब है। तो कैसे निकालते हैं देखिए, थ्री की पावर टू हंड्रेड को कर दीजिए नाइन की पावर हंड्रेड और डिवाइड बाई एट। बचपन का तरीका क्या है, पावर को मत देखिए, नीचे वाले बेस को डिवाइड कीजिए और रिमाइंडर निकाल दीजिए। तो नाइन को एट से डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर आ जाएगा वन और ऊपर पावर लगा दीजिए हंड्रेड और डिवाइड बाई एट अभी भी रखिए, क्योंकि हो सकता है कई बार ऊपर आपको और डिवाइड करना पड़े, ठीक है, तो या उसको और मैनिपुलेट करना पड़े, तो यहाँ से ये आ जाएगा वन बाई एट। इसका फ्रैक्शनल पार्ट निकालिए। देखिए अब जो हमने अभी जो पढ़ा है वो कितना अच्छे से लगेगा। वन बाई एट का फ्रैक्शनल पार्ट हम कितना इजीली निकाल सकते हैं, आप सबको पता होगा। तो हमारा जो करेक्ट आंसर होगा that is second, one by eight का फ्रैक्शनल पार्ट वन बाई एट ही होगा। एकदम आराम से बहुत ईजी तरीके से क्वेश्चनों को सॉल्व कीजिए और आ, सारे क्वेश्चंस हो जाएंगे आपके, बस कॉन्सेप्ट्स पता होने चाहिए आपको। Question number twenty six, question number twenty six में देखिए क्या है, आपको एक सीरीज दी गई है, ठीक है, और उस सीरीज का सम निकालना है। और देखिए ई के फॉर्मेट में ऑप्शन है, मीन्स तो एक्सपोनेंशियल जो सीरीज होती है हमारी वो लगेगी यहाँ पर, ठीक है। उसके लिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले नीचे जो two n plus one factorial है, ठीक है, उसको चाहो तो इसी तरीके से रख सकते हो, ठीक है, बट थोड़ा सा सिंपल बना लेते हैं, ठीक है, ताकि हमें क्वेश्चन को करने में हमें ज़्यादा प्रॉब्लम ना आए, ठीक है। तो हम क्या करें, टू एन प्लस वन को टी मान लेते हैं, तो एन कितना आ जाएगा, एन आ जाएगा t minus one by two. चाहो तो आप सीधा भी कर सकते हो, वैसे ऐसी कुछ बात नहीं है, ठीक है, सीधा करोगे तो भी हो जाएगा, ठीक है। एक बार चलिए सीधा ट्राई करते हैं, ठीक है, अगर नहीं होगा तो फिर देखेंगे, ठीक है। सीधे में क्या करना है, टू एन प्लस वन का ही फॉर्मेट बनाते हैं ऊपर भी, तो देखते हैं कितना आएगा। ऊपर देखिए टू एन प्लस वन का फॉर्मेट बनाने के लिए इसको फोर से मल्टीप्लाई करते हैं और फोर से डिवाइड करते हैं, तो ये बनेगा देखिए four n square plus four से मल्टीप्लाई करने से ट्वेंटी फोर एन और प्लस टेन बन जाएगा फोर्टी और divide by two n plus one factorial. चलिए आगे देखते हैं, एन की वैल्यू वन से लेके इनफाइनाइट तक। इसको वापस आगे देखते हैं, देखिए four n square plus twenty four n, अब हमें टू एन प्लस वन चाहिए तो इसको बनाया हमने टू एन प्लस वन का फैक्टोरियल, ठीक है ना, two n plus one factorial, तो sorry two n plus one factorial नहीं, टू एन प्लस वन का स्क्वायर, क्योंकि फैक्टोरियल तो इतना ईजिली बन जाता तो, तो फिर हमें किसी चीज़ की ज़रूरत ही नहीं थी, ठीक है ना। इसको हम क्या बना सकते हैं, टू एन प्लस वन का होल स्क्वायर के फॉर्मेट में लिख सकते हैं, तो ये बनेगा टू एन प्लस वन का होल स्क्वायर। क्या आएगा, फोर एन स्क्वायर आ जाएगा, एक फोर एन यूज हो जाएगा और वन यूज हो जाएगा, तो पीछे यहाँ पर कितना बचेगा, यहाँ पर बचेगा ट्वेंटी एन, तो ट्वेंटी एन में से टेन को कॉमन लिया और बाकी पार्ट को लिखा टू एन प्लस वन, हो गया हमारा एन वाला पार्ट। इसके बाद में देखते हैं कि कांस्टेंट टर्म, तो यहाँ पर आया वन और यहाँ पर कितना आ गया टेन, तो टेन प्लस वन कितना हो गया नाइनटीन, तो और यहाँ पर है फोर्टी, तो ये बन जाएगा आपका ट्वेंटी नाइन, ठीक है। तो ये हमने पूरे को एडजस्टमेंट कर दिया है। अब इसको डिवाइड कर दीजिए, two n plus one factorial, यहाँ पर भी two n plus one factorial और यहाँ पर भी two n plus one factorial. अब देखिए कैसे करेंगे, पहले वाले पार्ट के अंदर एक टू एन प्लस वन कट जाएगा फैक्टोरियल से, ठीक है ना, एन इक्वल टू कहाँ से कहाँ तक, वन से इनफाइनाइट। तो देखिए एक टू एन प्लस वन को काटोगे तो ऊपर बचेगा एक टू एन प्लस वन और नीचे बन जाएगा टू एन फैक्टोरियल, ठीक है। ऐसे देखिए इसके अंदर टू एन प्लस वन कटेगा तो ये बचेगा ten upon two n plus two n factorial, और इसमें कुछ कटेगा नहीं तो ये जैसा है वैसा का वैसा इसको रहने दीजिए, two n plus one factorial. आगे बात करते हैं, टू एन को अलग से डिवाइड करते हैं, तो टू एन को अलग से डिवाइड करेंगे तो ये बन जाएगा आपके पास में टू एन कट के one upon two n minus one factorial, इसके साथ में one upon two n factorial और ten upon two n factorial बन जाएगा eleven upon two n factorial, और ये आपके सामने एज it is रहेगा twenty nine upon two n plus one factorial.
अब देखिए हमें इसमें वैल्यूज पुट करनी है, कहाँ से लेकर के कहाँ तक, वन से लेकर के इनफाइनाइट तक। तो ई के अंदर इनफाइनाइट वाली सीरीज बनती है और बाहर एक वन बाई फोर है, ठीक है, उसको यहाँ पर रखेंगे, ठीक है, वो फाइनली आंसर के अंदर आपका ऐड हो जाएगा। तो देखिए पहले एक्सप्रेशन में जब पुट करेंगे तो ये बनेगा हमारे सामने, वन पुट करेंगे तो one upon one factorial, two put करेंगे तो one upon three factorial plus one upon five factorial, इस तरीके से ओड वाली जितनी भी टर्म्स है वो सारी बनेगी। इसमें वन से स्टार्ट करेंगे तो ये टू से स्टार्ट होगा, तो यहाँ पर बनेगा one upon two factorial plus one upon four factorial, up to ये चलता रहेगा, प्लस इसमें वन से जब पुट करेंगे, अच्छा एक इलेवन है बाहर तो उस इलेवन को यहाँ पर रख देते हैं, तो ट्वेंटी नाइन, और इसको वन से स्टार्ट करेंगे तो ये थ्री से स्टार्ट होगा, one upon three factorial plus one upon five factorial and so on, ऐसे चलता रहेगा। अब देखिए जो हमारे सामने पहली वाली टर्म है और जो आखिरी वाली जो टर्म है उसमें सिर्फ एक टर्म का डिफरेंस है, इसके अंदर एक वन आ रहा है और उसमें नहीं आ रहा है। चलिए, लेकिन चलिए फिर भी हम सबके अंदर वैल्यू डायरेक्ट पुट करते हैं और फिर सिंप्लीफाई कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर आएगा वन बाई फोर, ये क्या होगा, ये कैसे जनरेट होगा, तो देखिए e की पावर x के जो एक्सपेंशन होते हैं ना, e की पावर x या e की पावर वन की बात कर ले सीधा, तो ये होता है one plus one by factorial plus one by two factorial up to so on. और e की पावर माइनस वन जो होता है वो होता है one minus one by factorial plus one by two factorial minus one by three factorial and so on. तो देखिए इन दोनों को जब आप सब्ट्रैक्ट करोगे ना तो आपके पास में ऑड वाली टर्म आएगी और इवन वाली कट जाएगी। तो इसमें से इसको जब सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आपको दिखेगा पहली टर्म तो होगी e minus ई की power minus one divide by two. Clear है बच्चों? ऐसे जो दूसरी वाली जो टर्म आएगी वो कब आएगी, देखिए इलेवन टाइम्स, ये तब आएगी जब आप इन दोनों को ऐड करोगे, लेकिन ऐड करोगे तो एक वन प्लस वन टू भी आएगा, ठीक है, तो उस टू को आपको इधर लाना पड़ेगा, ठीक है ना, क्यों? क्योंकि वो तो आपका कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, वो तो आपका वन बाई टू फैक्टोरियल से स्टार्ट हो रहा है। तो इसमें e प्लस ई की पावर माइनस वन तो आएगा, लेकिन एक टू भी आएगा, उसको इधर ला करके फिर टू से डिवाइड करना है। ऐसे आपके आगे वाले टर्म पे रहेगा, यहाँ पर आएगा आपके सामने ट्वेंटी नाइन और साथ में देखिए क्योंकि थ्री से स्टार्ट हो रहा है तो इसको इसमें से सब्ट्रैक्ट करने से आएगा, लेकिन अगेन देखिए ये तो कट जाएगा, ये भी कट जाएगा, लेकिन ये एक टू आएगा यहाँ पर जो उसमें प्रेजेंट नहीं है, तो इसमें भी उस टू को इधर लाना पड़ेगा। तो ये हो जाएगा आपका e plus e minus e की power minus one minus two divide by two. इस पूरे एक्सप्रेशन को आप सिंप्लीफाई कर लीजिए। इसको सिंप्लीफाई करने से आपका ये जो ऑप्शन आएगा, ठीक है, ये एकदम बिल्कुल एग्जैक्टली आ जाएगा फोर्टी वन अपॉन एट ई, ठीक है ना, एक यहाँ पर ई का फॉर्मेट आएगा, एक वन अपॉन ई का फॉर्मेट आएगा और एक आपकी कांस्टेंट टर्म आएगी। तो आपका जो थर्ड ऑप्शन होगा वो क्या होगा, सही होगा।
चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 27, और क्वेश्चन नंबर 27 में देखिए हमें क्या बोला गया है, क्या पूछा गया है। हमें एक बाइनोमियल एक्सप्रेशन दिया गया है और उसकी वैल्यू कैलकुलेट करनी है एन के फॉर्मेट में। तो सबसे पहले तो देखिए काफ़ी सारी टर्म्स हैं, तो उसको सिंप्लीफाई करने की कोशिश करते हैं। तो देखिए अभी अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको एक फॉर्मूला बताया था कि अगर ऊपर नीचे सेम हो और ऊपर बढ़ रहा हो और नीचे कांस्टेंट हो तो इसको आपको क्या करना है, लास्ट वाली टर्म के अंदर एक ऐड कर देना है और नीचे भी एक ऐड कर देना है। बाहर टू है तो इंटू टू और plus n plus one C two. अब देखिए इसके अंदर फिर से एक फॉर्मूला लग जाएगा, n plus one C two plus n plus one C three. ऊपर अगर कांस्टेंट और नीचे एक बढ़ रहा हो तो क्या होता है, ऊपर एक बढ़ जाता है और नीचे से बड़ा वाला आ जाता है। लेकिन देखिए टू टाइम है तो इसमें से एक टर्म बच जाएगी आपकी, that is n plus one C three. अब इन दोनों को सिंप्लीफाई कर लीजिए, सॉल्व करके जो आंसर आएगा वही आपका सही आंसर होगा। तो देखते हैं कितना आ रहा है। ऊपर इसको डिक्रीजिंग ऑर्डर में मल्टीप्लाई करना है तीन बार, n plus one into n divide by नीचे आएगा one into two into three that is six. इसको डिक्रीजिंग ऑर्डर में तीन बार, n plus one n into n minus one divide by six. जो कॉमन आ रहा है उसको कॉमन ले लीजिए, तो n common आ जाएगा, n plus one common आ जाएगा, बाई सिक्स कॉमन आ जाएगा। तो अंदर क्या बचेगा देखिए, n plus two और वहाँ पर n minus one, तो n cut जाएगा, नहीं कटेगा नहीं क्योंकि ऐड कर रहे हैं, तो यहाँ पर आएगा टू एन और यहाँ पर two minus one that is plus one. तो ऐसा जो ऑप्शन है वो आपका करेक्ट ऑप्शन होगा और I think जो थर्ड ऑप्शन है वो आपका सही है। क्लियर है? अगेन बहुत सिंपल क्वेश्चन था, एक फॉर्मूला लग रहा था सीधा और आपका आंसर आ रहा है। चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 28, और क्वेश्चन नंबर 28 में देखिए क्या है, the value of this expression, हमें इस एक्सप्रेशन की वैल्यू निकालनी है। तो यहाँ पर देखिए दो टाइप की सीरीज है आपके सामने, एक तो ये वाली सीरीज है और दूसरी है आपके सामने ये वाली सीरीज। ठीक है, तो इन दोनों सीरीज का सम निकालने के लिए देखिए हमें क्या करना होगा कि आ, दोनों सीरीज किस किस टाइप की है। तो एक तो है हमारे सामने डिफरेंशिएशन वाली सीरीज और दूसरी सीरीज जो है हमारे सामने, ठीक, वो नॉर्मल बाइनोमियल कोएफिशिएंट्स है। क्लियर है? तो इन कोएफिशिएंट्स को अगर हम देखते हैं तो देखिए हमें क्या क्या मिलेगा यहाँ से। तो आ, जो पहली सीरीज है हमारी, ठीक है, उसके अंदर वन मिनट, हाँ, सो जो फर्स्ट सीरीज है हमारी, ठीक है, उसके अंदर आ, साथ में बाइनोमियल कोएफिशिएंट्स आ रहे हैं। ठीक है, सो जो बाइनोमियल कोएफिशिएंट्स के साथ में नंबर्स आ रहे हैं और उसके साथ में ऑल्टरनेट नेगेटिव साइन है, तो ये तब होता है जब हम डिफरेंशिएशन करके माइनस वन पुट करते हैं। लेकिन देखिए क्योंकि जब माइनस वन पुट करते हैं ना तो बाइनोमियल एक्सप्रेशन जीरो हो जाता है पूरा। बस ध्यान ये रखना है कि सारी टर्म्स होनी चाहिए आपके पास में वन से लेकर के जो आपके पास में जो लास्ट टर्म है उस तक आपके सामने सारी टर्म्स वहां पर क्या होनी चाहिए, प्रेजेंट होनी चाहिए। क्लियर है? तो यहाँ पर हमारे सामने सारी टर्म्स प्रेजेंट है, तो इसका जो वैल्यू होगा वो कितना हो जाएगा हमारा, जीरो हो जाएगा। क्लियर है?
इसी के साथ में जो दूसरी वाली जो बाइनोमियल सीरीज है उसका हमें सम निकालना है, तो उसका सम देखिए अब हम इजीली निकाल सकते हैं। तो वहां पर आपको दिया गया है fourteen C one plus fourteen C three up to fourteen C eleven. लेकिन ध्यान ये रखना है देखिए कि आपके सामने वन से स्टार्ट होकर के इलेवन पे ही फिनिश हो गया है, तो यहाँ पर सारी टर्म्स नहीं है। क्लियर है? अगर हमारे सामने फोर्टीन सी थर्टीन तक होता तो इसका जो आंसर हो जाता वो हो जाता टू की पावर फोर्टीन माइनस वन। ठीक है ना, ये फॉर्मूला होता है जब भी हमें आधी टर्म्स का आ, सम निकालना होता है ऑड या इवन में से, ठीक है, तो एन माइनस वन हो जाता है टू की पावर में। बट हमें सिर्फ यहाँ तक निकालना है तो हमें इस टर्म को उधर लेके जाना पड़ेगा, तो ये हो जाएगा टू की power thirteen minus fourteen C thirteen, so that is minus fourteen. So ये आपका क्या हो जाएगा आंसर। बस एक छोटा सा पॉइंट था, ठीक है, जिसको आपको क्या करना है, ध्यान रखना है। तो आपका जो आंसर हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा, यहाँ पर फोर्थ आंसर हो जाएगा। क्लियर है? चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन। और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन में देखिए हमसे क्या पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन में आपको एक सीरीज दी गई है और उस सीरीज से आपको उसका सम निकालना है कि six C R into six C six minus R is equal to, ये किसके इक्वलेंट है। तो देखिए नीचे वाले को अगर हम देखें तो अगेन देखिए कांस्टेंट है, दोनों का सम कितना आ रहा है, सिक्स आ रहा है। और जब भी सम कांस्टेंट होता है, ठीक है, और अगर आपको सारे ही टर्म्स प्रेजेंट है जीरो से लेके सिक्स तक, तो इसका आंसर तो सीधा होता है that will be कितना हो जाएगा, ट्वेल्व सी सिक्स हो जाएगा। ठीक है ना। आ, अगर जैसे ऊपर एन होता है आपके सामने, नीचे आर हो और साथ में आपको दे रखा है सिक्स एन टाइम, ठीक है ना, आ, सी आ, कोई भी एक कांस्टेंट नंबर कुछ भी दे रखा हो that is K minus R, तो इसका आंसर कितना होता है टू एन सी के। ठीक है, एन की वैल्यू सिक्स है यहाँ पर, के की वैल्यू सिक्स है, सो ट्वेल्व सी सिक्स। इसको आपको सिंप्लीफाई करना है, ये आपका आंसर होगा। जिसको ये चीज़ नहीं पता है वो कैसे करेंगे, ठीक है, तो उनको बाइनोमियल कोएफिशिएंट एक्सप्रेशन लिखना पड़ेगा वन प्लस एक्स की पावर सिक्स का, फिर दोबारा लिखना पड़ेगा वन प्लस एक्स की पावर सिक्स का, फिर दोनों को मल्टीप्लाई कीजिए और मल्टीप्लाई करके जब आप एक्स की पावर सिक्स का कोएफिशिएंट निकालेंगे दोनों साइड से, तो एक साइड में तो आपके सामने ये एक्सप्रेशन बनेगा और दूसरी साइड में आपका ये वाला फॉर्मेट आ जाएगा और इससे आपका आंसर आ जाता है। तो उसका पूरा अप्रोच होता है, बट वो हम JEE एडवांस में यूज कर सकते हैं, मेंस में आपको डायरेक्ट होना चाहिए, ठीक है, ये चीज़ पता होनी चाहिए अगर क्वेश्चन आता है तो। और अभी आ रहे हैं ऐसे क्वेश्चंस तो आ सकते हैं, क्लियर, क्योंकि JEE Main में आया हुआ क्वेश्चन है। इसको सॉल्व कर लीजिए, यही आपका आंसर है। Twelve into eleven into ten, nine into eight into seven, छः नंबर तक मल्टीप्लाई करना है तो हो चुके हैं, divide by six into five into four into three into two into one.
इसको सॉल्व कर लीजिए, यही आपका आंसर है। तो देखिए कितना आ रहा है, two into three six, six से कैंसिल आउट हो जाएगा टू टाइम्स, इसके अलावा फोर से कैंसिल आउट हो जाएगा अगेन टू टाइम्स, तो ये कैंसिल आउट हो गया। फाइव से ये कैंसिल आउट हो जाएगा टू टाइम्स, बहुत बढ़िया, सब टू टाइम्स कैंसिल आउट हो रहे हैं, बहुत अच्छी चीज़ आ रही है। टू से ये कैंसिल आउट हो जाएगा थ्री टाइम्स और थ्री से ये कैंसिल आउट हो जाएगा थ्री टाइम्स। तो हमारे सामने बचा क्या, eleven into four there will be forty four और seven into three there will be twenty one. इसको मल्टीप्लाई कर लीजिए तो आपका आंसर आएगा नाइन ट्वेंटी फोर। ठीक है, so this will be correct answer. Clear है बच्चों? चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए हमें क्या करना है। सो, पहले इसको मिटा देते हैं फिर चलते हैं आगे। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको दिया गया है fourth term of the expansion. ठीक है, इस एक्सपेंशन की जो फोर्थ टर्म है वो है four four eight zero, then the value of x, और x है आपका नेचुरल नंबर, तो x का मान क्या होगा ये आपको निकालना है। तो इसकी फोर्थ टर्म की अगर हम बात करें तो टी फोर को कैसे लिखते हैं, T three plus one binomial में। So there will be seven C three और साथ में आएगा x to the power seven minus three that is four, और साथ में आएगा x to the power log two x and whole to the power three. ठीक है ना, that will be the approach. और ये आपको दिया गया है that will be equal to four four eight zero. अब इसको सॉल्व करना है तो इसको सॉल्व करते हैं। देखिए seven into six into five divide by six into x to the power four, और यहाँ पर कितना आएगा, ये इसके साथ में मल्टीप्लाई हो जाती है, पावर पे पावर होती है तब, तो ये बन जाएगा x to the power three time log two x, और ये आपको दिया गया है कितना, फोर फोर एट जीरो। इसको सॉल्व कीजिए तो देखिए सिक्स से सिक्स कैंसिल आउट हो जाएगा, सेवन इंटू फाइव को इधर ले आते हैं तो यहाँ से मिलेगा आपको x to the power four plus three log two x, और इधर आ जाएगा four four eight zero divide by seven into five. पहले किसी भी नंबर से डिवाइड कर दीजिए, बट क्वेश्चन आया तो डिवाइड हो जाएगा, दोनों से डिवाइड हो जाएगा। तो मैं सेवन से डिवाइड कर रहा हूँ, सेवन से डिवाइड होगा आपका six time, seven into six forty two, two बचेगा twenty eight, so there will be four zero divide by five. Five से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर आएगा वन टू और फोर बचेगा, so there will be one fourteen ten four forty, so there will be eight, one twenty eight. अब देखिए वन ट्वेंटी एट आ रहा है, x की पावर ऐसी दे रखी है आपको, और वन ट्वेंटी एट टू से ही आ सकता है या फोर से बन सकता है, दो ऑप्शन है आपके सामने।
तो आगे सॉल्व करने के बजाय आप हिट एंड ट्रायल चेक कर सकते हैं। तो पहले टू से चेक करते हैं, तो टू से चेक करेंगे तो आएगा टू टाइम, ये वन बन जाएगा, that will be seven और this will be one twenty eight. तो ये आपका करेक्ट आंसर है। और देखिए आपको एग्जाम में इन चीज़ों का यूज करना है, अगर आप इन चीज़ों का यूज नहीं करोगे और सिस्टमेटिक तरीके से चलोगे, ठीक है, तो फिर मज़ा नहीं आएगा। फिर मतलब ये रहेगा कि आप नंबर्स तो ले आओगे लेकिन अच्छी रैंक नहीं ला पाओगे। अच्छी रैंक लाने के लिए आपको साथ में क्वेश्चनों में ये चीज़ें चाहिए होती है। क्लियर है? बाकी आप चाहो तो इसको सॉल्व कर सकते हो, दोनों साइड में लॉग लीजिए टू के बेस पे, तो यहाँ से आ जाएगा आपके सामने log two to the base x, तो पावर बाहर आ जाएगी four plus three log two x into log two x और इक्वल टू में आ जाएगा, इसमें टू के बेस पे लॉग लोगे तो ये बन जाएगा सेवन। लॉग टू एक्स को टी मानिए और इसको सॉल्व कर लीजिए, तो यहाँ से आपको क्या हो जाएगा, आपकी एक्स की वैल्यू मिल जाएगी। क्लियर है? बट ये तो फिर कोई मज़े वाली बात नहीं है। अगर आपको इसके बाद में अगर क्वेश्चन को आप सॉल्व कर रहे हो और इतना एकदम आपको दिखाई दे रहा है कि वन ट्वेंटी एट कैसे आ सकता है, तो फिर मेरे हिसाब से सॉल्व मत कीजिए, सीधा कीजिए क्वेश्चन को। चलिए आगे बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए हमें क्या दिया गया है। <clears throat> नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर हमारा थर्टी वन, और क्वेश्चन नंबर थर्टी वन के अंदर आपको दिया गया है कि एक एक्सप्रेशन है x t into x to the power one by five, और साथ में आपको दिया गया है प्लस वन माइनस एक्स की power one by ten divide by t, और आपसे ये बोला गया है कि इस एक्सप्रेशन की क्या करनी है आपको, मैक्सिमम वैल्यू निकालनी है, और जो कि टर्म इंडिपेंडेंट ऑफ टी, ठीक है ना, ये टर्म आपकी टी से इंडिपेंडेंट होनी चाहिए। तो देखिए कैसे करेंगे। तो सबसे पहले एक टी से इंडिपेंडेंट टर्म निकालने के लिए, क्योंकि देखिए अगेन मैं कह रहा हूँ ऐसी चीज़ें जब आती है ना तो आपको क्वेश्चनों को डायरेक्ट करना चाहिए, ठीक है, और आपको ये चीज़ें दिखनी चाहिए इसके साथ में, ठीक है, क्योंकि जनरल तरीके से तो अभी तक हमने पीछे क्वेश्चन किए ही हैं, अब मैं चल रहा हूँ थोड़ा इस तरीके से ताकि आप क्वेश्चनों को बहुत ईजिली कर पाएँ। देखिए यहाँ पर ऊपर टी आ रहा है और नीचे सिर्फ वन बाई टी आ रहा है, ठीक है, सिमेट्रिक है, ऊपर T one by T, total है हमारे पास में टेन, तो कब कटेगा ये, जब दोनों इक्वल हो जाएंगे, और टेन दोनों इक्वल कब होंगे, फाइव पे, क्योंकि एक साइड में पावर डिक्रीज होती है, एक पावर पावर इंक्रीज होती है, तो आर इक्वल टू फाइव पर ये क्या होगा आपके सामने टी कट जाएगा। अब एक बार निकाल के देख लेते हैं कट रहा है नहीं कट रहा है, तो ये बनेगा टेन सी फाइव टी की पावर फाइव इंटू एक्स की पावर वन बाई फाइव की पावर फाइव, तो ये एक्स बन जाएगा। यहाँ पर आएगा वन माइनस एक्स की पावर फाइव, तो ये हो जाएगा one by five by ten, और नीचे बनेगा टी की पावर फाइव। तो देखिए टी से टी कट गया, बस एक्स तो बचेगा इसके अंदर, ठीक है ना, एक्स नहीं कटेगा, क्यों, क्योंकि हमें क्वेश्चन में यही बोला गया कि टी से इंडिपेंडेंट। अब देखिए इसके साथ में तो आपको कुछ करना नहीं है टेन सी फाइव, लेकिन ये जो एक्सप्रेशन है आपको इसकी मैक्सिमम वैल्यू निकालनी है, और इसकी मैक्सिमम वैल्यू कैसे निकालेंगे, तो क्योंकि किसी भी पॉलिनोमियल इक्वेशन की मैक्सिमम वैल्यू कैसे निकालते हैं या किसी भी रेशनल एक्सप्रेशन की, आप सबको पता होगा, ठीक है। X into one by x को अलग कर लेते हैं, और इसकी पावर है वन बाई टू, ठीक है। तो बहुत सारे तरीके हैं करने के, हम यहाँ पर A M G M use कर सकते हैं, आप x को sine square theta cos square theta कुछ पुट करके कर सकते हो। और तो बहुत जो सिंपलेस्ट तरीका है मैं वही बता रहा हूँ। x को साइन स्क्वायर थीटा पुट किया तो ये बना sine square theta into cos theta, ठीक है। साइन स्क्वायर थीटा को लिखा वन माइनस कॉस थीटा, तो ये बना cos theta minus cos cube theta. इसको डिफ्रेंशिएट किया तो डिफ्रेंशिएशन करेंगे, देखिए कॉस थीटा का होगा माइनस साइन थीटा और यहाँ पर आएगा plus three cos square theta into sine theta. Cos theta का माइनस साइन थीटा होगा, सो प्लस हो जाएगा, that will be equal to zero. Differentiation को जीरो करते तो देखते कितना आएगा। x zero से वन में दिया था, ठीक है, तो साइन हमने x को लिया था क्या, साइन थीटा, तो वो पॉजिटिव होगा, ठीक है। तो साइन थीटा जीरो जीरो से वन के अंदर आपके सामने साइन थीटा की वैल्यू तो जीरो होगी नहीं, जब x zero से वन होगा तो आपकी जीरो कौन सी टर्म होगी, one minus three cos square theta जब जीरो होगा, मीन्स कॉस स्क्वायर थीटा की value one by three, means cos sine square theta की वैल्यू टू बाई थ्री, क्योंकि दोनों का सम कितना होता है वन। कॉस स्क्वायर थीटा और साइन स्क्वायर थीटा आ गया है, that means आपको x पता चल गया, ठीक है, क्योंकि x को आपने साइन स्क्वायर थीटा लिया था, ठीक है, और साइन स्क्वायर थीटा की वैल्यू टू बाई थ्री है, that means आपके सामने x की वैल्यू कितनी आ गई, टू बाई थ्री आ गई, ठीक है। या ये कहे कि साइन थीटा की वैल्यू कितनी आ गई आपके सामने, रूट टू बाई थ्री आ गई, ठीक है, और x को आपने साइन थीटा लिया था तो x की वैल्यू आ गई root two by three, root three. तो ये x की वैल्यू यहाँ पर पुट कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो देखते हैं कितना आ रहा है, देखिए तो जब आप यहाँ पे पुट करेंगे, आ, क्योंकि अंदर आपके सामने x है, ठीक है, और x को आपने साइन स्क्वायर थीटा लिया था, हाँ x को साइन स्क्वायर थीटा लिया था, तो बाहर है टू बाई थ्री और अंदर बनेगा आपके पास one minus two by three, that is one by three, ठीक है ना। ये पूरा का पूरा आपके सामने क्या बनेगा, एक्सप्रेशन बनेगा, और साथ में इधर आएगा आपके सामने टेन सी फाइव, ठीक है, और इसका रूट था तो यहाँ पर साथ में कितना आ जाएगा, और रूट, ठीक है। तो इसको जब पूरे को आप सिंप्लीफाई करोगे तो आपको ये आंसर मिलेगा फोर्थ वन। बाकी तो पार्ट ये फैक्टोरियल वाला है, ten factorial upon five factorial into five factorial तो ये है, और साथ में देखिए टू ऊपर है और नीचे थ्री रूट थ्री, तो ये आपका क्या हो जाएगा सही आंसर। थोड़ा सा आ, अच्छी तरीके से कीजिए क्वेश्चन को और आ, थोड़ा सा फास्ट करने की कोशिश कीजिए, क्योंकि आ, सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट यहाँ पर यही रहता है कि हमें क्या करना है, अपने क्वेश्चंस को फास्टली सॉल्व करना है, ठीक है ना। अगर हम धीरे करेंगे, ठीक है, तो फिर क्या होगा कि हम हो सकता है कि हम सारे क्वेश्चंस के लिए हमारे पास में टाइम ना बचे, ठीक है। और उसके लिए ये होता है कि जहां पर भी आपका जिस भी क्वेश्चन में टाइम बच रहा है, ठीक है, उसको बचाने की कोशिश कीजिए।
आगे बात करते हैं, if the n is the number of irrational term in the expansion then n minus one is the divisible by। तो देखिए वही वापस, लेकिन इस बार ध्यान रखिए आपको इरेशनल टर्म पूछी गई है, लेकिन हम पहले रेशनल ही निकालेंगे, लेकिन उसके बाद हम क्या करेंगे, उसमें से टोटल में से उसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो इरेशनल आ जाएगी। तो चलिए बात करते हैं, वही वन फोर और एट का एलसीएम कितना आएगा, एट। तो जो भी एट के मल्टीपल्स होंगे आर, ठीक है ना, तब हमें रेशनल टर्म्स मिलेगी। कौन सी, रेशनल। सो जीरो एट सिक्सटीन सिक्सटी तक लिखना है, लिख के ही देख लेते हैं। Twenty four thirty two forty forty eight और साथ में फिफ्टी सिक्स। कितनी आ रही है, one two three four five six seven eight. हमारे सामने जो रेशनल टर्म्स होगी वो कितनी होगी, रेशनल टर्म्स होगी हमारे सामने एट। तो इरेशनल कितनी हो जाएगी, ठीक है ना, इरेशनल टर्म्स कितनी होगी, तो इरेशनल टर्म होती है आपके सामने ऊपर जो पावर होती है, ठीक है, टोटल नंबर ऑफ टर्म्स, उसमें से एक ज्यादा होती है और उसमें से रेशनल को सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो इरेशनल आ जाएगी sixty one minus eight, there will be fifty three. ये आपका क्या है, ये आपका एन है। अब आपको ये बताना है इसके अंदर कि n minus one कौन से नंबर से डिविजिबल है, ठीक है। तो n minus one कौन से नंबर से डिविजिबल होगा, so fifty three minus one fifty two and fifty two will be divisible by twenty six. इसमें हम कई बार जल्दीबाजी में क्वेश्चन गलत कर देते हैं, हमें ऑप्शंस भी ऐसे दिए होते हैं जैसे एट सेवन, जैसे एट आया तुरंत उधर क्लिक मार दिया, ठीक है। क्वेश्चन को पूरा पढ़िए, अच्छे से पढ़िए और उसके बाद में सॉल्व कीजिए। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर, एक सेकेंड, हम ये क्वेश्चन कर चुके हैं, थर्टी थ्री क्वेश्चन है हमारा, ठीक है। तो देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री के अंदर आपको दिया गया है कि if the term, if the constant term in the binomial expression of this will be four zero five then mod k is equal to। तो देखिए बहुत सारे क्वेश्चंस कर चुके हैं हम वैसे ऐसे, चलिए फिर भी और देखते हैं। इसकी कांस्टेंट टर्म निकालनी है, ऊपर रूट एक्स है नीचे एक्स स्क्वायर, इस बार सिमेट्रिक नहीं तो लिख के देखते हैं, ठीक है ना, क्योंकि ऐसे जगह पर कई बार गलतियां हो जाती है। टेन सी आर ऊपर आएगा रूट एक्स की पावर टेन माइनस are और आगे आएगा root k upon x square की पावर are. इसमें से सिर्फ एक्स का कोएफिशिएंट कितना आएगा देखिए, ten minus r by two, और यहाँ पर आएगा टू are, ऊपर नीचे टू are है तो ऊपर आकर के आएगा माइनस टू are. और हमें क्या चाहिए, constant term in the expansion, binomial expansion, तो कांस्टेंट टर्म में एक्स से इंडिपेंडेंट, सो that is zero. और ये जीरो कब होगा, minus five r, ten minus five r जब जीरो होगा और आर की वैल्यू कितनी आ जाएगी, टू। अब आप इसमें से आर इक्वल टू टू पर इस वैल्यू को जब निकालेंगे तो आपको देखिए वैल्यू मिलेगी ten C two रूट एक्स की पावर, देखिए आर की वैल्यू टू पुट करोगे तो यहाँ पर एट आएगा और रूट एक्स की पावर एट करोगे तो एक्स की पावर फोर इंटू यहाँ पर टू पुट करोगे, ठीक है ना, आर की वैल्यू टू पुट करोगे तो ये कितना बन जाएगा, रूट के है, so that will be k और डिवाइड बाई एक्स की पावर फोर, और ये आपको कितना दिया गया है, that will be equal to four zero five, ठीक है। और आपसे फाइनली पूछा क्या गया है, आपसे पूछा गया है कि मॉड के की वैल्यू किसके इक्वल होगी। सो चलिए देखते हैं, इसको जब सोल्व करेंगे तो यहाँ से आएगा ten into nine by two into x की पावर फोर कट गया क्योंकि इंडिपेंडेंट टर्म है तो कटना ही था उसको तो, ठीक है, इंटू साथ में यहाँ पर कितना आएगा के, और that will be equal to four zero five, ठीक है। तो इसको देखिए जब हम सॉल्व करेंगे तो कितना आ रहा है यहाँ पर, ठीक है, टू से इसको काट दिया फाइव टाइम्स, फाइव से इसको काट दिया, there will be eighty one times, तो के की वैल्यू आ जाएगी हमारी नाइन, ठीक है। और हमसे मॉड के पूछा गया है, ठीक है, तो mod k will be equal to कितना हो जाएगा आपका नाइन हो जाएगा, और इस तरीके से आपका सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, इसमें शायद जो मेंस में जो क्वेश्चन आया था, ठीक है, हो सकता है कि उसमें डेटा यहाँ पर कुछ अलग होगा, के की रूट के की जगह पे के होगा, ठीक है, तो उसके करस्पॉन्डिंग फिर आंसर आ जाएगा। तो ये जो क्वेश्चन है आपका, ठीक है, ये इस डेटा के अकॉर्डिंग है और इसका आंसर क्या है, नाइन है, ठीक है। तो हो सकता है कि अगर आपका मेंस वाला क्वेश्चन है कि वहाँ पर अगर आपको आंसर थ्री दिया हुआ हो तो that means यहाँ पर फिर रूट नहीं होगा, फिर यहाँ पर सिर्फ के होगा और वो उसके करस्पॉन्डिंग फिर वो आंसर आएगा, ठीक है। तो ये जो आंसर आ रहा है वो इस डेटा के करस्पॉन्डिंग है जो यहाँ पर आपको इस क्वेश्चन में दिया गया है। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर। और क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर में देखिए हमें क्या दिया गया है, हमें एक एक्सप्रेशन दिया गया है और उससे फिर से क्या करना है, कुछ बाइनोमियल कोएफिशिएंट्स है और उनकी वैल्यू क्या करनी है, फाइंड आउट करनी है, उनका सम फाइंड आउट करना है। लेकिन इस बार सिर्फ बाइनोमियल नहीं है, इस बार आपको क्या दिया गया कि हर एक्स का जो कोएफिशिएंट है ना उसकी वैल्यू निकालनी है। तो देखिए बाइनोमियल भी आ जाए और साथ में ऐसे जो कांस्टेंट होते हैं ना उनकी वैल्यू भी अगर आ जाए वन टू वन, तो सबसे Best तरीका इसमें यही होता है कि इसमें x equal to one put कर दीजिए। X equal to one put करोगे तो ये बनेगा फोर की पावर ट्वेंटी और इधर आ जाएगा आपका a naught plus a one plus a two plus a three and so on up to a forty, ये सारे कोएफिशिएंट्स आ जाएंगे। लेकिन देखिए हमें सारे नहीं चाहिए, हमें सिर्फ ऑड वाले चाहिए, तो हमें माइनस वन भी पुट करना पड़ेगा। तो माइनस वन पुट करेंगे तो वन माइनस वन तो कट जाएगा और यहाँ से आएगा टू की पावर ट्वेंटी और ये हो जाएगा a naught minus a one plus a two minus a three up to a forty तक आ जाएगा। हमें ऑड वाले चाहिए तो इसमें से इसको क्या करना पड़ेगा, सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आएगा four to the power twenty minus two to the power twenty और that will be equal to two time a naught cut जाएगा a one plus a three plus a five और अप टू ए थर्टी नाइन।
लेकिन देखिए क्वेश्चन के अंदर और हमसे एक चीज़ क्या बोल दी गई कि हमें ए थर्टी सेवन तक निकालना है। तो अब देखिए ये क्वेश्चन थोड़ा सा और अच्छा बन गया क्योंकि हमें ए थर्टी नाइन की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। और ए थर्टी नाइन की वैल्यू कैसे निकालते हैं, तो इसके लिए हम यूज़ करेंगे मल्टीनोमियल कॉन्सेप्ट। ठीक है, किसी भी जब भी आपके सामने बाइनोमियल से ज़्यादा अगर कोई भी कोएफिशिएंट्स आ जाए और मल्टीनोमियल का कॉन्सेप्ट कैसे यूज करना होता है, तो ऊपर जो नंबर दिया गया है उसको ऊपर लिख दीजिए ट्वेंटी फैक्टोरियल, नीचे अपनी तरफ से तीन नंबर्स लीजिए एन वन, एन टू और एन थ्री। ठीक है, और जो आपके सामने तीन वेरिएबल है ऊपर उन सब में पावर में लगा दीजिए एन वन एक्स की पावर एन टू और एक्स क्या है टू एक्स स्क्वायर की पावर एन थ्री। अब आपको ये देखना है कि ये x की पावर 39 कब बनेगा, क्योंकि ए थर्टी नाइन क्या बनेगा इस एक्सप-, इस एक्सप्रेशन में x की पावर 39 का कोएफिशिएंट, और वो कब बनेगा N one, N two, N three की कौन सी वैल्यूज के लिए बनेगा। तो देखिए क्योंकि 39 चाहिए और तीनों का जो सम है ना वो 20 ही हो सकता है, उससे ज़्यादा नहीं हो सकता। ऐसा नहीं कि आप कुछ भी पुट कर दिया, क्योंकि जो ऊपर जो टोटल जो पावर होती है उससे ज़्यादा N one, N two, N three का सम नहीं हो सकता। तो देखिए इसको अगर मैं एन थ्री को जितना हो सकता है अगर मैं मैक्सिमम ले लूँ तो एन थ्री को अगर मैं ट्वेंटी लेता हूँ तो ये यहाँ से फोर्टी बन जाएगा सीधा, तो इन दोनों को जीरो लेना पड़ेगा और हमें एक्स की पावर फोर्टी नहीं, हमें थर्टी नाइन चाहिए। तो थर्टी नाइन के लिए मैं इसको क्या करूँगा, एक कम लूँगा, तो एन थ्री को मैं लूँगा यहाँ पर कितना नाइनटीन, एन थ्री को नाइनटीन लूँगा तो थर्टी एट बन जाएगा, तो एन टू को मेरे को वन लेना पड़ेगा ताकि दोनों मिला मिलकर के थर्टी नाइन बन जाए, और यहाँ से कुछ मेरे को दिक्कत नहीं है, तो यहाँ से आपको एक्स की पावर थर्टी नाइन मिल गया। क्या मैं इसके अलावा और कुछ ले सकता हूँ? तो अगर देखिए आप नाइनटीन से कम एटीन पे आते हो तो वहाँ से एटीन, और यहाँ से आप कितने ले सकते हो, फिर यहाँ से आपको थ्री लेना पड़ेगा, लेकिन एटीन प्लस थ्री कितना हो जाएगा, ट्वेंटी वन हो जाएगा, जो पॉसिबल नहीं, क्योंकि तीनों का सब मैक्सिमम कितना हो सकता है, ट्वेंटी हो सकता है। तो आपके सामने सिर्फ एक ही यही केस बनेगा और इसके करस्पॉन्डिंग आपका आंसर आएगा ट्वेंटी फैक्टोरियल। एन वन कितना होगा, एन वन जीरो होगा, जीरो फैक्टोरियल की वैल्यू वन होती है, एन टू भी वन और एन थ्री नाइनटीन फैक्टोरियल, यहाँ पर वन, यहाँ पर वन, यहाँ पर आएगा टू की पावर नाइनटीन, इसको ध्यान से रखिएगा टू की पावर नाइनटीन। ठीक है, तो यहाँ से ये आ जाएगा आपका ट्वेंटी इंटू टू की power nineteen, twenty into nineteen factorial, वो नीचे से कट जाएगा। सो ट्वेंटी इंटू टू की पावर नाइनटीन, ये आपके सामने किसकी वैल्यू है, ये ए थर्टी नाइन की वैल्यू है। तो ये वैल्यू आप यहाँ पुट कर दीजिए। तो अब देखते हैं इसका आंसर कितना आएगा। तो सबसे पहले तो देखिए यहाँ से इसको टू से डिवाइड किया, ठीक है, तो ये बना फोर की पावर ट्वेंटी माइनस टू की पावर ट्वेंटी और divide by two. A thirty nine को इधर ले आए, ए थर्टी नाइन की वैल्यू है माइनस का ट्वेंटी इंटू टू की पावर नाइनटीन, ठीक है। और ये जो आपसे पूछा गया है, मान लेते हैं कि ये जो एक्सप्रेशन ये एस है, तो ये जो पीछे जो बचेगा वो आपका एस होगा। तो इसको सॉल्व कर लेते हैं। इसको सॉल्व करने से जो आ रहा है वही हमारा क्या है, करेक्ट आंसर है। तो देखिए इसको सॉल्व करने से कितना आ रहा है, देखिए तो इसको सॉल्व करने से हमारे सामने आएगा, देखिए कैसे सॉल्व करेंगे। फोर को लिखा टू की पावर ट्वेंटी, तो ये बनेगा आपके सामने टू की पावर फोर्टी माइनस टू की पावर ट्वेंटी, क्योंकि टू की पावर नाइनटीन ट्वेंटी ऐसा सब जगह पर कॉमन आ रहा है, ठीक है। और या चाहो तो एक बार इसको ऐसे ही रहने दो, ठीक है, उसके बाद में देख लेंगे। इसको लिखा हमने माइनस ट्वेंटी इंटू टू की पावर नाइनटीन और बाई टू, तो यहाँ से देखिए कितना कॉमन आ जाएगा, टू की पावर नाइनटीन कॉमन आ जाएगा, क्योंकि एक टू से डिवाइड करेंगे तो नाइनटीन बचेगा। तो यहाँ से नाइनटीन कॉमन लेने के बाद में टू की पावर ट्वेंटी पीछे बचेगा, क्योंकि थर्टी नाइन रहेगा, नाइनटीन कॉमन ले लिया ट्वेंटी। यहाँ से टू की पावर नाइनटीन पूरा कॉमन आ जाएगा, सिर्फ माइनस वन बचेगा, यहाँ से पूरा कॉमन आ जाएगा तो यहाँ पर माइनस का ट्वेंटी। तो ये हमारा जो हो जाएगा इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। और ऐसा हमारा कौन सा ऑप्शन है, फोर्थ ऑप्शन। थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन था, ऐसे क्वेश्चंस को थोड़ा ध्यान से कीजिए। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव। और क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव में देखिए हमसे क्या पूछा गया है। अच्छा, ये हमारे जो बाइनोमियल था, ठीक है ना, उसके सारे जो भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस थे और जो आपके सामने जिसमें चॉइस होती है वो सारे कंप्लीट हो गए हैं। इसके बाद में आप सबको पता होगा आजकल मेंस में इंटीजर टाइप के क्वेश्चंस आते हैं। तो अब जो हम क्वेश्चंस डिस्कस करने जा रहे हैं आगे, वो आपके बाइनोमियल और SEQUENCE एंड SERIES के इंटीजर टाइप के क्वेश्चंस है और उनका सॉल्यूशंस हम करने जा रहे हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन क्या है देखिए हमारा, for a positive integer n this expand in the increasing power of x, if three consecutive coefficients in the expansion are this, this and this, then n is equal to, तो n की वैल्यू क्या होगी वो हमें निकालनी है। तो चलिए देखते हैं। देखिए इसके अंदर तीन अगर हम मेरे को लगातार कोएफिशिएंट्स चाहिए, ठीक है, तो उसको आप ए, किसी भी फॉर्मेट में ले सकते हो, N C R, N C R plus one, N C R plus two, ठीक है, चाहो तो उसके आगे वाले ले सकते हो, चाहो तो उसके पहले वाले ले सकते हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। सो मैं तीन लगातार बाइनोमियल कोएफिशिएंट, क्योंकि कोई कांस्टेंट तो यहाँ पर है नहीं, ठीक है, तो वो तीन लगातार आपके सामने कोएफिशिएंट्स हो जाएंगे, N C R, N C R plus one और N C R plus two. चाहो तो आप एक पीछे ले सकते थे, ठीक है। इसको सोल्व करेंगे तो यहाँ से मिलेगा, देखिए चाहो तो आप इसको एन माइनस are, ठीक है ना, इसको आर और इसको आर प्लस वन भी ले सकते हो, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना, ये भी चलेगा आपका। तो चलिए इससे देख लेते हैं कितना है, n factorial divide by n minus r plus one factorial into r minus one factorial, ये हमारी पहली टर्म है। ऐसे ही इसको, इसका और इसका रेशियो चाहिए हमें, ठीक है ना, तो इसको इससे डिवाइड करेंगे, लेकिन वो बाद में n factorial divide by n minus r factorial into r factorial, ऐसे इसको डिवाइड करेंगे, n factorial divide by n minus r minus one factorial और साथ में आएगा आर प्लस वन फैक्टोरियल।
अब देखिए इसमें कैलकुलेशंस कैसे करनी है, क्यों? क्योंकि आपको कैलकुलेशन बहुत ही ध्यान से करनी होती है। ऐसे क्वेश्चन में सिर्फ कैलकुलेशन की गलती होती है और कुछ गलती नहीं होती है। कैसे करेंगे देखिए, जो कॉमन टर्म है सबसे पहले उनको काट दो, तो ऊपर से एन फैक्टोरियल को भगा दिया। ऐसा जो फैक्टर है उसमें सबसे बड़ा फैक्टर ये है, ये इससे छोटा और ये सबसे छोटा, तो इसको रखो और इसको एक्सपेंड करो n minus r plus one, फिर एन माइनस आर आएगा, लेकिन अभी भी ये इससे छोटा है तो एक बार और एक्सपेंड करो एन माइनस आर, फिर n minus r minus one factorial आएगा जो यहाँ पर भी बनेगा और इसको भी हम उस फॉर्मेट में करेंगे तो वो कट जाएगा। ये सबसे छोटा है तो इधर से यही बचेगा बस वन अपॉन, इसको भी एक बार करेंगे एन माइनस आर और फिर जो n minus r minus one है वो तीनों से कटेगा। इसको करेंगे r into r minus one तो ये आर रहेगा और आर माइनस वन जैसे इधर से कटेगा और उधर वाले को भी हम आर माइनस वन में लाएंगे वहां से भी कटेगा। डिवाइड बाई वन अपॉन, ये कैंसिल आउट हो चुका है क्योंकि हमने उधर से एक्सपेंड कर दिया था, और यहाँ से बचेगा आपके सामने r plus one into r. बस ये आपका एक्सपेंड हो गया है। अब आपको क्या करना है, एक बार इसको इसके इक्विवेलेंट कीजिए, एक बार इसको इसके इक्विवेलेंट कीजिए, फिर से देखिए कुछ फैक्टर्स कट जाएंगे, आपके पास तो दो बढ़िया इक्वेशंस बनेगी, दोनों को सॉल्व करने से आपका आंसर आ जाएगा। देखते हैं कितना आ रहा है। इसको इसके इक्विवेलेंट करेंगे तो एन माइनस आर कटेगा, तो आपको जो इक्वेशन मिलेगा वो मिलेगा r will be equal to n minus r को कटने के बाद में, अच्छा इक्वल टू नहीं क्योंकि हमें इसका रेशियो भी दिया गया है ना कि this divide by this कितना है, two is to five is to कितना ट्वेल्व, तो इसको इससे डिवाइड करेंगे तो ये टू बाई फाइव के इक्वल होगा। तो देखिए ये उधर जाएगा, एन माइनस आर कट जाएगा, तो आर अपॉन साथ में आपके पास में नीचे बचेगा n minus r plus one, और ये किसके इक्वल होगा, पहला डिवाइड बाई दूसरा इक्वल है आपका टू बाई फाइव के। तो ये एक कंडीशन बनेगी आपके सामने। ऐसे ही आपको दूसरा डिवाइड बाई तीसरा करोगे तो ये ऊपर जाएगा, तो इस बार आर कटेगा और आपके बचेगा आर प्लस वन और डिवाइड बाई नीचे से एन माइनस आर, और ये किसके इक्वल है, ये फाइव बाई ट्वेल्व के इक्वल है। तो ये कंडीशन बनेगी। इन दोनों को सॉल्व कीजिए, ठीक है। इन दोनों का जो सॉल्यूशन होगा, यहाँ से जो एन की जो वैल्यू आएगी वही आपका आंसर है। तो सॉल्व कैसे करना है, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन यहाँ से करेंगे तो आएगा five r will be equal to two n minus two r plus one, तो कितना आ जाएगा, आर वाली टर्म को इधर ले आइए, seven r will be equal to two n plus one. ऐसे इधर करेंगे, यहाँ से करेंगे तो आएगा twelve r plus twelve will be equal to five n minus five r. R वाली टर्म को इधर ले आइए, twelve plus five seventeen r will be equal to five n minus twelve. इसको इससे डिवाइड कर दीजिए तो देखिए आपको मिलेगा seventeen by seven will be equal to five n minus twelve divide by two n plus one. उसको उससे क्यों किया, क्योंकि हमें एन चाहिए, आर को गायब कर दिया। अगर आर चाहिए होता तो उसको इधर लाके एन को गायब कर देते। इसको सॉल्व करते हैं, thirty four n plus seventeen will be equal to thirty five n minus twelve into seven, there will be eighty four. तो कितना एन कितना आ जाएगा हमारे सामने, ये इधर आ जाएगा, एक बार कैलकुलेशन देख लेना, सेवन इंटू टू फोर्टीन और साथ में यहाँ पर आ जाएगा आपके सामने, ठीक है, two n minus two r, यहाँ पर देखिए प्लस टू होगा ना, इसलिए मैंने कहा थोड़ा सा कैलकुलेशन को चेक कर लीजिए कहीं कैलकुलेशन में गलती ना हो जाए। सो सेवनटीन इंटू टू कितना हो जाएगा, ये थर्टी फोर हो जाएगा, ठीक है। और अब देखिए यहाँ से कितना आएगा, तो इसको उधर लेके आएंगे एन और 84 इधर आ जाएगा, सो फोर प्लस फोर एट और एट प्लस थ्री कितना हो जाएगा इलेवन। तो एन की जो वैल्यू आएगी आपकी वो कितनी आ जाएगी वन वन एट, ठीक है। तो इसका जो आंसर आएगा आपका जो पहला इंटीजर टाइप का क्वेश्चन है उसका वन वन एट। और आजकल देखिए जो क्वेश्चन आते हैं उसमें कोई भी इंटीजर आ सकता है आपका जीरो से लेकर के इनफाइनाइट तक, ठीक है। वो आपको वैसे वहाँ पर दिया हुआ होता है कि किस टाइप का कौन सा इंटीजर आएगा, ठीक है, कितने तक आ सकता है मैक्सिमम, ठीक है। लेकिन फिर भी आपको उन इंस्ट्रक्शन को पढ़ते हुए ऐसा नहीं सोचना है कि पहले जो क्वेश्चंस आते थे उसमें जीरो से नाइन तक आंसर आते थे, बट आजकल डेसिमल इंटीजर किसी भी टाइप का पूछ लेते हैं, तो उसके लिए आपको इंस्ट्रक्शंस को थोड़ा अच्छे से पढ़ लेना होता है, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। आगे देखते हैं next question. The natural number m for which the coefficient of x in the binomial will be this. देखिए x का कोएफिशिएंट के बारे में बात चल रही है, तो x का कोएफिशिएंट निकालने के लिए वही जो हम इंडिपेंडेंट के लिए करते हैं, इसमें जनरल टर्म लिखेंगे सबसे पहले 22 C R x to the power m 22 minus r और साथ में है हमारे सामने वन अपॉन एक्स स्क्वायर की पावर are. लेकिन साथ में देखिए इसका जो कोएफिशिएंट दे रखा है ना वो वन फाइव फोर जीरो दे रखा है, तो ट्वेंटी टू सी आर को सबसे पहले हमें देखना है वन फाइव फोर जीरो ये कब होगा, ठीक है। तो देखिए क्योंकि काफ़ी छोटा नंबर है तो इसके अंदर हम देखते हैं कुछ वैल्यूज, क्योंकि इसको निकालने का तरीका होता है ट्वेंटी टू डिवाइड बाई वन। अगर ट्वेंटी टू अगर आर वन होगा तो कुछ इस तरीके से आएगा, ऐसे ही are to होगा तो एक नंबर ऊपर नीचे से और इधर से टू आएगा। लेकिन अभी भी नंबर छोटा है क्योंकि अभी तो ये टू डिजिट में आएगा, हमें फोर डिजिट में चाहिए। एक नंबर हमने और देखा ट्वेंटी डिवाइड बाई थ्री। एक बार यहाँ तक का सिंप्लीफाई करके देख रहे हैं कि हम कहाँ तक पहुँचे हैं, फिर आगे देखेंगे, ठीक है। क्योंकि उसको प्राइम फैक्टराइजेशन करने की बजाय ये बेटर तरीका होता है क्योंकि छोटा नंबर होता है। अगर बहुत बड़ा नंबर हो तो फिर हम वैसा सोचेंगे। फिलहाल देखते हैं इससे, तो टू से कैंसिल आउट हुआ टेन टाइम और थ्री से कैंसिल आउट हो गया सेवन टाइम। तो देखिए आपका तुक्का सही बैठ गया, तीन बार में ही वन फाइव फोर जीरो आ चुका है। इसका मतलब ये हुआ कि आर की वैल्यू थ्री होगी आपकी, तो आर की वैल्यू थ्री होगी तो आपको वहां से दिखाई देगा कि twenty two into twenty two minus r into m और साथ में आएगा माइनस का टू are, ये कितना होना चाहिए, वन होना चाहिए। तो देखते हैं ये वन कब होगा, क्योंकि हमारे आर की वैल्यू थ्री दिखाई दे रही है, क्योंकि ये किसकी वैल्यू है, ट्वेंटी टू सी थ्री की वैल्यू है ये।
तो इसमें थ्री पुट करते हैं तो यहाँ से m मिलेगा twenty two minus three that will be nineteen, और यहाँ थ्री पुट करेंगे तो ये उधर जाकर के सेवन, तो m की वैल्यू आ रही है सेवन बाई नाइनटीन। अरे ये क्या हो गया, m तो हमारा क्या था, m तो हमारा नेचुरल नंबर था और यहाँ तो सेवन बाई नाइनटीन है, तो हमने यहाँ तो गड़बड़ कुछ नहीं कर दी है, तो यहाँ पर हमने कोई गड़बड़ नहीं की क्योंकि यहाँ तो वन फाइव फोर जीरो आ रहा है, मतलब सही है। इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर दो पॉसिबिलिटी हो सकती है, और आपको पता होगा कि ट्वेंटी टू सी थ्री की जो वैल्यू होती है वो ट्वेंटी टू सी नाइनटीन के भी इक्वल होती है, क्योंकि N C R will be equal to N C N minus R. इसका मतलब ये हुआ कि हमारा आर नाइनटीन भी हो सकता है। अब देखते हैं कि जब आर नाइनटीन है तब कितना आएगा, तो ये आएगा m into, जब 19 पुट करोगे तो ये 3 बन जाएगा और यहाँ पर बनेगा 38 will be equal to one. तो इस बार देखिए आपका तुक्का सही बैठ गया, 39 by three that is 13। इसका मतलब जो m की जो वैल्यू आएगी यहाँ पर वो कितनी हो जाएगी हमारी, 13 हो जाएगी, और हमारा जो करेक्ट आंसर होगा वो कितना होगा, 13 आएगा। क्लियर है बच्चों? चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 37। और क्वेश्चन नंबर 37 में देखिए आपसे क्या पूछा गया है कि x की पावर 4 का कोएफिशिएंट क्या होगा। देखिए ऐसे क्वेश्चंस दो हज़ार टू थाउजेंड टेन से लगभग आईआईटी में पूछे जा रहे हैं, ठीक है, और बहुत ही सिंपल क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है। इन क्वेश्चनों के लिए आपको आ, बहुत ज़्यादा कुछ नहीं करना होता है, ठीक है। क्या करना होता है कि एक आ, है तो ये बाइनोमियल से बड़ा, लेकिन आप बाइनोमियल की तरीके से भी अगर सॉल्व करते हो तो आपका सही आंसर आ जाता है। One plus x plus x square plus x cube की पावर सिक्स, अगर अब मैं इसको बाइनोमियली एक्सपेंड करूं, इसको पहली टर्म और इसको दूसरी टर्म, इन दोनों को पहली इन दोनों को दूसरी टर्म लेके, तो मेरे को मिलेगा six C zero one plus x की पावर सिक्स, वो तो जीरो आ जाएगा, plus six C one into one plus x की पावर फाइव और उसकी पावर वन, लेकिन उसमें से एक एक्स को अगर मैं कॉमन ले लूँ तो ये बनेगा वन प्लस एक्स की की पावर वन और एक्स स्क्वायर, क्योंकि एक्स स्क्वायर बाहर आ जाएगा। अब देखिए क्योंकि मेरे को एक्स की पावर फोर का कोएफिशिएंट ही पूछा है, ठीक है, तो अगर मैं इसके आगे वाली टर्म में जाऊंगा तो मैं इसका स्क्वायर करूंगा, और इसका जब स्क्वायर करूंगा और वहां से जब मैं एक्स स्क्वायर को बाहर कॉमन लूंगा, तो चलिए एक टर्म बार लिख लेते हैं, और तो वो आ जाएगा six C two into one plus x की पावर फोर, और इसका स्क्वायर करूंगा और एक्स स्क्वायर को बाहर लूंगा तो अंदर बनेगा वन प्लस एक्स का होल स्क्वायर और साथ में आ जाएगा एक्स की पावर फोर। इसके आगे वाले में तो एक्स की पावर सिक्स कॉमन आएगा, तो उसमें तो एक्स की पावर फोर का कोई चांस है ही नहीं। तो यहाँ से देखते हैं, इसके अंदर आएगा सबसे पहले सिक्स सी फोर, ठीक है, सिक्स सी फोर क्या होगा, एक्स की पावर फोर का कोएफिशिएंट। इसमें देखिए एक्स स्क्वायर प्रेजेंट है और ये दोनों मिलके वापस वन प्लस एक्स की पावर सिक्स बना बन चुका बना चुके हैं, ठीक है। तो इसको अगर आप देखेंगे ध्यान से, ठीक है, तो वन प्लस एक्स की power six into x square, तो हमें एक्स की स्क्वायर का कोएफिशिएंट चाहिए, तो वो आपके सामने कितना होगा, वो सिक्स सी टू ही होगा।
और यहाँ से देखिए सिक्स सी टू पहले से प्रेजेंट है और x की पावर फोर का कोफिशिएंट प्रेजेंट है, तो सिर्फ हमें उसमें से कांस्टेंट टर्म चाहिए और वो हो जाएगी आपकी सिक्स सी जीरो। देखते हैं कितना आ रहा है, six C four six C two, six into five thirty by two that is fifteen, plus six into fifteen क्योंकि सिक्स सी टू ही है, ये भी सिक्स सी टू ही है, that is fifteen. तो कितना आ गया देखिए, फिफ्टीन प्लस फिफ्टीन थर्टी और fifteen into six that will be ninety. तो हमारा जो आंसर आएगा that is one twenty. और इसमें आपको मल्टीनोमियल की जरूरत नहीं है, आप बाइनोमियल से ही कर सकते हैं हमेशा क्वेश्चंस को, और इस तरीके से आपका हर क्वेश्चन का आंसर आ जाता है, ठीक है, इजीली आ जाता है। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी एट। और क्वेश्चन नंबर थर्टी एट में देखिए हमें क्या करना है। यहाँ पर आपको एक एक्सप्रेशन दिया गया है और इस एक्सप्रेशन से आपको क्या करना है, आपको A seven by A thirteen की वैल्यू निकालनी है। और देखिए आपको दिखाई दे रहा होगा कि ए सेवन और ए थर्टीन बिल्कुल मिडिल वाली टर्म्स है, तो मल्टीनोमियल से अगर जाओगे, ठीक है, तो आपको ऐसे लग रहा होगा कि काफ़ी कैलकुलेशन करनी पड़ेगी। लेकिन एक चीज़ आपको दिखाई दे रही होगी, सेवन और थर्टीन सिमेट्रिक पूछा है हमसे, सेवन और थर्टीन ट्वेंटी होता है, उधर भी कुछ ट्वेंटी ऐसा कुछ दिया हुआ है, टेन, ठीक है, या एक्स की पावर ट्वेंटी तक जा रहा है वो मैक्सिमम। तो ये जो सिमेट्रिसिटी दी हुई है ना, बस इसी का यूज करते हैं क्वेश्चन में। देखिए आपको ये एक्सप्रेशन दे रखा है, ठीक है, अगर मैं इस एक्सप्रेशन में x को वन टू बाई एक्स से रिप्लेस कर दूं, क्योंकि देखिए यहाँ पर फोर है और इधर टू है, तो x को टू बाई एक्स से रिप्लेस कर दूं तो ये एक्सप्रेशन बन जाएगा मेरा eight by x square plus three by three six by x and plus four. और इधर कितना आ जाएगा, इधर भी क्योंकि x को मैंने टू बाई एक्स से रिप्लेस कर रहा हूं तो पहले जैसे ए जीरो होगा तो वो तो ए जीरो ही रहेगा, ए वन जो होगा उसमें एक टू और आ जाएगा, so two time a one by x, फिर आएगा two square into a two by x square, और ऐसे चलता रहेगा हमारा। इसको मैंने सॉल्व किया वापस, तो सॉल्व करके और उस साइड से एलसीएम भी ले लिया, और यहाँ से देख रहा है टू कॉमन आ रहा है तो बाहर तो आ जाएगा टू की पावर टेन, ये आ जाएगा आपके सामने four plus three x plus two x square की power ten and divide by x की पावर ट्वेंटी। इधर x भी x की पावर ट्वेंटी आएगा क्योंकि लास्ट में आपके सामने x की पावर ट्वेंटी रहेगा, उसमें आपने टू बाई एक्स से रिप्लेस किया है तो नीचे आएगा x की पावर ट्वेंटी और ऊपर बनेगा आपके सामने ए not into x की power twenty plus two time a one x की पावर नाइनटीन, और ऐसे कुछ चलता रहेगा। तो ये तो इससे कट जाएगा। अब देखिए ये तो वही चीज़ है जो पहले थी, तो इसकी जगह पर तो आप क्या लिख सकते हो, वापस यही चीज़ लिख सकते हो। तो ये हो गया टू की पावर टेन और साथ में उस वाले बाइनोमियल को लिखेंगे तो आएगा a naught plus a one x plus a two x square and so on.
और इधर जब देखेंगे तो हमें दिखाई दे रहा है ए not x की power twenty plus two time a one into x की पावर नाइनटीन एंड सो ऑन ऐसा। अब क्योंकि ये चीज़ इसके इक्वल है तो दोनों साइड से जो कॉफिशिएंट्स है वो भी सेम होने चाहिए। तो इधर से क्योंकि देखिए ए सेवन को अगर हम देखें, या किधर से भी देख सकते हो, इधर से आप ए थर्टीन को, उधर से ए सेवन को देख सकते हो, आंसर सेम रहेगा, कोई चेंज नहीं होगा, ठीक है। तो इधर से आप ए सेवन का अगर कॉफिशिएंट देखें तो वो तो कितना है, टू की power ten into a seven, लेकिन ए सेवन का कॉफिशिएंट क्या आएगा, एक्स की पावर सेवन। तो इधर से भी हम एक्स की पावर सेवन का कॉफिशिएंट देखेंगे, तो क्योंकि देखिए इधर से डिक्रीजिंग ऑर्डर में है तो एक्स की पावर सेवन का कॉफिशिएंट इधर से देखेंगे तो जल्दी दिखाई देगा। तो इधर से जब इसमें देख, देखा देखोगे आप तो आपको मिलेगा टू की पावर थर्टीन इंटू ए थर्टीन मिलेगा एक्स की पावर सेवन का कॉफिशिएंट। और क्योंकि ये एक्सप्रेशन इसके इक्वल है तो दोनों सेम होंगे, और दोनों अगर एक दूसरे के इक्वल है तो यहाँ से देखिए a seven by a thirteen की वैल्यू आ चुकी है, कितनी होगी, टू की पावर थर्टीन डिवाइड बाई टू की power ten, so that will be eight. So हमारा जो करेक्ट आंसर होगा वो एट होगा, और हम इस तरीके से कंपेयर करके हमारा आंसर कैलकुलेट करेंगे। क्लियर है? चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखिए हमारा, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन। और क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन में हमसे क्या पूछा गया है, क्या दिया गया है, तो यहाँ पर देखिए फिर से एक एक्सप्रेशन है, ठीक है, और बाइनोमियल टाइप का ही लग रहा है, और हमें इसको सॉल्व करके और क्या करना है, n की वैल्यू बतानी है कि n किसके इक्वल होगा। सो चलिए देखते हैं। Let n be a positive integer, a will be equal to this, if 63 a will be equal to this, then find the value of n. So चलिए देखते हैं। देखिए a अगर ये है तो इसको कैसे हम सोल्व करेंगे, इसको माइनस वन की पावर के एन सी के को अगर मैं अंदर ले जाऊं, ठीक है, तो ये क्या बन रहा है देखिए N C R into minus one की power r into one by two की पावर are. तो एक्चुअली ये आपके सामने एक्सपेंशन है किसका, one minus one by two की पावर एन का एक्सपेंशन है। क्लियर है? हमें कैसे पता चलेगा, तो इसको एक्सपेंड कीजिए, देखिए आपको ये सारी टर्म्स मिलेगी। ऐसे इसको जब इसके साथ मिलाएंगे तो ये मिलेगा आपको one minus three by four की पावर एन का एक्सपेंशन। एन क्यों आ रहा है, क्योंकि जीरो से लेके एन तक हम जा रहे हैं, और that will be equal to a. ऐसे ही अगला आ रहा है आपके सामने one minus seven by eight की पावर एन और एंड सो ऑन आगे चलता रहेगा। तो ए की वैल्यू क्या आ गई, ए की वैल्यू आ गई हमारे सामने वन अपॉन टू की पावर एन, यहाँ पर भी वन अपॉन फोर आएगा, वन अपॉन फोर की पावर एन, यहाँ पर वन अपॉन एट की पावर एन, ऐसे वन अपॉन सिक्सटीन की पावर एन और वन अपॉन थर्टी टू की पावर एन। पांच टर्म की जीपी है, इस जीपी का सम निकालना है और फिर हमें वहां से कंपेयर करके देखना है कि एन कितना होगा। तो चलिए देखते हैं। पहली टर्म है वन अपॉन टू की power n into one minus one upon two की पावर, पांच टर्म है सो फाइव एन हो जाएगा, आर की पावर एन होगा, और इसको इससे डिवाइड करेंगे तो वन अपॉन टू की पावर एन ही आएगा और one minus one upon two की पावर एन।
इसको इसके साथ में मल्टीप्लाई करते हैं और देखते हैं कि कितना आ रहा है। देखिए तो इसको इधर मल्टीप्लाई किया तो आपको मिल रहा है a into one minus one upon two की पावर एन, और उधर इसको मल्टीप्लाई कर दिया तो इधर आ गया वन अपॉन टू की पावर एन और साथ में आएगा माइनस वन अपॉन टू की पावर सिक्स एन। अब देखिए अगर थोड़ा सा अगर हम ध्यान से देखें तो हमें दिखाई दे रहा है कि क्या हो रहा है यहाँ पर, क्या हो रहा है यहाँ पर। एक्चुअली ये आ रहा है 63 और ये 63 तभी आ सकता है जब यहाँ पर n की वैल्यू क्या हो जाए हमारे सामने, n की वैल्यू 5 आ जाए। क्लियर है? क्यों? क्योंकि अगर n की वैल्यू 5 होगी, फाइव नहीं, n की वैल्यू अगर 6 होगी, ठीक है, तो हमारे सामने कुछ ऐसा और आ जाएगा। लेकिन उसके लिए हमारे सामने एक चीज़ और है वहाँ पर, ठीक है, क्योंकि उस साइड है हमारे सामने one minus one upon two की पावर थर्टी, ठीक है, तो उधर तो हमें वही फॉर्मेट रखना है, ठीक है, तो उधर वो वो फॉर्मेट रखना है, तो इसको हम इस तरीके से नहीं देंगे क्योंकि इधर राइट हैंड साइड में तो हमें वन माइनस वही रखना है, तो इस पूरे फैक्टर को हम क्या करते हैं इस साइड लेकर के आते हैं, ठीक है, तो इस पूरे फैक्टर को इधर लेके आएंगे तो देखिए क्या होगा, a into one minus r, r कितना है हमारे सामने वन अपॉन टू की power n, so one upon two की पावर एन और साथ में डिवाइड में कर देते हैं वन अपॉन टू की पावर एन, ठीक है, ताकि उधर वाला जो फैक्टर है ना वो एज it is रह जाए, that will be one minus, उधर हमारे सामने क्या फैक्टर था वन अपॉन टू की पावर फाइव एन, ताकि ये वन हमारे पास में जिंदा रह जाए। अब हम देखते हैं कंपेयर करके, यहाँ पर थर्टी है और यहाँ पर फाइव एन है, तो एन कितना होना चाहिए, एन सिक्स होना चाहिए। हाँ, तो एन के लिए जब आप सिक्स पुट करोगे और इसको देखिए सॉल्व करके आप देखोगे तो ये बिल्कुल आपका इसके इक्वलेंट आ जाएगा, ठीक है। इस ये जो सिक्सटी थ्री ए आ रहा है वो आ जाएगा और राइट हैंड साइड में भी आपके सामने टू की पावर थर्टी आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो एन की वैल्यू होगी वो कितनी हो जाएगी, सिक्स हो जाएगी। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टी, और क्वेश्चन नंबर फोर्टी में देखिए हमसे क्या पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी में आपको एक बाइनोमियल एक्सप्रेशंस दे रखे हैं, एक नहीं एक्चुअली दो दे रखे हैं, और उन दोनों से आपको बताना है कि मैक्सिमम वैल्यू ऑफ के क्या होगी अगर हम इसको सॉल्व करते हैं तो। तो देखिए अगर अगेन ध्यान से देखेंगे तो कांस्टेंट सेम बन रहा है यहाँ पर और यहाँ पर कांस्टेंट सेम बन रहा है, तो इसका जो कोएफिशिएंट आएगा वो कितना आएगा ट्वेंटी फाइव सी के, ऐसे यहाँ पर भी बन रहा है और ये भी बनेगा twenty five C K plus one. बहुत बार कर चुके हैं हम लोग ऐसे, ठीक है। अगर डबल होते हैं, सेम होता है तो उसका ऊपर डबल कर देते हैं और नीचे जो दोनों का कांस्टेंट आता है, बस ध्यान ये रखिए दोनों का सम कांस्टेंट होना चाहिए, ठीक है ना। जो वेरिएबल टर्म है वो कट जानी चाहिए, आई से आई, यहाँ पर भी आई से आई कट गया, तो ऊपर ट्वेंटी फाइव सी के, नीचे twenty five C K plus one, formula लग जाएगा twenty six C K plus one, ऊपर एक बढ़ जाएगा, नीचे जो बड़ा है वो आ जाएगा। ये मैक्सिमम कब होगा, जब के प्लस वन कितना होगा, थर्टीन होगा। मिडल टर्म पर होता है तो k की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ट्वेल्व। तो इस तरीके से इसका आंसर आ जाएगा हमारा ट्वेल्व। बहुत सिंपल था ये तो। आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर्टी वन और क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन में देखिए हमसे क्या पूछा गया है। ये जो बाइनोमियल कोएफिशिएंट है इसके अंदर x से इंडिपेंडेंट टर्म, लेकिन थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है तो इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं। इसको देख करके ऐसे लग रहा है कि इसको अगर मैं x की power one by three plus one से अगर मल्टीप्लाई करूंगा, one by three plus one से ऊपर नीचे, तो ऊपर तो है x plus one और नीचे भी देखिए ये बन जाएगा a plus b a square minus a b plus one, तो ये भी बन गया x plus one. यहाँ से देखिए ऊपर वाले के फैक्टर कर दिए root x minus one into root x plus one और नीचे से रूट एक्स को कॉमन ले लिया तो ये भी बनेगा रूट एक्स माइनस वन। तो देखिए रूट एक्स माइनस वन गया, एक्स प्लस वन गया, एक्स की power one by three plus one minus root x से डिवाइड किया one minus one upon root x, तो वन से वन भी गया। अब देखिए कितना सिंपल लग रहा है, x की power one by three minus one upon root x. Actually ये जो एक्सप्रेशन है आपका ये है, ठीक है, इसकी पावर कितनी है टेन। अब हम इसमें x से इंडिपेंडेंट टर्म बहुत इजीली निकाल सकते हैं। कैसे निकालते हैं, वही जनरल टर्म लिखेंगे क्योंकि सिमेट्रिक नहीं है। x की power ten minus r by three और साथ में कितना आएगा minus one upon root x की पावर are. तो हमें तो सिर्फ x की पावर देखनी है, तो ऊपर है ten minus r by three और नीचे से आएगा माइनस का आर बाई टू और ये कितना हो जाना चाहिए, जीरो हो जाना चाहिए। इसको सोल्व किया तो हमें मिलेगा, देखिए यहाँ से एलसीएम लेंगे तो twenty minus two r minus three r will be equal to zero, so r will be equal to four. R equal to four पर ये क्या हो जाएगा आपका एक्स से इंडिपेंडेंट हो जाएगा। तो आपसे पूछा गया कि इसकी वैल्यू कितनी होगी, so that will be ten C four और टेन सी फोर होगा ten into nine into eight into seven by twenty four. Eight से थ्री टाइम, थ्री से three time, so there will be two one zero. इसमें एक चीज़ और ध्यान रखनी है, वैसे तो इंटीजर टाइप का है तो यहाँ पर तो होगा नहीं, ठीक है, आ, क्योंकि ये वाली जो टर्म है ना इसमें माइनस साइन भी है, लेकिन क्योंकि आर फोर आ रहा है तो माइनस साइन गायब हो जाएगा, ठीक। और लेकिन अगर आपके सामने ऑप्शन वाला क्वेश्चन होता तो उस चीज़ का ध्यान रखिएगा, आपका आंसर हो जाएगा टू वन जीरो। क्लियर है? चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू। और क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू में देखिए हमें क्या पूछा गया है। हमें दिया गया है कि m और n क्या है, यहाँ पर नेचुरल नंबर है, GCD of two and n आपके पास में वन है, मीन्स दोनों के अंदर कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है वन और खुद के अलावा। और इसके अलावा आपको क्या बोला गया है, कि ये जो है इसका सम अगर ये है तो n plus M कितना होगा। तो देखिए हम मैंने पहले भी बात की थी आपको, जब भी नंबर्स और बाइनोमियल कोएफिशिएंट्स आते हैं तो आपको क्या करना होता है, आपको यूज करना होता है डिफरेंशिएशन वाला फॉर्मूला। तो वो होता है आपके सामने n into one plus x की पावर n minus one, और उसमें आपको x को क्या वन पुट करना है, तो ये बनेगा आपके सामने thirty into one plus one की power n minus one, that is twenty nine. लेकिन देख लीजिए क्या एक्सप्रेशन वैसा ही बन रहा है क्या, one into thirty C one बनना चाहिए, तो बिल्कुल इसको one into thirty C one में कन्वर्ट कर सकते हो, two into thirty C two up to thirty into thirty C thirty, मतलब सही है वन से लेकर के वहां तक जा रहा है, तो आपका जो आंसर होगा वो ये आएगा। इसको लिखा थर्टी इंटू टू की पावर ट्वेंटी नाइन, ऐसा ही दे रखा है आपको, लेकिन आपको ये थोड़ा सा ध्यान रखना है ऐसे क्वेश्चन में टू की पावर एम, एम और एन आपको ये दे रखा है कि यहाँ पर क्या टू और एन का जो जीसीडी है ना वो वन होना चाहिए, एन आ रहा है यहाँ पर थर्टी, तो देखिए थर्टी और टू का जो जीसीडी है ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर वो वन नहीं है, तो आपको क्या करना होगा, अभी इसको चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि इसका जीसीडी कितना आएगा, टू आएगा, ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर। तो इसको वन कैसे लेके आए, तो इसमें से एक टू को इसके अंदर मल्टीप्लाई कर दो, तो ये हो जाएगा फिफ्टीन इंटू टू की पावर थर्टी। अब जो नंबर बन रहे हैं ना फिफ्टीन और टू, इनका जीसीडी वन हो जाएगा, इसका जीसीडी वन हो गया, that means हमारी एन की जो वैल्यू है वो कितनी है, वो पंद्रह है, और एन की वैल्यू अगर फिफ्टीन है ना तो एम फिर कितना होगा, थर्टी होगा, तो एम की वैल्यू थर्टी और फिफ्टीन प्लस थर्टी कितना हो जाएगा, फोर्टी फाइव। तो इस तरीके से हमारा जो करेक्ट आंसर होगा that is forty five. Clear है। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, और क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री में देखिए हमसे क्या बोला गया है, क्या पूछा गया है। अगेन देखिए डिवाइड डिवाइजर वाला है, ठीक है, मैंने आपको बताया था अभी थोड़ी देर पहले कि बचपन का तरीका यूज करना है, ठीक है, अगर जरूरत पड़े तो बाइनोमियल यूज कीजिए, नहीं तो बचपन का तरीका ही यूज कीजिए। Remainder when x is divided by four is three, इसका मतलब x को लिख सकते हो आप फोर क्यू प्लस थ्री के फॉर्मेट में, ठीक है ना। किसी नंबर x को फोर से डिवाइड करने से थ्री रिमाइंडर आ रहा है, that means ऐसे लिख सकते हो। टू थाउजेंड ट्वेंटी प्लस x है आपके पास में फोर क्यू और साथ में आ रहा है प्लस थ्री और whole to the power two thousand twenty two. इसको जब एट से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर क्या होगा ये बताना है। तो चलिए देखते हैं। एट से डिवाइड करने पर रिमाइंडर निकालना है, तो सबसे पहले देखिए इसको एट से डिवाइड करते हैं और इसको कन्वर्ट करते हैं कि उस फॉर्मेट में ये कितना आएगा, ठीक है। तो देखिए इसको जब एट से डिवाइड करोगे तो एट इंटू टू सिक्सटीन, पीछे बचेगा फोर, उसके बाद में सिक्सटीन के बाद में फोर फोर्टी टू, तो एट से डिवाइड करेंगे तो फोर्टी, फिर से टू और उसके बाद में फिर आएगा फोर, मीन्स ये फोर के फॉर्मेट में आ जाएगा। इसका मतलब ये हो गया, इसको मैं कन्वर्ट कर सकता हूँ एट क्यू, ठीक है, eight Q dash plus four R dash plus four Q plus three की पावर टू थाउजेंड ट्वेंटी टू।
अब देखिए इसको जब डिवाइड करोगे तब तो रिमाइंडर कितना आएगा, जीरो ही आएगा, ठीक है। लेकिन इसको जब हम डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर अभी जीरो नहीं आएगा, तो हमें फिर से करना पड़ेगा। अब इसके अंदर जब हम देखते हैं, ठीक है, तो क्योंकि यहाँ पर हमारा नंबर तो बचे नहीं है, तो अब हमें इसमें बाइनोमियल ही यूज करना पड़ेगा। लेकिन देखिए इसमें जब बाइनोमियल आप यूज करोगे तो 2022 सी जीरो इंटू ये टर्म आएगी और इसकी पावर 2022, तो इसमें 4 का मल्टीपल आ रहा है यहाँ पर और एक 2 इसमें यहाँ पर आ जाएगा आपके सामने। 4 की पावर 2020 तो बहुत सारी पावर्स है 2 की, और हमें तो 8 चाहिए तो ये डिवाइड होगा, तो ऐसे चलता रहेगा। 2022 सी वन उसके अंदर आएगा four R plus four Q, four R dash plus Q, तो 4 यहाँ से आ जाएगा, 2 इससे आ जाएगा, ये भी डिवाइड हो जाएगा, तो सिर्फ लास्ट वाली टर्म बचेगी, that is 3 to the power 2022। इसको डिवाइड कर लीजिए 8 से और रिमाइंडर देखिए 3 को कन्वर्ट किया गया 9 में, सो 9 टू the power 1011। इसको 8 से जब डिवाइड करोगे तो आपका रिमाइंडर आ जाएगा 1, और इस तरीके से आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो कितना हो जाएगा, 1 हो जाएगा। क्लियर है? चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 44, और क्वेश्चन नंबर 44 में देखिए हमसे क्या पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर 44 में आपको एक, आ, दो नंबर्स दिए हुए हैं, 3 की पावर एन प्लस 7 की पावर एन, और आपको बताना है कि इन दोनों के सम अगर 10 की पावर आर का गुणज है, ठीक है, the total number of two digit number n such that this is the multiple of 10 to the power r. तो देखिए आपने बचपन में अगेन फिर से एक आइडेंटिटी पढ़ी है कि a की पावर n plus b की पावर n का एक फैक्टर a plus b होता है अगर n odd होता है तो, और अगर n even होता है तो ये फैक्टर नहीं होता है, दोनों चीज होती है। तो जब जब n odd होगा तो ये फैक्टर आएगा, और जब जब ये फैक्टर बनेगा तो 3 प्लस 7 आपका 10 बनेगा, तो वो 10 की पावर r का मल्टीपल हो जाएगा। और ऐसा कब बनेगा, जब n odd होगा, मीन्स आपकी n की वैल्यू 11, 13, 15 अप टू 99 तक कुछ भी हो सकती है टू डिजिट नंबर में। तो ऐसे आपके सामने जो टोटल नंबर्स आएंगे वो कितने आ जाएंगे, 45 नंबर्स आ जाएंगे।
चलिए सो नेक्स्ट देखते हैं आगे क्वेश्चन नंबर 45। और क्वेश्चन नंबर 45 में देखिए हमें क्या दिया गया है। यहाँ पर देखिए तीन चीज़ें हैं, इन तीनों चीज़ों को सिंप्लीफाई करते हैं। सबसे पहले है यहाँ पर 0.16, ठीक है। सो इस 0.16 को देखिए हम सिंप्लीफाई करके क्या लिख सकते हैं, 16/100। और सिंप्लीफाई किया, so there will be 4/5, 4 से डिवाइड कर दिया, so 4 divide by 25, so that will be equal to 2/5 का होल स्क्वायर। क्लियर है। और चाहें तो हम इसको अगर रेसिप्रोकल के फॉर्मेट में चाहिए तो हम इसको लिख सकते हैं 5/2 की पावर माइनस टू। ठीक है, तो देखते हैं आगे। नेक्स्ट अगर हम देखें 2.5, सो 2.5 हो जाएगा 25/10, so there will be equal to 5/2।
ठीक है, फाइव बाई टू, वो भी फाइव बाई टू के फॉर्मेट में था तो इसको ऐसे ही रखते हैं जैसा है। इसके बाद में ये सीरीज है, इस सीरीज को अगर एस मान लें तो एस का जो सम आ रहा है या इसकी वैल्यू आ रही है वो कितनी आएगी, ये एक इनफाइनाइट जीपी है और इनफाइनाइट जीपी का सम होता है one divide by three whole divide by one minus one divide by three. So ये आ जाएगा आपका one by three divide by two by three. So three से three cancel out and that will be equal to one upon two. ये सारी चीज़ें यहाँ पर पुट कर देते हैं, देखिए कितना आ रहा है। अगर मैं इसको इन सब में पुट करता हूँ तो नीचे है मेरे पास में फाइव बाई टू की पावर माइनस टू, साथ में है लॉग, यहाँ पर भी फाइव बाई टू और यहाँ पर आ जाएगा वन बाई टू, एस आ जाएगा और एस की वैल्यू कितनी है वन बाई टू। यहाँ से इस माइनस टू को ऊपर चढ़ा देते हैं तो ये देखिए दोनों चीज़ें सेम हो जाएगी, तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा और आपके सामने आ जाएगा वन बाई टू की पावर माइनस टू और जिसकी वैल्यू कितनी होती है टू की power two, so that is four. So आपका जो फाइनल आंसर होगा इसका वो कितना आएगा, फोर आएगा, तो दैट इज फोर। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स। और क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स में देखिए हमें क्या दिया गया है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स में आपको दिया गया है कि m arithmetic mean and three geometric mean are inserted between three and two forty three such that fourth arithmetic mean is equal to the second geometric mean. तो देखिए हमें दो चीज़ें निकालनी है यहाँ पर, फोर्थ अर्थमेटिक मीन और साथ में सेकंड ज्योमेट्रिक मीन। ठीक है, तो देखते हैं देखिए क्या आ रहा है यहाँ से। तो सबसे पहले हम बात करते हैं, क्योंकि हमें ज्योमेट्रिक मीन तीन ही चाहिए तो तीन ज्योमेट्रिक मीन निकाल लेते हैं, थ्री से लेके टू फोर्टी थ्री। और अगर देखिए आप ध्यान से देखेंगे अगर दोनों नंबर्स को, ठीक है, आ, तो ये यहाँ पर थ्री के मल्टीपल लग रहे हैं, तो एक पॉसिबिलिटी है कि थ्री के मल्टीपल ही आए हमारे सामने। तो एक बार ट्राई कर लेते हैं कि कहीं तीन ही थ्री के मल्टीपल तो नहीं है। अगर नहीं हुआ तो फिर फॉर्मूला तो है ही अपने पास, उसको लगा लेंगे, बट एक बार ट्राई करने में क्या जाता है। So there will be nine, twenty seven, eighty one और नेक्स्ट टू फोर्टी थ्री। सो देखिए एग्जैक्टली तीन आ गए हैं हमारे पास में, दैट मीन्स ज्योमेट्रिक मीन तो यही होंगे। तो हमें अब आगे इसको दोबारा फॉर्मूले वगैरह की जरूरत नहीं है, यही तीन ज्योमेट्रिक मीन होंगे। और इसका जो सेकंड ज्योमेट्रिक मीन होगा जी टू, ठीक है, उसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, उसकी वैल्यू आ जाएगी ट्वेंटी सेवन। अब बात करते हैं अर्थमेटिक मीन की। एम अर्थमेटिक मीन इंसर्ट करना है तो सबसे पहले उसका कॉमन डिफरेंस निकालते हैं डी, जिसका फॉर्मूला होता है B minus A, B means last term, A means first term, divide by number of arithmetic mean that is M plus one. तो ये आ जाएगा two forty divide by M plus one. अब हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए fourth arithmetic mean. So A four की जो वैल्यू होगी वो क्या होगी, वो होगी first term plus four into common difference. First term है हमारे सामने थ्री और plus four into common difference that is two forty divide by M plus one. और ये किसके इक्वल है, ये आपका सेकंड ज्योमेट्रिक मीन के इक्वल है, जी टू के इक्वल है, जिसकी वैल्यू है हमारे सामने ट्वेंटी सेवन। तो देखते हैं कितना आ रहा है, four into two forty Divide by m plus one will be equal to three को इधर ले आए तो ट्वेंटी फोर, इससे ये कैंसिल आउट हो जाएगा टेन टाइम, तो आपको यहाँ से मिलेगा m plus one इधर आ जाएगा, so four into ten that is forty, so m की वैल्यू आ जाएगी थर्टी नाइन। और m ही आपसे पूछा गया था तो यहाँ पर जो m की वैल्यू होगी वो कितनी आएगी, थर्टी नाइन आ जाएगी। तो इसका जो आंसर होगा वो कितना होगा, थर्टी नाइन। सो चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन। और क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन में देखिए आपको क्या दिया गया है, the arithmetic mean and geometric mean of pth and qth term of this sequence is satisfy this condition. ठीक है, तो देखिए सबसे पहले हम इसको सॉल्व करते हैं क्योंकि इसके अंदर हमें सारा डेटा नॉन है, तो देखते हैं कि यहाँ से अर्थमेटिक मीन और ज्योमेट्रिक मीन की वैल्यू क्या आ रही है। ठीक है, तो इसको देखिए हमने फैक्टराइजेशन कर दिया, four x square minus five x minus four x plus five will be equal to zero. यहाँ से x common आएगा फोर एक्स माइनस फाइव और यहाँ से माइनस वन कॉमन आएगा फोर एक्स माइनस फाइव। तो देखिए x की दो वैल्यूज मिल रही है यहाँ से आपको, एक तो वैल्यू आ रही है क्योंकि यहाँ से हमारा x common आया था और यहाँ से हमारा कितना कॉमन आ रहा है, यहाँ से हमारे फोर एक्स कॉमन आ रहा है। तो एक बार इसके फैक्टराइजेशन लिखते हैं, देखिए कितना आ रहा है। ठीक है, तो यहाँ से आपको दो वैल्यूज मिल रही है, एक आ रही है x minus one और एक वैल्यू आ रही है four x minus five will be equal to zero. ठीक है, तो x की वैल्यू आ गई अब आपके सामने वन और फाइव बाई फोर। ठीक है, तो इसमें से जो एक वैल्यू है आपके सामने वो अर्थमेटिक मीन की वैल्यू है और एक वैल्यू है ज्योमेट्रिक मीन। लेकिन देखिए हमें पता होता है कि अर्थमेटिक मीन जो होता है ना वो हमेशा ज्योमेट्रिक मीन से या तो इक्वल हो सकता है या उससे ज़्यादा होगा, और क्योंकि ये दोनों इसको सेटिस्फाई कर रहे हैं, दोनों डिफरेंट आ रहे हैं, इसका मतलब ये हो गया कि इसका जो ज्योमेट्रिक मीन होगा ना वो कितना होगा, वो होगा आपका वन। ठीक है ना, ज्योमेट्रिक मीन की वैल्यू कितनी आएगी, वन, और ज्योमेट्रिक मीन अगर वन है, ठीक है, तो अब हम देख सकते हैं कि आगे हमारे सामने इस क्वेश्चन के अंदर कि जो बाकी जो पार्ट है कि पीएथ और क्यूएथ टर्म कैसे निकालनी है। तो पीएथ और क्यूएथ टर्म का ज्योमेट्रिक मीन कितना होगा, रूट जी, तो इसका अगर मैं स्क्वायर भी कर दूंगा तो जी स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ जाएगी, वन आ जाएगी। पीएथ टर्म कितनी होगी वहां से, माइनस सिक्सटीन इंटू इसका जो कॉमन रेशियो है that is minus one by two की पावर पी माइनस वन। ऐसे ही क्यूएथ टर्म आएगी आपके सामने minus sixteen into minus one by two to the power q minus one, और ये आपको कितना दिया हुआ है, ये आपको वन दिया हुआ है। इसको सोल्व किया तो आपको मिला माइनस वन बाई टू की power p plus q minus two, और इक्वल टू में कितना आ जाएगा, सिक्सटीन इंटू सिक्सटीन दो बार आ जाएगा, तो इसको आप लिख सकते हो माइनस वन बाई टू की पावर एट लिख सकते हो। ठीक है ना, क्योंकि टू की पावर फोर सिक्सटीन होता है और माइनस साइन का कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि इधर माइनस साइन है तो हम इधर भी माइनस ले लेते हैं। तो यहाँ से आपको p plus q minus two की वैल्यू मिल जाएगी, that will be equal to eight. तो यहाँ से p plus Q की वैल्यू कितनी आ जाएगी, that is ten. So p plus q का जो आंसर आएगा आपका, जो सम पूछा है आपसे, वो यहाँ पर कितना आ जाएगा, टेन आ जाएगा।
चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 48। क्वेश्चन नंबर 48 में देखिए आपको क्या दिया गया है। The sum of the first four term of a geometric progression is 65 by 12 and their sum of their respective reciprocals is 65 by 18. If the product of the first three term of the GP is 1, then find the third term. Third term is alpha, then find the value of 2 alpha. तो चलिए बात करते हैं। अ, सबसे पहले, अ, तीन टर्म्स का प्रोडक्ट दे रखा है, तो मान लेते हैं कि तीन टर्म ए आर, ए और ए आर है, तो इनका प्रोडक्ट 1 दिया गया है, तो आर कैंसिल आउट हो जाएगा और यहाँ से आपको ए की वैल्यू मिल जाएगी, दैट will be 1। इसके अलावा देखिए पहली चार टर्म का सम ए वन हो गया, so one by R plus one plus R plus R square will be equal to sixty five by twelve. इनके रेसिप्रोकल करेंगे तो यहाँ से आएगा आर, इससे 1 ही मिलेगा, इससे one by R plus one by R square, और इनका सम हमें कितना दिया गया है सिक्सटी फाइव बाई एटीन। अब देखिए ए हमें मिल चुका है, तो अगर आर की वैल्यू और आ जाए तो हमारा काम हो जाएगा। तो इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं, तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा, ये भी और ये भी। अच्छा ये इससे होगा, ये इससे होगा ना, लेकिन ये तीनों आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगे और आपको मिलेगा R square minus one by R square will be equal to sixty five को कॉमन ले लिया, इसमें एलसीएम ले लेंगे 18, तो यहाँ आ जाएगा थ्री माइनस टू। इसके फैक्टर कर दीजिए, देखिए R plus one by R into R minus one by R, और इधर है सिक्सटी फाइव बाई एटीन, तो इसके भी देखिए अगर हम फैक्टर्स करते हैं, अच्छा 18 नहीं एलसीएम 36 आएगा। 65 के दो फैक्टर्स कर दिए, 3 और 13 और 5 प्राइम फैक्टर्स में, और इसको इक्वली डिवाइड कर दिया, क्योंकि इस तरीके से जब सिमेट्रिक होता है तो ये क्या होता है, इक्वली इस तरीके से डिवाइड हो जाता है। अब देखिए अगर हम बात करें यहाँ पर, अगर पॉसिबिलिटीज की देखें तो एक पॉसिबिलिटी ये है कि r plus one by R कितना हो जाए हमारे सामने, थर्टीन बाई सिक्स हो जाए, तो r minus one by R को कितना होना पड़ेगा, r minus one by R हो जाएगा आपका फाइव बाई सिक्स, या उल्टा भी हो सकता है, ठीक है। लेकिन देखते हैं दोनों केसेज में क्या क्या आंसर्स आ सकते हैं। और अगर आपको इस तरीके से सॉल्व नहीं करना है तो आप इसको सॉल्व कर सकते हो, लेकिन डेटा थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है तो आपको कैलकुलेशन करनी पड़ेगी। बट जैसे मैं कहता हूँ कि हमेशा अगर, अ, सिंपल तरीके से सॉल्व हो रहा है तो एक बार ट्राई करके देख सकते हैं आप। इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट किया, माइनस प्लस और माइनस, ये कैंसिल आउट हो जाएगा आर से आर, तो यहाँ पर आपको मिलेगा वन बाई are, या इसको इसमें ऐड कर दीजिए, सब्ट्रैक्ट मत कीजिए, ठीक है ना। इसको इसको ऐड कर दिया तो ये प्लस प्लस और यहाँ पर भी प्लस, तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा और आपको मिलेगा two R thirteen plus five eighteen by six, तो ये आ जाएगा आपके सामने थ्री, सो आर की वैल्यू आ गई थ्री बाई टू। अब उल्टा भी हो सकता था, ठीक है, उस केस में देख ले कितना, कितना आ रहा है। तो उस केस में आ रहा है R plus one by R को किया हमने किसके इक्वल, फाइव बाई सिक्स के, और R minus one by R को किया थर्टीन बाई सिक्स के। फिर से ऐड किया तो देखिए वही वैल्यू आएगी जो पहले आई थी, इसलिए that means अगर हम इस तरीके से भी इसको सॉल्व कर लेंगे तो हमारे आंसर में कोई दिक्कत नहीं है। दोनों केस में आर की वैल्यू थ्री बाई टू ही मिल रही है, that means are यही होगा। क्लियर है। हमें इसकी थर्ड टर्म निकालनी है, तो थर्ड टर्म क्या होगी, टी थ्री की वैल्यू होगी ए इंटू are, क्योंकि हमने कहाँ से स्टार्ट किया था, ए बाई are से स्टार्ट किया था, इसलिए थर्ड टर्म ए आर होगी। ए कितना है वन, ये अल्फा दे रखा है और आर आ रहा है थ्री बाई टू, तो टू अल्फा की वैल्यू कितनी आ जाएगी, थ्री आ जाएगी, और जो हमारा जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा थ्री। क्लियर है। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 49। क्वेश्चन नंबर 49 में देखिए आपको क्या दिया गया है, consider an arithmetic series and geometric series having four initial terms are these. If the last term of these series are the maximum possible four digit number, then the number of common term in these two series is equal to. तो सबसे पहले तो देखिए ये जो नंबर्स दिए गए हैं इनमें से एपी कहाँ से बनेगी और जीपी कहाँ से बनेगी। तो देखिए अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर सिर्फ एक जीपी पॉसिबल होगी जिसकी पहली टर्म फोर होगी, फोर के बाद में एट आएगा, एट के बाद सिक्सटीन आएगा और सिक्सटीन के बाद थर्टी टू आएगा। ठीक है, और ये कैसे पता चलेगा आपको, देखना है, इसको ध्यान से देखना है, तब आपको ये सारी चीज़ पता चलेगी। इसके अलावा अगर हम एपी की बात करें तो देखिए अगर हम एट से स्टार्ट करते हैं और कोई भी कॉमन डिफरेंस लेते हैं, जैसे एट के बाद सिक्सटीन चले गए तो सिक्सटीन के बाद में हमें नेक्स्ट ट्वेंटी फोर चाहिए होगा जो नहीं मिल रहा है। इसके अलावा अगर हम एट के बाद इलेवन चले जाते हैं तो हमें फोर्टीन चाहिए, वो भी नहीं मिल रहा है। इसका मतलब एट से नहीं स्टार्ट होगा, हम इलेवन से करते हैं तो हमें एपी की एक पॉसिबिलिटी आ रही है। अगर हम इलेवन से स्टार्ट करें तो आगे अगर हम सिक्सटीन पे चले जाते हैं तो फाइव के कॉमन डिफरेंस पे नेक्स्ट टर्म ट्वेंटी वन आएगी जो भी प्रेजेंट है हमारे पास, और ट्वेंटी वन के बाद ट्वेंटी सिक्स आएगी, ये भी प्रेजेंट है। तो ये तो आपकी जीपी है और ये आपकी एपी है। ये आपको यहाँ पर कॉम्बिनेशंस लेकर के देखने पड़ेंगे कि कौन सी एपी बनेगी, कौन सी जीपी बनेगी। ठीक है, और ये एक एपी है आपके सामने और एक ये जीपी है। क्लियर है। अब बात करते हैं कि इनके अंदर जो कॉमन टर्म्स आएगी वो कितनी आएगी। तो अगर हम देखिए इस एपी को अगर ध्यान से देखें तो इसके अंदर यूनिट प्लेस पे या तो वन आ रहा है या सिक्स आ रहा है, या वन आ रहा है या सिक्स आ रहा है। आगे भी चलेंगे तो थर्टी वन, उसके बाद थर्टी सिक्स, मीन्स वन या सिक्स में से आएगा कुछ भी। और हमें जो जीपी वाली जो सीरीज है उसके अंदर टू के मल्टीपल्स है, तो उसको तो हम आराम से लिख सकते हैं फोर डिजिट तक के सारे नंबर्स फोर।
Eight, sixteen, thirty two, thirty two के बाद में आगे क्या आएगा हमारे सामने, सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर के बाद one twenty eight, two fifty six, five one two, one thousand twenty four, two thousand forty eight, four thousand ninety six, और इसका जो लास्ट, इसको जब डबल करोगे so there will be twelve, eighteen plus one nineteen और four into two eight, eight one nine two. इसके बाद आगे चलोगे तो आपके पास में फाइव डिजिट का नंबर आ जाएगा। तो आपको कुछ फॉर्मूला वगैरह लगाने की जरूरत नहीं है क्योंकि बहुत ही छोटी सी टर्म्स है, तो इस तरीके से लिख के देख लेते हैं। अब देखिए इसमें और इसमें से कॉमन टर्म्स वही होगी जिसके यूनिट प्लेस पे या तो वन आएगा या सिक्स आएगा। तो सबसे पहले देखिए जैसे सिक्सटीन पे आ रहा है और यहाँ पर कहीं पर भी वन नहीं आ रहा है, टू फिफ्टी सिक्स आ रहा है, और जिसमें भी वन और सिक्स आएगा ना वो सारी टर्म्स आएगी। क्यों? क्योंकि इसमें जितने भी नंबर्स आएंगे ना वन और सिक्स वाले वो सारे प्रेजेंट होंगे, ठीक है। तो उसमें आपको ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है। ट्वेल्व नहीं होगा, ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, फोर जीरो नाइन सिक्स ये होगा और फिर ये नहीं होगा। तो सिर्फ ये तीन टर्म है आपके सामने जो इन दोनों के अंदर क्या होगी आपकी कॉमन होगी, और इस तरीके से आप बता सकते हैं कि आपका जो आंसर होगा वो थ्री होगा। शॉर्टकट अपनाइए जितने ज़्यादा हो सके एग्जाम में मैक्सिमम मार्क्स लाने के लिए। इसी के साथ हमारी इस GuruNEETi का हम लास्ट क्वेश्चन डिस्कस करने जा रहे हैं, that is question number fifty. और फिर से देखिए इसके अंदर भी हम हमारे बचपन का तरीका ही लगाएंगे, ठीक है। अगर हमें रिमाइंडर चाहिए तो हमें कुछ भी अभी जो पढ़ा है वो नहीं चाहिए, हम तो बचपन पे जाएंगे और देखते हैं कितना आएगा। इसको 17 से डिवाइड किया 2061 और देखा रिमाइंडर कितना आ रहा है। 17 से डिवाइड किया 36, यहाँ पर आएगा 17 इंटू टू, टू जीरो टू one है, है ना, तो यहाँ पर 2 आएगा, तो फिर से 17 आएगा। क्वोशेंट क्या आ रहा है हमें कोई मतलब नहीं, हमें सिर्फ रिमाइंडर से मतलब है 151। इसके बाद में आएगा 136, तो 136 में से इसको सब्ट्रैक्ट करोगे तो आ जाएगा 15। तो इसको जब आप 17 से डिवाइड करोगे तो आपका रिमाइंडर 15 आएगा, तो 15 को आप लिख सकते हो 15 टू the power 3762। इसको आप आगे और चला करके और क्या लिख सकते हो, इसको आप माइनस टू भी लिख सकते हो, ठीक है ना, क्योंकि 17 माइनस टू कितना होता है, 15 होता है, 17 17 से डिविजिबल है तो माइनस टू भी लिख सकते हैं, या और भी आप चाहो तो सिंप्लीफाई कर सकते हो। तो जितना छोटा कर सको उतना छोटा कर लीजिए उसको। इसके बाद में आगे बात करते हैं, या ये कहें कि यहाँ 153 करते हैं तो रिमाइंडर माइनस टू आ जाता है, मिस वही बात है यहाँ पर। इसके बाद इसको हमें करना है तो माइनस का कोई फर्क नहीं पड़ेगा, पावर इवन है तो 2 की पावर 3762। अब देखिए हमें 17 से डिवाइड करना है तो हमें इसको आगे फर्दर प्रोसीड करना है, ठीक है, और प्रोसीड करने के लिए मेरे को इसको 17 के पास में लेके आना है और 2 की पावर से हम 16 पे आ सकते हैं, लेकिन 16 पे आने के लिए 4 का मल्टीपल होना जरूरी है। तो इसमें से एक 2 स्क्वायर को बाहर निकाल दिया तो पीछे बचेगा 2 की पावर 3760, क्योंकि ये जो नंबर है ये आपका 4 से डिवाइड हो सकता है, ठीक है। तो इसको हमने लिखा 2 का होल स्क्वायर और इसको जब लिखेंगे तो ये आएगा 16, 2 की पावर 4 और इसको 4 से डिवाइड कर दिया तो यहाँ से आ जाएगा 940।
अब इसको फिर से 17 से डिवाइड किया तो रिमाइंडर कितना आ जाएगा, फिर से माइनस वन या सिक्सटीन कहें या माइनस वन कहें एक ही बात है। तो माइनस वन की पावर नाइन फोर्टी और इसको सिंप्लीफाई करोगे तो आएगा फोर, और फोर को सेवनटीन से डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर कितना आ जाएगा फोर। तो इसके लिए तो आप सिर्फ सिंपल मॉडुलस वाला मेथड यूज करें जब भी रिमाइंडर आता है, ठीक है। तो इस तरीके से अपने सारे क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हो। चाहो तो बाइनोमियल लगा सकते हो, मत कीजिए क्योंकि जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी करना है, ठीक है। किसी ऐसे झंझट में नहीं पड़ना है जहाँ से आपका क्वेश्चन क्या हो रहा है, ज़्यादा लेंदी हो रहा है। तो ये हमने देखे, हमारा इस क्वेश्चन का आंसर आ रहा है फोर। तो जो भी SEQUENCE एंड SERIES और बाइनोमियल से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस आए थे वो ऑलमोस्ट हमने सारे क्वेश्चंस डिस्कस किए लास्ट वन ईयर के अंदर, ठीक है। इसी के साथ हम आगे चलेंगे नेक्स्ट GuruNEETi थर्ड के अंदर, जिसके अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं हमारी ट्रिग्नोमेट्री का वाला पार्ट, ठीक है। तो इसको आप ध्यान से देख लीजिए और इसके अंदर कोई भी डाउट हो, किसी भी टाइप का डाउट, ठीक है, तो आप आकर के पूछ सकते हैं। Okay, thank you very much.